प्रिधान मंत्री राचमार्क एक सिनवासी ए सेलम तिरुपुतुर विन्यबाडी रोड के जवालीज किलोमीटर लंबे खन की चार लेन शामल है प्रिधान मंत्री कामराजार बंदरगा के जेनरल कार्गो बर्थ दो को भी राश को समर्पित करेंगे साथ ही इंड्राकांधी प्रमाणु अनुसंधान केंड्र कलपक्मे में ब्रमन्स्ट्रेशन फास्ट र्याक्टर फ्यूल प्रोसेसिंग सैंत्र भी राश को समर्पित करेंगे इसके साथ ही प्रिधान मंत्री लक्षुदीप के अगत्ती पहुँचेंगे यहाँ वैक साथनिक समारों को समोधित करने वाले हैं बुद्वार को प्रिधान मंत्री मोधी लक्षुदीप के कवरत्ती पहुँचेंगे जहाँ वैदूर संचार, पेजल, सौर, उर्जा, स्वास जैसे कई शेत्रों से सम्बंधित कई विकास परियोचनाओं की आथार शिला रखेंगे गिफ्ट निफ्टी में हलकी बढ़ात करी पीस अंग चड़कर 21,860 के पास चीन और हॉंकों के बाजार 24 से आधे परसे नीचे 4 जनवरी तक जापान के बाजार रहेंगे बंद डाओ फ्यूचर्स में सपार्ट करोवार 38,000 के पास कल नए साल के मौके पर बंद थे अमिर की बाजार कच्चे तेल की कीमतों में तेजी ब्रेंट एक परसन से जादा बढ़कर 78 डॉलर के पार सोने में भी मजबूती के साथ हो रहे कारोवार कॉमेक्स परभाव 75 डॉलर के ऊपर लगातार तीन दिनों की खईदारी के बाद FIIs की कैश में बिकवाली कल कैश मार्केट में 856 करोड रुपए के शेर बेचे आज जो मेटो पर रहेगी नजर बड़े मार्केट में प्रेटफॉर्म फ्रीज तीन रुपए से बढ़ा कर चार रुपए किया सालाना अधार पर कामकाजी मुनाप़ा 60 करोड रुपए बढ़ने का अनुमाद December में Royal Enfield की कमजोर बिक्री पिछले साल के मुकाबले 7% घटी वही TBS मोटर्टी बिक्री में 25% का उच्छा फोकस में रहेंगे Auto Share Auto PLA स्कीम को एक साल के लिए बढ़ाया गया स्कीम पे तैत Incentive वित्वर्ष दोजार अटाइस तक जारी रहेंगे स्कीम का आवंटन भी बढ़ा कर 25,900 करोड रुपए किया गया लिउपिन पर नोमुरा बुलिष्ट खईदारी की राय बरकरा लक्ष 1290 रुपए से बढ़ा कर 1593 में रुपए किया अमेरिका में नए परड़क्ट लॉंच और भारतिय करोवार में ग्रोस से सपोर्ट का जताया भरोसा अल्ट्राटेक सिमेंट का अच्छा बिजनेस अपडेट डिसंबर तिमाही में घरेलू से वॉल्यूम बाज 5% की रिखी बढ़ा वही कोल इंडिया का उत्पादन 8% से जादा बढ़ा और साउथ इंडियन बैंक का कमजोर बिजनेस अपडेट तीसी तिमाही में नैलोन में करीब 11% की बढ़त लेकिन धन लक्षमी बैंक का अनुमान के मुताबिक परदर्शन नैलोन में 12% की बढ़त लिए नमस्कार स्वागते आपका गुड मॉर्निंग स्वादेश में और मैं हूँ विश्मन और अगले आदे गंटे तक हम आपको बताने वाले हैं सबसे पहले ग्लोबल क्यूज बताएंगे कि विदेशी बाजारों से आज किस तरह के संकेत मिल रहे हैं साथ ही स्टॉक सी न्यूज बताएंगे खबरोवाले शेर आपके लिए लेकर आएंगे और ब्रोकरिज हाउसेस की कहां पे नजर है ये पूरी डीटेल्स भी हम आपके लिए लेकर आएंगे लेकिन सबसे पहले ग्लोबल मार्केट का एक चेक ले लेते हैं आलाखी बहुत जादा संकेत ग्लोबल मार्केट से नहीं है गिफ निफ्टी की अगर बात करें तो यहाँ पर करीब 35 संकों की मजबूती दिख रही है 21,865 के पास गिफ निफ्टी फिलहाल कारोवार कर रहा है अमेरिकी बाजार कल बंते नय साल की चुट्टी थी लेकिन आज फिर से कुलेंगे तो वहाँ फ्यूचर्स मार्केट में सपार्ट कारोवार हो रहा है डाओ फ्यूचर्स में मामुली तेजी वहीं S&P और नैश्डिक फ्यूचर्स में मामुली नर्मी दिख रही है दायरे में कारोवार तो कुछ साफ संकित वहाँ से तो नहीं मिल रहा है एश्याई बाजारों की बात करें तो जापान के बाजार चार जनवरी तक चुटी है वहाँ पर लेकिन चाइना और हौंग कॉंग और कॉस्पी कोरिया के बाजार में हलकी नर्मी दिख रही है बाजार के नजर कल जो भूकंप आये थे सेंट्रल जापान में वहां कितना नुकसान हुआ है उस पर भी बाजार के नजर है तो यह कुछ एहम नंबर से जिस पर बाजार की नजर रहेगी और अनिस संक्यतों के अगर बात करें तो कच्छा तेल ब्रेंट क्रूड वापस से यहां पर तीजी दिख रही है कभी करीब सबा परसेंट उपर है अठाटार डॉलर के ऊपर ब्रेंट क्रूड का भाव आ चुका है और सोने में हलाकी हलकी तीजी के साथ कारोवार हो रहा है अंजर क्रिप्टो करेंसी पिछले साल हमने देखा 2023 में जितने भी आसेट क्लास तो ये क्योटी ही नहीं तमाम आसेट क्लास में जोरदार तेजी दिखी थी चाया वो real estate हो crypto bullion हो हर जगा जोरदार तेजी दिखी थी और वो तेजी cryptocurrency में भी इस बार भी दिख रही है नैसाल में भी हाँ पर अच्छी खरड़ारी अच्छी तेजी का रुख देखने को मिल रहा है चलिए आगे बरते हैं घरेली संकेत में gift nifty हलकी तेजी किससा यहां पर कारोबार हो रहा है लेकिन FIIs, DIs के आंकडे कल के कैसे थे वो आपको बता दे तो FIIs ने cash market में कल 855 करोड रूपए की बिकवाली की थी FIIs ने cash market में 410 करोड रूपए की बिकवाली की, FIIs के index futures में 285 करोड की बिकवाली देखी लेकिन index options में जबरदस खईदारी देखी 21,175 करोड रूपए की FIIs ने stock futures में 1315 करोड की बिकवाली की और stock options में 1116 करोड की बिकवाली की थी तो यह कुछ data है लेकिन हमारे सायोगी Dimpy भी phone line पर मौझूद है उनसे समझते हैं कि Nifty और Nifty Bank के आंकडे क्या कह रहे हैं कहाँ पर support और कहाँ पर resistance है Dimpy बताइए Good morning विश्मोहन देखिए आकल मार्केट एक पुरी तरह से range पे रह गया हाला कि लास्के एक घंटे में उसने high भी बनाया और लास्के एक ही घंटे में उसने low भी test कर दिया तो यह मार्केट एक छोटी सी range में फिर्चे पर्सके रह गया है क्यों थोड़ा global market पे भी काम ज़्यादा नहीं हो रहा और और अलड़ी market थोड़ा stretch भी है तो 69% की long positions FIC की तल भी दिखी जिसमें no change है और साथ ही retail की DIs की भी positions में no change आया है इसके लावा करीब 21,000 कोड़ रुपे का उठोने options पर थोड़ा सा पाई किया है लेकिन अलग अलग सेग्मेंट में पर थोड़ा salary है तो वो फुल मिलाके net tax पोडिशन में data में major changes कुछ भी नहीं है जो stop loss इसकल थे वो आज भी रहेंगे मैं फिर से repeat करता हूँ Nifty का stop loss है वो सारे 500 का होगा और इस पर जाके resistance है 800 सारे 800 से 22,000 तक ही पूरी range एक resistance की range है Same with the bankruptcy Nifty का 47,000 का एक एहम support area है अगर रहे protect हो जाता है तो फिर 47,600 तक का एक area अच्छा 800 तक का एक area है जिसके एक अपनी support बचा लेगा और resistance के तोर पर उसके पास भी करीब 48,600 तक का एक resistance है तो कुल विला के कहने का मतलब है कि जैसे कल भी marketing range में था आज भी marketing range में ही रहने के पूरे पूरे chances और पूरे असार दिख रहे हैं यानि बाजार में बहुत जादा क्यूज भी नहीं है 21,550 से 21,450 के आसपास निफ्टी को support है और resistance उपर में 21,850 से 22,000 उपर का resistance है बैंक निफ्टी के लिए support लेबल है 48,000 से 47,800 और resistance उपर में 48,800 से 49,000 के लिए शुक्रिया डिमपी एक बार फिर से आपका आगे बढ़ते हैं और बाजार पर रनीती बताने के लिए हमारे साथ रिली गेर ब्रोकीं की अजीत मिश्रा भी है अजीत सबस्पे पहले nifty और bánh nifty में बताएं क्या करना चाहिए जो इंडेक्स में trade करना चाह रहे हैं और options में trade करना चाहिए हैं उनके लिए क्या सला है तब कर देखे तब कर रहा है कि अपको इकक साद तो इक कर रहा है तो फिर आपको एक बाइंग अपोचिनिटी के तूनना है अग्रिसिव लॉंग बिसिकली नी लेखने हैं मतब ब्रेक आउट के बिसिकली चांसिस कम है कि अब बहुत स्वांग तो जो एक रेंग प्ले आउट कर रहा है मार्केट में लाजनी उसके अंदर ही आप ले करें लोवर बैंड के पास आप बाय करें और हायर बैंड पर आपको पॉफिट टेकिंग के अपोचिनिटी में टोन करके पॉजिटीव है तो बाइंग की रेकमेंडेशन होगी बैंकिंग में भी देखे कर इस तरीके अपर आपको बाइंग की अपरचुनिटीज देखनी चाहिए 2100 का लेबल दिखे उसके आसपास आप यहां पर एंट्री कर सकते हैं अजित लेकिन दो टॉपिक आज के लिए आपकी तरफ से दिन के दौरान कहां पर आक्शन दिख सकता है कहां पर खरीदारी या विकवाली की सला दे रहे हैं यहां पर स्टॉक स्पेसिफिक अपरचुनिटीज अक्रॉस दी बोर्ड नजर आ रही है और जैसे की FMCG, Pharma, Defensive, वहां पर काफी कंसिटन बाइंग हैं साथी साथ, IT में भी आपको रडिशन बाइंग दिख रहे हैं दोने ही नाम इनी सेक्टर्स मिसे होंगे पहला नाम होगा ITC का काफी strong base formation के बाद वहां पे consolidation breakout देखने को मिला है साथ, gradually अपने record eyes के तरफ बढ़ रहे हैं तो मुझे रखता है कि यह momentum continue रहेगा नेर तम में करी 488 तक के लेवल में देखने को मिल तकते हैं पोर्स टिनाई के stop loss के साथ को आप लोग करें तो यहां पे भी आप long position रहे हैं 1380 की target के लिए 1280 के stop loss के साथ तो दो topic अजेजी की तरफ पे ITC 488 रुपए के target के लिए आप खरीदें इस trade में stop loss 469 रुपए का जरूर लगा लें टेक महिंद्रा 1297 का current market पाई थे उसके आसपास आप खरी सकते हैं 1380 रुपए के target के लिए इस trade के लिए stop loss जो बताया गया है 1260 रुपए का शुक्रिया आजे जे यह दोनों ही topic बताने के लिए और Nifty Bank Nifty की रणीती बताने के लिए लिखी चलिए हमारे सही होगी शरत भी जुड़ गया है जो बताएंगे आपको आज के लिए triggers और ख़बरो वाले shares कौन से हैं सर बताईए जी बिल्कुल सबसे पहले मैं बताऊँगा December और Q3 updates क्या आने लगे हैं और यहां पे सबसे पहले Auto Sales के दो आकड़े में बता देता हूँ सबसे पहले iShare Motors Numbers below estimates आये हैं और अगर देखा जाए जहां पे sequentially volumes में decline आया है और यहां का reason यह है कि channel de-stocking हुई है और वह anticipate कर रहे थे कि steel prices में correction देखने मिलेगा धनलक्ष्मी बैंक के लाज़ली in-line set of numbers आये हैं वही अगर South Indian Bank के बारे में बात करें तो double digit growth का तो आया है deposit और advances लेकिन जो कासा है वह लगबग 230 basis points year on year basis पे गिरावट देखने मिली है JTL Industries लेकिन वही पे देखे तो Q3 बहुत strong आये है सबसे highest sales देखने मिली है और sales growth हुई है almost 76% year on year basis पे volume growth देखने मिली है ultratic cement के देखे जाए तो support से लेके थोड़े वी numbers देखने मिले इंडिया sales volume 5% उपर है year on year basis पे वही coal इंडिया की बात करे तो वहां पे 8% का production का growth देखने मिला है तो यह तो हमने पूरा बता दिया आपको December और Q3 की updates के लेकिन कुछ stocks है जो खबरों के दंपे भी आज focus में रहेंगे सबसे पहले आता है BHL और कल जो ता reversal देखने मिल सकता है यहां पे हमने चेक किया यहां पाया गया कि जो important उनके markets है वहां पे उन्होंने platform piece वह बढ़ा दिया गया है अब वह 3-4 रूपे तक बढ़ा दिया है market के जो rates में इसका मतलब जो आप कुछ order कर रहे खाना तो आपका जो है bill as a consumer वह बढ़ जाएगा लेकिन as a shareholder आपको जरूर रहेंगे क्योंकि यह लगबग 15 करोड रूपे जो है adjusted EBITDA हर quarter में लाएगा और analyze basis पे जो है 15% का contribute करेगा आपका consolidated EBITDA पे कर नेक्स microsystem है तो market cap 900 करोड के नीचे लेकिन important बात यह है कि उनकी जो JV है उसमें लगबग 109 करोड का south central railways का order आया है railways का theme चल रहा है small cap space का भी stock है और अगर देखा जाए आपके order to market cap ratio तो यह 12-13% से जादा है तो इसलिए stock में reaction देखने मिल सकता है जन solid engineering stock में अच्छी तेजी आई है लगबग 300 करोड रेस करने वाले है preferential public या private placement के जरिये तो और capital raise होने वाली है आखिर में SGVN भी focus में रहेगा उनको अधिपम से approval आई है कि वो चार नए projects जो hydro renewable projects से भारत और नेपाल के बीच उसको वो start कर सकते हैं तो positive से स्टॉक्स है जहां अधिन के दोरान इन खबरों के दम पर action दिख सकता है तो पूरी डीटेल्स आपके लिए सरद लेकर आ गये हैं लेकिन चलिए वक्त है ब्रेक का लेकिन ब्रेक पर जाते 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 एक बर फिर से आपको ग्लोबल की उस का रुक कर लेते हैं गिफ निफ्टी देखिए अब 30 संग कूपर है 21,800 के आजपास है इस्याई बाजारों के अगर बात करें तो इस्याई बाजार में चाइना और होंग कोंग दोनों के बाजार पर दबाब दिख रहा है कॉस्पी कोईया के बाजार सपार्ट है यूएस फ्यूचर से भी सपार्ट ही कुछ खास क्यूज नहीं मिल रहा है वक्त है ब्रेक का ब्रेक के बाज जब लोटेंगे तो आपके लिए कमुटरी मार्केट का पूरा एक्शन और ब्रोकरेज हाउसेस की रिपोर्ट लेकर आए कर्वार्ट है प्रेक कर्वार्ट है आपशन और ब्रेक का आपके लिए वाजण झाल आपके लिए लिए झाल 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 काल झाल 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 हं ठाल को लेकर कुछ बात कहें या टेलिकॉम में इंडिया में कुछ बात हो सकती है वोड़ाफोन आइडिया अगर दो दिन में 35% चला है तो इसके पीछे ये एक तर्क भी दिया जा रहा है अगर आप गूगल करेंगे सर्च करेंगे ट्रेंडिंग देखेंगे तो बहुत सारी है जाकर टेलिकॉम चेटर का सवाल है मेरे खियाल से यह से टेलिकॉम में जो सेक्टोरल जो परीदसा बदली ए लास्ट तीन चार सावजा में बहुत बैतर वहां में निकल एक डेफिनिस्वें क्लाइरिटी हो या स्पेक्ट्रम उसे चार्जे मैं जो भी उसमें clarity दिया हो, तो overall मुझे लगता है कि telecom sector में जो भी concerns का sector को लेकर के वो बहुत अक्तक निकल चुका है, but yes at the end of the day, it's a high capital intensive business, जहां पे कोई भी company को survive करने के लिए मुझे लगता है बहुत बड़ा capital के ज़रत होगी, definitely जिस हिसाब से idea का performance रहा है, कुछी इनो ट survive करने के लिए बहुत बड़ी funding की जवरत है, बगत मुझे लगता है कि वो funding clarity अगर आएगी तो चल सकता है, otherwise मुझे नहीं लगता है, we are not very much in a positive about the company, just upon the current status of the business or the financials. ठीक है सर, कोई बात नहीं, खबर आजानी चाहिए, हमें भी लगता है कि खबर आएगी तो और clarity होगा, लेकिन बिना clarity के अन्नोन, आज करला हुए trend देखते होंगे, unknown मैंने काम कर रहा है, इंडिया के लिए, ऐसे कुछ unknown खबरे भी हैं जो shares के लिए काम कर जाती है, तो कु ठीक है duopoly को बचाए रख और उसको खतम करेगी, सरकार का 33% stake है, कुछ कहते हैं एक्सपोर्ट बढ़ रहा है, ना जाने कितने एंगल है, सब्सक्राइब कर दीजिए, पहले बदाई भी ले लीजिए, और clear भी कर दीजिए, गुद मॉर्निंग इंपी आपको रजे को, बदाई तो बिल्कुल हाई जी, जिसको कहते ना रिष्क है तो इसक है, अगर आपने सारे जास ग्यारा में लिया, मेरा जग्रम दिन था पच्छिस अक्टूंबर, चार तारिक को दिवाली थी, उसमें का टॉपिक है, ग्यारा वाला, साड़े अथारा, साड़े साटतर परसंट रिकान Proof of the pudding lies in the heating, अच्छी balance sheet, debt, यह सब price ही होता है, इसे share bazar कहते है, REC, PFC चार पुना बढ़ गए और अभी भी demand है, don't be too pessimistic and never say never on the stock market, भाव भगवान चे, आप समझे है गुजराती में कहते है, आप साड़े अठारा हो गया, चाहें, Elon Musk हो, या Government of India हो, 33% उन्होंने अपने debt क reduce करके 10 रुपे पे हिस्साधारी ले ली, 42% EBITDA है, 142 रुपे का RPU है, और मैं यह repeatedly कह रहा था, 11 रुपे, साड़े 18 रुपे पे मेरे पे कोई comfort नहीं ना, मेरे कोई Elon Musk में पहले सूचना दी है, मैंने अपनी, अपनी ठोरी पे जो आपको लिए, मैंने सब को investors को दिलाया, य अपने घर बैटे हैं, और अपने लिए जो भी ने शेर दूपने किये, आजिस्ता कीजिए, ऐसे ही आपको अभी दिवाली गिफ्ट दिया था, अभी New Year gift, DCP Bank, कल सारा बजार एक तरह था, DCP Bank ने नियू हाए मारा है, DCP Bank 180, 220, 2500 पे जाएगा इस साल में, यार याद रखना क्या बात है, वन साइडेड, बिलकुल आगाकान फंड ने जो प्रमोटर है, खुद माल में लिया है बजार से, और 15 साल से स्टॉक चला नहीं है, तो सोच लिजे कितना जादा इसके अंदर रिस्क रिवार्ड अच्छा है, तो दोनों स्टॉक के लिए DCP कॉल तो मुझे ए कर कीजिए, बिलकुल, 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 उस्टाइड, आप से भी तो चहिए, नहीं ने, डियाना रुपे पर खड़े-खरे बहला, आप प्र श्टॉक पे बैट के, यह पी, पावर साड़े आज, जीपी 11 रुपे 8 रुपे पे, और वोनध फोन, सब से गंदेश है, स जब दोगने होते हैं, दुनिया को सिरफ इर्षा लगती है, लेकिन कमाते हैं, ET सौदेश और ET नाओ वाले इन्वेस्टर्स हैं, यह है व्यूग, अब आज आपके लिए है, BPCL, See, OMCs are ruling the roost, इस वारी quarterly numbers will be record, BPCL का quarterly number 8500 का profit after tax, EBITDA margin highest है, and जिस तरह से HP IOC में आप देराफ दिया है, BPCL is not kept pace, I still think in the distillates and ancillary businesses, BPCL has the maximum share, और मुझे लगता है, BPCL near term में 495-500 जाएगा, लेकिन 500 का target है, मेरा before the budget, दूसरी बार, it is a very good proxy play on the auto sales and XYZ, given that their distillates and GRMs will be the highest ever in this quarter, so BPCL is my topic, the second is Lupin, Lupin मेर पे 10 साल से portfolio में है, बहुत उतार चड़ा देखा है, अब Lupin is coming of age, उनके जो generic pricing है, उनके new portfolio is doing extremely well, मुझे लगता है 1400 का pick यहाँ मिलना चाहिए, आपको 1300 पे लीचे है, 1200 पैसंट का stop loss, दूसरा, अजे जी, यह दोनों मेरे topics है, लेकिन मैं आपको एक और चीज़ कह दू, आपके viewers को, के you've had a superb run, don't leave some money off the table, try and take some profit home, the markets are in a bull run, and bull run में जो last, you know, last 10% होता है, वो बहुत dynamic होता है, वो कोई नहीं पकड़ सकता, only thing वहाँ पे track भी होता है, so I am expecting that the second half of January will be volatile, so try and book some profits, or hedge yourself on the option front, and try and take home some money, that's my new year message to you. आपके स्क्रीन पर ही रह जाएं, जेब में पैसा आता है, वो लेके जाएं, और थोड़ा hedge करी अपने आपको, ये भी हसीन साब की messaging है, over and above, जो multi-bagger और बढ़ी हो मेंटम स्क्स जो वो शेयर करते हैं, बहुआ शक्रिया हसीन साब, ये stocks देने के लिए, चलिए आगे बढ़ते हैं, और कुछ और stocks की तरफ नजर कर लेते हैं, डॉक्टर रेड़ीज की तरफ ही मेरा view जा रहा है, क्योंकि लूपिन पर जो अपग्रेड आया है, बिनोत मुदी, ये जो इनका बवा प्लांट है, जो 30-40% revenues का प्लांट है, हिदरबाद वाला, उसके तरफ EOS FDA कुछ नजरे आई थी, स्ट्रीट बहर डिवाइड़ीड था, कि procedure है या severe है, लेकिन बजार ने procedure की तरफ रुख किया, पिछले 6 मेने का चार्ट लिखिया इडेटर साब, वो जो फॉल आया, उसके अंदर पूरा फॉल रिकवर हो गया है, और इधर उनके दूसरे भाई, लूपिन की तरफ बैक टू बैक अप्ग्रेड जा रहे है, यह देखिए, करीब करीब यह गिर गया था, हाँ, मतलब 4-500 रुप्रे वहां से अच्छा खासा रिकवर करके उपर आ गया है, विनोद बोधी आप डॉक्टर एड़ी को इस भावव पर कैसे देखते हैं, अच्छे रिजल्ट और मजबूत कमेंटरी दिया, जी हाँ, जी हाँ, डॉक्तर डेड़ी, आइटिंक हमने देखा है, कि ओवरल फार्मा स्टॉक्स की बात करें, तो लास्ट जी तो 2-3 मेने में अच्छी कासी रैली हुई है, और इतने रैली के बात भी डॉक्तर डेड़ी आफ से इनके डॉमिस्टिक बिजनस में ट्रैक्सिन दिखाई रहा है, या पि ओवर ल, ये जो इनके अट्रैक्सिन दिखाई देते हुए समझ में आ रहा है, जो मैनेजबेट की कमेंटरी दे खासकर प्रोफितिविति को लेकर अर्मार्जिन को लेकर कापी इनकरेजिंग सब चीजों को देखते हुए मुझे लगता है कि इनके अनेक्स भी बैतर होगा डेफिनेटली जो यह जो आया था वो प्रोसेजुरल था जो स्टीट का माना है तो आम जिसका वज़र से स्टॉक्स भी रिकवर की है बस मुझे लगता है कम कम मानिंग एवरिटिंग आर्ट थीक है यह तो हो गया आपका डॉक्टर एड़ी तेलिकॉम की बात हो रही है हमने देखा है कि धीरे धीरे भारती एक हजार उपे के उपर कंसोलिडेट करके मजबूती दिखा रहा है वैशाली आपको याद होगा कि हजार उपे क्रॉस नहीं कर पा रहा था भारती चला था नीचे से करीब साथ सो आट सो से लेकिन अटक चा रहा था या यह देखिए टॉप बना के वापिस नीचे आया इस सटेंट में हजार की उपर बैठा हुआ यह तो क्या यह यहां से कंसोलिडेट करके अपनी पुलिशन आगे बर सकता है ग्यारा सो बारा सो उसकी तरफ कैसे करना चाहिए? चीक है ड़न कुछ ब्रेकाउट शेर्स भी जड़ा चेक कर वा लेते हैं मारकेट के अंदर जहां पर अच्छा मोमेंटम भी देखने को मिल सकता है क्या उसमें से जीमडीसी हो सकता है क्या एक बर चेक करेंगे किरन आप जीमडीसी कल जीएस फसी जीमडीसी इस तरह की शेर अच्छे वाल्यूम के साथ हम देख रहे है कि चार्टीस के उपर क्रूज हुआ पर उसका वाल्यूम भी दिरोगे तो 20 दिन के अवर वाल्यूम से उपर हुआ है मोमेंटम इंडिकेटर ब्लीस जोर में तो डेपनेटली जीमडीसी भाई करके जा सकते है मीचे में स्टॉकर मिंटेंग करना है और जिस तरह की चार्टाटन है उपर में चार्टन से चार्टन से चार्टन तरह के टाकेट आने वाले समय में देख सकते है तो डेपनी जीमडीसी भाई का सकते हुआ ठीक है कापिल बल्रामपूर चीनी भी बैन में आ गया दो शेर है जो सिरीज के स्टार्ट में बैन में चल रहे हिंदुस्तान का पर तो फ़र्स डीज रही था और सेकेंड शेर आया बल्रामपूर चीनी थोड़ा रूकेगा यह बैन में आने से या फिर अभी और चलेगा स्टॉकर स्टॉक्षर तो पाफी था लेकिन जो रिसंदी थोड़े पहले इतनलों के चलते कुछ नूस थे स्टॉकर पाइस में हैवी करेक्शन दिखने मिला था लेकिन उसे हैवी करेक्शन में थी कि उसका 375 ता सपोर्ट लेवल था उसमें बगाय था वहां पर रिस्पे अब ही शॉट्टर में अभी भी इसकी गुल जाइस रहे कि तोड़ा से हमें इंप्रिमेंट देती मिले और रिजिशन रहेगा चार्ट सो चॉटिस तर्क का यह दिखिए एक और स्टॉक चीनी के स्पेस में है लेकिन पता नहीं कि वह फो समरीजिन यह स्टॉक चला ही नहीं है वह है याईडी पैरी कि आधि पैरी के चार्ट को देखिए अगर ढूसरे चीनी स्टॉक के सब्सक्राइब करें दिखाई देगा कि पहले भी रह चुका यह देखिए कुछ खास नहीं चेमने बीस टेका पांसो साथ पर वो कैसा दिखता है यह देखिए फिटीटु वीक में तो नेगेटिव रिटरन इसके लिए तो कहीं नहीं किया कि दूसरी शुग स्टॉप के सामन या इसमें को पर्फॉर्मस नहीं को नहीं लिए शारी दर आप देखो गहें तो जो भी उपर से सलीन परिशार आया कहीं हमने देखा है कि 506-570 तर एक रेडिशन बन चुका था अब आप देख रहे है कि 506 के उपर सॉस्टेन कर रहा है सभी इंप्रम नहीं गार्जिश के उपर भी ट्रेड कर रहा है और वीशनली जो हाइट और फार्फॉर्टम बैटन में ट्रेड करना चालो वारा 470 से 560 तक उसमें वॉल्यूम मुद्पे तो वॉल्यूम काफी अच्छे पिपप और देख रहा है कि यहां पर काफी अच्छा इसको बदेख रहा है हमें तो कर सब्सक्राइब करना चाहिए तो कि यह तो हो गया आपका याइडी पैरी वैशाली जो अपने दोने बैटरी स्टॉक्स है आवारा राजा और एकसाइड पिछले हफते हमने इनमें ठीक ठाक मूव आते हो देखा पिछले आपको इसके अंदर पॉडिटिव ट्रक्शन दिखाए देगा दस पसें चला या पिछले एक हफते में और एकसाइड भी आपको मादूम चलेगा आप किस पर बैट करेंगे में मजबूत बेटर कहां पर एकशली और कैश्ट में तुरंत मोमेंटम मिल जाता है अब यूड़ से अमारा राजा सेविंफिंट का अभी सपोर्ट लेके चलिये एंड इस तरह से वीकली चाट के हम बात कर रहे हैं इस तरह से एक नया मोमेंटम शुरू हुआ है तो अमारा राजा पर पोजिशनल ट्रेट ठीक रहेगा और एक्साइड में जारा करके अफ़ोस इस तो अवर दिवाली पिक अट लोर लेवल अभी भी मैं ऐसा कहना चाहूंगी ताट येस तेर इस लॉड़ अट पॉसिलिटी पर इस तो गो तो 340 अनॉल बट प्रिफर्ट स्टॉक राइट नाओ अमारा राजा है वेरी स्लो मोविंग ग्राजूल अंड कंसिस्टिन स्टॉक ओके ठीक है अमारा राजा पर दियान रखेगा चार पैसे की कमजोरी के सथ रुपे भी खुला है यह हमने अपडेट पे नीचे डाल दिया नो बच चुके हैं और आपको इंतजारों का नवरतन शेर्स का अई शरत को अपने साथ जोड़ते हैं वह आपको बता रहे हैं वहां पर एक अच्छी जो है मुवमेंट देखने मिली और आगे जाते हैं कमेंटरी भी स्टॉंग आई है दूसरा स्टॉक रहेगा आईशेर मोटर्स कल मार्केट आज के बाद इसके नंबर आए और ओर वीक सेट अफ नंबर देखने मिले हैं और डिसम्बर सेल्स जो है ल कमपनी एक्सपेट की थे की स्टील प्राइस में करेक्शन देखने मिलेगा लेकिन वह नहीं हुआ अगर आप कंज्यूमर है तो आपके लिए थोड़ा सा नेगेटिब तो अफकॉस रहेगा लेकिन अगर आप इन्वेस्टर है तो यह पॉजिटिव रहने वाला है क्योंकि लगबग 15 करोड जो है अजिस्टेट अबिड़ा में यह एड हो सकती है और अनुलाइस बेसिस पे लगबग 60 करोड का आपको टॉप लाइन में इंपक्त देखने मिल सकता है करनिक्स माइक्रो सिस्टम भी फोकस में रहेगा लगबग 900 करोड का मार्केट का कमपनी है लेकि मिल सकता है जैंसल इंजिनियरिंग भी फोकस में रहेगा 300 करोड रुपे जो है रेज करने वाले हैं अब अलग तरीके से जैसे की पब्लिक इश्यू प्रफरेंशल या प्राइवट प्लेस्मेंट से हो सकता है और इस स्टॉक में जो है एचनाय और इंस्टिशनल की जो इं मिल सकता है आठवा स्टॉक वह बिग बोल्ड ब्रोकरेज उस फोकस में लाते हैं लूपे नोमुरा के रिपोर्ट है मेंटेन बाई रखा लेकिन टार्गेट प्राइस बढ़ा दिया गया है अब 1290 से बढ़ा के कर दिया है 1593 रुपीज पर शेय का यूस पाइपलाइन तो यहां पर जो है स्ट्रीट में बज है कि कंपनी जो है अपनी जो टोल की जो रिवीजन होती अनौंस्मेंट वो अनौंस कर सकती है फूर्थ कौर्टर में और यह तोर्ट हाइस साइड देखने मिल सकता है और एक्सपेक्टेड है कि डिसम्बर के महिन में 400 करड के उपर का मं करेंगे ठीक है तो यह नौक नौ शेयर आप में बता दिया है और साथ में जो लास्ट वाला शेयर है ने इसके बारे में जिकर करेंगे कि टोल कलेक्शन में और बहुत तरी हो सकती है लेकिन उसे बहले छोटा सा ब्रेक लेना होगा ब्रेक लेते हैं फिर आई यार भी करेंगे झाल झाल ब्रेक के बाद एक बार आप चेक करेंगे आई यार भी इंफ्रा मैं टिपिकली इसको एक क्वाटर के लिए नहीं बल्कि दो चार क्वाटर के लिए छोड़ के लिए रखना चाहता हूं तो क्या है ठीक है इस रेट पे इसको प्लस करना टेक्निकली स्ट्रक्चर इसका अब आप एक ब्रेक ब्रेकाऊट अचाहिक लिए लिए लेकिनिक्स का लॉंग ताम चाह्त आट अट इसमें एक अच्छा ब्रेकाऊट आए अप्टर जूरू का प्लस्टर रिस्टन्स था उसके ओपर जैसे ही स्टॉक सस्टेंगे है तो 30 रुपीज वारा एक 42 के आसपास और 40 से 38 के बीच में इसके कुटिटेंस नहीं नहीं है तो मेरे साब से 38 या तो 40 के बीच में पेकुलिए कीजिए और जिस तरह की चार्ट पार ने डेफिनिटली आप यहां पे 50 रुपी से 55 तके टार्ट इक्सपेट कर सकते हूं तो तो मेरे लिए डिप में भाई कीजिए चार्ट के साथ ओके नौ आठ हो गए है एक बार निफ्टी बैंक निफ्टी दिखाए रेक्टे साब आज इंप्लाइड ओपन जो है गिफ्टी का भी विता रहा था थोड़ी सुस्ती दस पॉइंट ऊपर एकीस साथ सो पचास के आसपास आपको नजर आ रहा है निफ्टी बैंक निफ्टी भी आपके स्क्रीन पर आता है होगा थोड़ा सुस्त लग रहा है मारकेट मेरे ये विव है कि कूदिये मत पहला ट्रेड करने के लिए आधा पॉन घंटा बाजार को थोड़ा अपना विव लेने दीजिए क्योंकि पहला महिना है नए साल का एफ आफ आज अब धीरे धीरे करके अपने गेम में आएंगे तो आपको सबसे पहले अक्टिव नहीं हो जाना है कल भी आपने देखा अल्रेडी लोग वल्यूम ट्रेड हुआ था थोड़ा आधा पॉन घंटे बाजार को अपनी करवट लेने जिए उसके बाद माहल बताईए स्क्रीन द कोटक दोनों अंडर परफॉर्मिंग बैंक्स जो हैं काफी कलक ट्रेड हो रहे था 1700 के उपर बंद हुआ था सब्सक्राइब किस तरह के चार्ट पैटन नजर आ रहे हैं एक महीने का चार्ट दिखाईए पिछली सीरीज में इन दोनों बैंक्स में अच्छा काम हुआ है मोम में कर्फार्मिंग के लिगे कर दिखा है एक काफी अच्छा परफॉर्मस दिया लेकिन हीश्ट अधिकेटा है तो मेरी साथम छोड़ा दिखी आपको अच्छे रेट से आपधे वापीश मिल सकते लेकिन टेक्निकली स्थीग की ओप ऑर्वार जों में तो चंचिस है के है की बिशा करना चाहिए ओरना चाहिए नियुकर तो यहां पर भी का क्या है तो यहां पर भी कुल भी की बद आता है तो तुम इने के सब से क्याना चाहिए और जिस तरह के और चाहिए यहां पी आप दो अधार प्लस तक के टागेट आने वाल एच्छी से साथ मेने में देख सकते हैं तो लॉंग डेटा कर आप लिना चाहते हो इलेक्शन जाली को आप पांटिसिपेट करना चाहते हो तो डेफिनेटली यह मैंक में दो भी क स्वागत है शोग पर भी चंदन मताईए कैसे ट्रेट करेंगे क्या ट्रीडिंग आइडिया लेकिया है हमारे व्यूज के लिए गुड मॉर्निंग आपको भी नहीं साल की सुबकाम नहीं सभी पैनलिस को डिंपी को आपको सभी दर्सकों को तो बजार की बात करें तो और ओल पॉजिटिव बाइस के साथ हम काम करेंगे हमारा मानना है कि जब तक 21-500 होल्ड करता है बजार में 22-22 तक यह रेली एक्स्ट बना सकते हैं 104 उपय का असपास का सपोर्ट बना सकते है उपर में 112 तक के टागेट के लिए उसके लावा गेल पे हमारा पोजिटिव यह लगाता है पिसले 15-20 दिनों से हम रिक्मेंट कर रहे है 165 का आसपास आये तो ले 162 का सपोर्ट और एक सो पिचितर का टागेट तो म आपके रिडार पर भी अभी मैं सुबह से भी प्री उपन में आट से लों के बीच में काफी इसको डिसकस करा था वे शालीक से भी डिसकस कर रहा था उतना चले नहीं लेकिन अब क्या इसके साइन आ रहे हैं तो चंदन जी ने ओलडी इसके उपर स्टैंप लगा दिया है कुछ बोरा गुड मॉनिंग कैसे हैं आप बताईए कैसे ट्षीड करवाएंगे आज मारे व्यूस को सबसे पहले आजये आपको सारी टीम को सारी दर्शकों को वेरी हपिन यूएर इस साल के एंड तक निफ्टी 20,000 और बैंक निफ्टी 60,000 हो जाएंगे तास्माइश फोर दे मार्केस एंड फॉर अल फॉर अवरल सेट आप में पॉसितिव लग रहा है एक हलका सा पुल बैक रूल आउट नहीं कर सकते है बट आई थिंग निफ्टी विल हेड तो 22,200 यहां पर निफ्टी यहां पर पोजिशनली जा सकती है बैंक निफ्टी थोड़ सा जादा कंसर्ण का विशे है इसको स्ट्रुक्शर सेट अप बन रहा है हला कि I'm of the belief that this year the bank nifty will outperform the nifty stock specific action की बात कर रहें तो 2 picks है पहला है Amboja Cement, overall setup इसका बहुत positive है कल भी एक अच्छा breakout दिया था 545, 555 के near term targets है 525 का stop loss जो मेरा दूसरा pick है that is T-R-I-L यहां पर near term के हिसाब से 245, 250 के 2 targets 235 stop loss बट पोजिशनली अगर कोई पोजिशनली अगर कोई लेना चाहे तो 275 के level सक भी नहीं सकते हैं and as a quick disclaimer, यह stocks हमने हमारी advisory service के तहत हमारे clients के साथ भी discuss किये है, क्या बात है शांदा, T-R-I-L पिछले हफते हमने काफी इसको notice कर वाया था, English Channel पे management ने आके solid guidance भी दी थी जिसके बाद circuit लगया था stock के अंदर, लोगों को इतनी जबदस पसंद आई और follow up buying भी तो यह 240 पे आ चुका है और यह इसके अंदर relating जारी है और इसलिए कुछ बोरा भी इसको recommend कर रहे है, कुछ मैं आपको एक बात कहना चाहूँगा इससे पहले dimping को दें कि यह साल बहुत शांदार रहेगा, इसका nifty, मैं nifty से कोई रिना दिना नहीं है, यह साल stock market का होने वा एक अच्छे से aggressively, एक हम adult bull run में, हम एक early sign teenager bull run में नहीं है, एकदम aggressive, एकदम established bull run है, इसमें game बनेगा stock picking पे, और आप सारे panelists हमारे contributors का बहुत बड़ा योगदान और जिम्यदारी रहेगी ताकि हमेरे viewers इस phase नहीं बजार के काफी अच्छा पैसा कमास चखें, नो चोदो हो ग और नो पॉइंट पे है, और सीरा मोपनिंग के तरफ ही बढ़ रहे है, कडिब 1000 share होने ऐसे चाहिए, जहां पर आपको advances दिखेंगे दिखेंगे, पहला टिक आना शुरू हो गया, पहला टिक आते ही, सीरा निफ्टी लाल निशान में चला गया, और 18 पॉइंट नीचे है, यही कल भी हुआ था, कल भी मार्केट के पास कैप डाउन था, लेकिन मार्केट ने फिर बाद में जाके अपने आपको तोड़ा बाद में ठीक भी किया, तो यह बजार फिर से थोड़ा सा नीचे जा रहा, 48,000 एक सो दोपे है, कल हमने चलते हैं आपको पॉट भी इसके अंदर हैं, लेकिन ध्यान रखने वाली बात क्या, ध्यान रखने वाली 48,000 का बैंक निफ्टी का सपोर्ट और निफ्टी का 21,500 के आजपास का सपोर्ट है, यह मार्केट करेगा, शेक करेगा, यह इसका धरम भी है, और इस समय इंडिया विक्स भी अलाव करता है, आ पर आधे से पोने 1% धकी बढ़त है, जो शेर कमजोर है, वो शेर भी आपको दिखा देते हैं, उसमें है, आई शेर मोटर, अल्टर डेक, सिमेंट, एक्सस बैंक, इनफोसिस, यह कुछ वो शेर है, जहां पर आधे आधे परसंट के आसपास का शुरुवाती नुकसान आप आपको देखने को मिल रहा है, यह बड़े शेर से, इसमें नहीं आपको दिखेगा HDFC, नहीं दिखेगा आपको Reliance, नहीं दिखेगा आपको TCS, नहीं दिखेगा आपको LNT, यह कुछ बड़े शेर अभी थोड़ा रुके हुए हैं, तो इसलिए मार्केट में थोड़ा रुक प्रेटो, फीज बढ़ाई तो ड़ाई परसंट उपपर आगया, TVS Motor Sales के नमबर आए तो आधा परसंट उपपर है, जाइडस Life Sciences ब्रेक आउट शेर है, IRCTC वैल्यवेबल शेर है, रेलवेस के अंदर, यह अभी शेर शू आप में चल रहे है, गेल के अंदर थोड़ी जैसे कि नैसले, टाटा, कंज्यूमर्स यह दोनों शेर है, और थोड़ी बर्ट वीक्नेस है, इल्टरा और आई शेर के अंदर, हीरो मोटकॉप के अंदर, यह टिपिकली चर्निंग का पार्ट है, क्योंकि यह शेर काफी अच्छे से चले हुए, तो इसलिए फ़ड़ी प् मेहमानों से आपको ट्रेट दिलवा देंगे, आईडिया सेलुलर, तीन साड़े तीन परसंट आज फिर से उपर है, इस शेर पर ध्यान रखा जाए, जोमेटो भी आज उपर है, जैसे मैंने आपको जिकर किया, रूट मुबाइल कल हमने खबर गरम सेग्मेंट में आपको बताया था, इसके अलावा, SJVN के अंदर एक खबर है, तो ये भी 1.5% उपर है, आप जड़ा मेहमानों से आज जोड़वा रहे हैं आपको और बताएंगे, आज की ओपनिंग के सोते, मुलायम ओपनिंग है, बहुत जादा मंदी वाली ओपनिंग तो मैं नहीं कहूंगा, लेकिन हाँ, उम्मीद के अनुसार, सोफ्ट ओपनिंग, एक घंटा, आदा घंटा आप देखिए, बजार में आपको, मुमेंटम वापस आता, पार्टस परिशन थोड़ा वापस आता हुआ, धीरे धीरे दिखाई देगा, चन्दन तपारिया, आपका ओपनिंग ट्रेड क बाद में, यहाँ पे ब्रेकाउट मिला है, 122-123 के उपर, काफी अचा प्राइस सेटप बन रहा है, इसलिए खरेदारी की सला यहाँ पे रहेगी, 120 का यहाँ पे सपोर्ट रहेगा, उपर में 130 के टागेट के लिए, उसके लाब FNO के तरब फोकस करें, तो मेरी तरब से र IRCTC, शांदार, PSU Bank है, जो FNO में है, यह ओपनिंग ट्रेड और लेमिन्टरी ओपनिंग ट्रेड, किरन जानी, आपका ओपनिंग ट्रेड क्या होगा? इंट्रिस्टिंग, सन फार्मा आज सोब बताया था हमने की DRL का पूरा डिप वाट हो गया, लूपिन में दो बैक टू बैक अपग्रेड आये हैं, तो पूरा जो पैक है, सन, डॉपिन, सिपला, सन फार्मा हो गया, और बिंदो, इन पांचों स्टॉक को आप नजर में 1100 की तरफ चाहता हूँ, नजर आ रहा है, कुछ बोरा आपका उपनिंग ट्रेड? तो साइंट मेरे रेडार पे है, अन उपनिंग, ठीक है, साइंट आपके रेडार पे है, कपिल शाह, आपका उपनिंग ट्रेड? आपके लिएपनिटी है, फार्मा सेक्टर से भी बिलाउन करता है, वो टेक्निकल स्टॉक्टर भी काफी दिनों के रेंज मांट होनी के बाद में आज ब्रेकाउट होते हैं, चारसो अट्रा के रवन पे अब यह स्टॉक कर रहा है, तो यहां से मेरे अपसाइड मोंट्व म मैं एक्सपेक्ट कर रहा हो स्टॉक की, अर्ज का में चारसो अट का में एक को स्टॉक्ट लोस मेंटेन करना होगा, और उपर में 435 के अपसाइड वो टिविजिल हमें दिखने मिल सकती है कुछ और शुरुवाती बिल्डप के मैं आपके स्क्रीन पे लेके आता हूँ जरहें इपर लूपिन को तो दिखाईए, दिखाईए, साथी और विंदो फार्मा को भी दिखाईए, इसका भी बिल्डप ठीक है, हाला कि इस स्क्रीन दर बस एक ही प्रॉब्लम चल रही है, थोड़ा ओपन इंटरस्ट नहीं बना इसका, तो में को लग रहा है, प्राइस एक्षिन जल्दी डिल्दी ठीक है नहीं, जहां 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 अच्छा बन रहा है, उस शेर के साथ मेले कुछ टाटा कंजूमर्स एक ठीक है, बस अभी तो कुछ ऐसा कुछ अग्रेशन नहीं जहां सर ग्लेनमार का थोड़ी दर पहले मेंशन कर रहे थे स्टॉक पेकिंग के लिए, इनको हमारी गाइडेंस की ज़रत पड़ेगी, अजह इन हाउस एक्सपर्ट जो है उनको अप्रीशिट किया कि नहीं, कॉम्प्लिमेंट किया कि मुझा नहीं मुझा नहीं पता, बट 14-17-18 तक की जो मुव आई है, इनक काबिले तारीफ है, and I think all kudos to you for highlighting this to all viewers and even us for that matter, so all compliments to Dimpy, अब जहां तक ग्लेनमार की बात है, well, it's a stock, you know, which is, you know, once again a very good stock identified, क्युकि इस लो ग्राजूल अप्मूव है, 20-day moving average के support लेके अच्छा सा जंप टिया था, बेश बेस बना की ऊपर trade कर रहा है, तो 900 तक के levels है, जिसको यह immediately test कर सकता है, वो cross होते ही 930 का level है, यह in play आएगा, और जो आज के दिन का stop, जो low बना है, करीब, you know, 855, 860 का, यह आपका stop loss रहेगा, तो अच्छा moves था, steady, due for a breakout, और वो breakout आज आया है, तो momentum play के हिसाफ से, ग्लेनमार को बिल्कुल momentum place के अंदर होगा, आदे के 28-29 पॉइंट की गिरावट अभी भी आपको निफ्टी के अंदर दिखे है, मैं आपको ट्रस्ट पता हूँ, आपको बोर कर देगा, कल तो बोर किया ही किया, हो सकता आज भी करे, और एक और चीज, यह ना support पे जैसी पहुँचेगा आपको feel good क कराएगा कि मैं आपको अपर आने जा रहा हूँ, और इस्टे से पहुचने पर आपको feel bad भी कराएगा, तो अगर आपको beach का area में trade करना आता है, इसको shaking trade कहते हैं, churning कहते हैं, तो आपके लिए बहुत अच्छा market है यह, अगर आप एक तरफा होके काम करते हो, या मंदी दे या एकदम से तीजी देखते हो, तो फिर आपको कुछ दिनों के लिए indices को छोओ, कुछ दिन में आज के लिए तो कम से कम छोड़ी दो, कल की फिर कल देखेंगे, जब सारे trades की बात होई रही है, तो एक share में को लग रहा है कि यह 2024 का share बन सकता है, उस share का नाम है yes bank, मैंने कल भी इसके बारे में closing में जिकर किया था, और अजे ने आज यह सुबह एक बात बताई कि यह साल ना selection का है, यह साल आपको बहुती selective stocks रखने होंगे, इसलिए मैं अपनी list में yes bank को जगे देना चाहता हूँ, बस मैं को confirmation लेने हैं चंदन सर से, चंदन सर यह non F&O share है, yes bank, क्या एक साल के लिए रखो, तो मेरा पैसा, मैं तो वैसे double expect कर रहा हूँ, लेकिन आप double ना भी छोड़ो, 50% का gain आजाएगा सर, हाँ होगा, तभी plus करेंगे, अगर आप ना बोलोगे तो plus भी नहीं करेंगे, निंपी, आप याद रिखेंगा idea, मैं बार बार आपको बोलता हूँ, कि हमें पूछते रहे हैं, आप समझ लो कितना connection है, और 24 रुपा के हम positional target idea में दे चुके है, मुझे याद है कि मैं लगबग इस counter को 10-11 रुपै से ट्रेक कर रहा हूँ, 24 के target के लिए, ओके अब हम yes bank क बात करते, yes bank मेरे को लग रहा setup change हुआ हालाक yes bank में थोड़ा connection कम है compared to idea, बट मेरा ऐसा मानना है कि आप इसको 2-4 बार में average कर ले, लगबग 20-22 के बीच में average करें, उपर में 28 उपर के target के लिए, और 28 का मतलब 30% upside होता है, आपको मैंने बताया था है, लूपिन में छोड़ियेगा मत इस बार, इसका reason यह है, एक हफ़ते के अंदर दो back-to-back upgrades आपको दिखाई दे रहे हैं, देखिए लूपिन में, खुलने के बाद भी, साड़े 4%, आपको नज़र आ रहा है, डेज हाई की तरफ जा रहा है, बाजार वहीं का वही है, लूपिन 5% उपर है, इसका effect देखिए कहां पर हो रहा है, डिवीज को लेकिया इडेक्टर साब, इंटडे डिवीज दिखाईए, मैंने आपको बताया था, जितने भी टॉप डेज हाई की तरफ जा रहा है, 1111 फ्यूचर हो चुका है, आप लेके आईए, ग्लेनमार्क, ग्लेनमार्क का नाम में बोलना भूल गया था, लेकिन ग्लेनमार्क भी तेजी से लूपिन के अपग्रेड के बाद, सेकंड अपग्रेड के बाद, डेज हाई की तरफ जा रहा ह ग्लेनमाग को मंतली चार्ट पे देखे तो एक पोलिन फ्लेक का ब्रिक आउट हो रहा है और थोड़ी सी लिडर्सी फार्मा काउंटिम आई है तो बिलकुल आप इसको ट्रेलिंग के साथ में रखें 860 का ट्रेलिंग रहेगा टागेट 935 और 980 के तरह बन रहे है तो बन रहे जी यह अपने कुछ ने टी आरायल का नाम आज फिर सुमा लिया था डिस्क्लेवर के साथ लिया था 245 टी आरायल आपको इससे में दिखाई दे रहा है धाई परसेंट उपर इन फाक्ट कुछ और स्टॉक से में बात करें तो पिछले साल का टाप मूवर टाटा ग्रूप का था टाटा मोटर्स आट सो हो गया आठ सो क्रॉस हुआ रुका नहीं है वहांबर अगरनाल न टाटा मोटर्स को लिए को लिए कि आएव इन फैक्टा आज का नॉन फार्मा में बहतरीन परफॉर्मस में से है करीब 795 के आसपास trade कर रहा है क्या है यह 800-900 next इसका पढ़ाओ बन सकता है कुश मैं last week एक statistic एक report पढ़ रहा था जहां पर FIIs का जो fresh पैसा आया है बैंकिए बैंकिंग is a given thing क्योंकि इंडेक्स में वेट काफी होते हैं तो उसके बाद जो सबसे जादा पैसा FIIs का आया है in the last month month and a half, वो capital goods and auto and auto ancillaries में आया है that is also one of the reasons के आप इन stocks में अच्छा सा spark देख रहे हैं and अगर हम overall setup देखे तो बहुत से ऐसे stocks हैं जो एक अच्छा सा base बराने के बाद एक round of upmove आया था फिर base formation हुआ तो इन में से काफी सारे नामों में और फिर से अपmove शुरू हुआ है data motors also is in a very similar category अगर आप positional trade लेना चाहें तो 900 के हिसाब से मैं कहूँगा बिल्कुल ले सकते हैं by the end of the year that's a fair target for this stock अला कि जो recent move आया है उसके बाद मेरी जो आइडियल रणनी थी रहेगी इसमें वो buy on declines की रहेगी तो कहीं भी 775, 770 के zones में मिले तो accumulation शुरू कर सकते हैं थोड़ा सा और बढ़ा सकते हैं बट यहां से भी momentum play के हिसाब से लिया जा सकता है positionally 900 को आप जो आपने level दिया उसी को target लेके चले और on the downside करीब 925, 930 के support zones है जो as a stop loss act करेंगे कपिल यह एक cash का stock है mid cap cash का stock पिछले हफते इन्होंने एक fundraising भी की है JTL Industries अब इन्होंने आज अपने Q3 के update शेर किये है काफी मजबूत आए 20% का भाव है 4% उपर है लेकिन यह relatively underperform किया अपने space को दूसरे stocks को पाईप अगरा के देखें मन इंडस्ट्रीज को लेकिया यह पिछले हफते करीब 10% तो Thursday, Friday में ही चला था इन दोनों के chart चेक करके बताईए एक चला हुआ है, एक नहीं चला है एक momentum में है, एक दूसरे momentum में नहीं है कपिल ओके जिदी इंडस्ट्रीज के चार्ड आना यहां पे देख रहा है तो momentum तो काफी अच्छी है और सुवेज दिस दूसरे नवरत में शेयर्स में आपने में मैंचन किया हो था तो stock pricing का आज अभी 5% उपर में है stock का जो flag pattern का daily chart में में देखता हूँ तो ऑफको स्टॉक में अपसाइड मोमिटर में रहनी चाहिए पोजिशनली बैट कर सते हैं यहां पे शॉक्टोस में जादा रखना पड़ेगा तो तो पाच परसन का अज गैप भी ओपनी हुआ है जो इसका लो हमने देखा को 435 के तो इसका शॉक्टोस मेंटेन कर सकते हैं और उपर में स्टॉक प्राइस के कान अपर 265 से 270 के अपसाइड मोमिटर में देखने हैं तो जो उसका लगार पैस का वह भी खतर होगी टाइम बाइस करेशन खतर होगी प्राइस में अभी मोमिटर बिल्ड हो रही है आज एक्चुली मार्केट में तो टिकी है गेम का खेलना इस समय क्योंकि आप देखे ना तो इंडाइसिस आपको रहा दिखाएंगे ना ही अलग-अलग स्टॉक्स के भी लीडर्शिप क्लियर हुई है एक चीज बहुत क्लियर आज डाटा से कि आज का दिन फार्मसूटिकल्स के नाम रहने वाला है आपका बता हूँ अगर आप प्राइस एक्शन और ओपन इंटरस एक्शन से चेक करें ना शीट है सभी डेरिविटिव एनलिस्ट के पास होती है आपके पास भी होगी आप पहला शेयर लूपिन दूसरा ग्लैनमार्प तीसरा ग्रैनलेस चोथा डिविस पांचवा औरोप उसका छटा शेयर बायकॉन है उसका फिर एक शेयर अपूलो आशोक लीलेंड को छोड़के फिर फिर से सिंजीन है तो आज के दिन ना फार्मसुटिकल्स की जो बढ़त आई है ना यह बिल्डप ताजा करिदारी की है तो आज फ्रेश राउंड अफ़ बिल्डप है आप देख पारे होगे सभी में प्राइस एक्शन क्या जोरदार है और परसंडेज में भी अच्छे चले हुए और यह वाल्यूम के साथ चल रहे है इसलिए यहाँ छोड़ी आप दूसरे चैनलों पर भी जाके चेक करेंगे ना वह सभी जबी बोल रहे होगे लूपिलो ग्लैनलो लूँ क्योंकि डाटा ऐसा बता रहा है एनिहाओ नौन फार्मा में से एक जो शेर है वो अशोक लिलेंड है यह धीरे धीरे थोड़ा कैच अप कर रहा है आपने बड़े प्लेयर टाटा मोटर्स को देखते हुए तो क्या यह दोसों के पार हो जाएगा अशोक लिलेंड चंदन सर एक बार आपका व्यू चाहिए इस पर अशोक लिलेंड यू है इन्फेक्ट खरिदारी के हम सलाथ दे रहे हैं यहाँ पर एक अंसोल डेशन ब्रेकाउट हुआ है चैसा दिन से कंटिनूस लिए हायर टोब हायर बोटम फोर्मेशन बन रहे है तो 184 के सपोर्ट से आप पोजिशन रख सकते हैं उपर में 195 से लेकि 200 तक के टार्गेट के ठीक है 195 से 200 तक के टार्गेट है आज मोमंटम दिख रहा है लेकिन एक स्टॉक नहीं हुआ है रिडार पे वो भी साइलेंटली चल रहा है वो है पिरामल फार्मा पिरामल फार्मा आज 140 के ऊपर ट्रेड कर रहा है लेकिए आईए आज का चार्ट और पिछले एक महीने तीन मेने का चार्ट तो आपको नज़र आएगा यह कैश है जो काउंटर है चंदन पिरामल फार्मा आपको क्या इसके अंदर यहां से भी जूस नज़र आता है तो आपने पिरामल फार्मा की बात कर रहे है तो यहां पर पोजिटिव मू है कहीने कहीन ब्रेक आउट आप बन रहा है पिछले 5 दिन का इसके अंदर स्टॉप लॉस कुछ एक स्टॉक आपसे पहले भी डिस्कस करते है अच्छा मूबर भी है लेकिन उनका फंडरेज चल रहा है शायद इसके से एक्षिन नहीं मालूम हमें पिछले महीने अनतराज में प्रमोटर ने 50 क्रोड डाले और निमिश भाई के एक एंटिटी ने भी पैसा डालते हैं नजार आये थे 307 का भाव अनतराज में कहां पर स्टॉप लॉस लगाएंगे तो यहां पर अच्छा बेस जो बना है पिछले कुछ दिनों में वो है 295 के आसपास का वहीं से स्टॉक को रिबाउंड कर चुका है तो मेरे असाब से यहां पर 295 को स्टॉप लॉस लेके स्टॉप को राइड करें अब देखें तिपिकली यह ओवरहिटी टरिट्री में होता है तब हम कहते हैं कि थोड़ा सा वेट करें फोफिट बुक करें लेकें अगर आप देखें तो पिछले कुछ महीनों से राधर कुछ हफ्तों से कि इसी ओवरहिट आपके लिए यहां पर एक करेंगा वो क्रॉस होती 340 का दूसरा लेवल जो है आपके लिए इन प्ले आ जाएगा सो ओरोल सेट बहुत ही पॉजिटिव है 20-day moving average का सपोर्ट लेके स्टॉप बार बार में ऊपर मूफ करता है सो on the whole the setup is positive 295 is where I would place my stop loss स्टॉप लोस लगा के काम करें स्टॉप के इंदर यह दोनों जो आपके आइनोस एनर्जी और आइनोस ग्रीन क्या तावरतूर तेजी आपको इन स्टॉप में नजर आ रही है और रुकने का नाम नहीं ले रहे है मतलब अगर आप देखें तो कपिल शा जरह दोनों चार् स्टॉप अच्छी मोमिंटम दी हुए थी स्टॉप लगा के एक सो दिस्तक का मूव दिया हुए था इन अ पर्पेंटिकुलर वी में बाद में स्टॉप ने थोड़ा कंसलेट करके फिर से पिछले दू दिनों से हमें एक ब्रिक आउट इतनी मिला हुआ है तो यह काफी एक प्राइस करते हैं डाइजिस्ट करते हैं और फिर से अपसाइड मोटम अभी आ रही है दो दिन अच्छा सब रिकाउट है तो मोमिंटम यहां पर कंटिनू रहनी ही चाहिए दू दिन का जो लोग बना है उसको हम स्टॉप लोस मान सकते जो ही 105 के यहां के लवल के यहां पर हम एक शेयर हो रहा है अगर आप इसको डेली चार्ट पर डालें अच्छा ऐसा नहीं कि मैं सर्फ सारे मंदी तेजी का यह शेयर देखाता हूं देखो आ एसकॉर्स कबोटा यह शेयर थोड़ा वीक हो रहा है इसने अपना रीसेंट हाई बना हुआ है करीब 3400 रुपे की आ करीब 2700 तक आ सकता है 2750 तक बेपास 200 दिनों के एवरेजर डेली चार्ट पर वहां तक आने के चांसिस कितने लगते हैं आपको देखे एसकॉर्स ने काफी दिनों बाद यानि काफी महीनों के बाद थोड़ा सा डल ब्हेव करना स्टार्ट किया है अकाउंटर ने थोड़े से नेगिटिव प्राइस पेटन भी बनाएं एक रफ कांड अफ एड़ें शॉल्डर पेटन भी यहां पे बनाता तो थोड़ा नर्वस्तेस हैं बिक्वाली के सला तो नहीं रखेंगे क्योंकि थोड़ा सा बायस्ट पोजिशन है और इस काउंटर को मैंने काफी अच्छी रेली एच की है पिछले लगबग दो सालों में 1100 से लेके 3032 तक के लिए तो मेरे साफ से चार्ट सेटप की बात करें बाकी सब जो को छोड़के तो कहींने की एक बार के लिए 2800, 2800 पचास आ सकते हैं वहाँ पर वापिस अक्यूमलेट करने की सला बन सकती है एक शेर मैं और पता करता हूं सर इसी तरह का एक वीक काउंटर है वो है आई शेर मोटर हो रहा है है हुआ नहीं है यह हो रहा है यह हो क्या रहा है ना है 42 सो रुपे के आसपास का डबल टॉप बना रहा है डबल भी क्या अगर थोड़ा गौर से देखेंगे तो ट्रिपल आप जैसा बन रहा है लेकिन इसका ब्रेकडाउन नहीं आया तो क्या इसको शॉट करना चाहिए कुछ या फिर नहीं करना चाहिए क्योंकि कंफरमेशन नहीं है ब्रेकडाउन का बठार रिस्टेंस है रुक रहा है तो फिर करें क्या छोड़ना ही छोड़ दें क्या नो आप से इसको अब शॉर्ट कर सकते हैं, क्योंकि जैसा आपने बताया, यह अगर अब ट्रिपल टॉप आप कह सकते हैं, यह वैसा फॉर्मेशन यहापे था, आज अगर आप कंफरमेशन की वेट कर रहे हैं, तो देखें, 20-day moving average का support यह कुछ दिनों से कोशिश कर रहा था लेन जो आपके लिए as target act करेगा, and if that is taken out, then I think 3860 का एक cluster है, जो as a target act करेगा on the way down, तो करीब 100-500 points का यहापे downside जो है यह और आपको आता हुआ देख सकता है, अब यहापे stop loss कहाँ लेके चले, जो ठीक जो इसका 20-day moving average है, 4-0, 3-0, 4-0, 4-0, 4-0 का जो लेवल है इसके आस-पास, इसको अपना stop loss ले, और जो यह pressure हमें इतने दिनों से तिक रहा था, आज उसका breakdown आता हुआ नजर आया है, तो 100-500 points के और यहाँ से downside के लिए, इसको shot कर सकते हैं. Cooling off stocks में, Gale को देखिये दरा, Gale में बहुत बड़े-बड़े upgrade आये, पिछले हफते हमें 2-3 brokerage reports में यह देखा कि, जो gas prices internationally cool off हो रही है, उसका फाइदा Gale को मिलता है, इसका 3 मेने का chart लिकिया यह, one-sided Gale participate भी किया, energy stocks के long position में, 20 अगा तो यह पिछले series में चला है, अब यह shorting हो रही है, unwinding हो रही है, उन long position की, नीचे की तरफ यह कहा तर जाते हो, नजार आता है आपको, couple, जहाँ पर re-entry की जाए, और यहाँ पर जो लेके बैठा है हो एक बार निकल ले, यह, बिज़े ले, gain का, gain का काफी अच्छा momentum आया हुआ है, नोडर काफी, यह, यह, जो stock price में, आपकी move आ रहे है, यह stock के original nature नहीं हो है, कारने का कुछ figure के वज़े से, short term काफी अच्छा ही हमें, बुश्ट दिखने मिला हुआ है, तो कारने काफी cooler पोने के भी chances बनते हैं, इनका निके चार्पे में देखता हूँ, तो 164 का current level चाल हुआ है, 152 से लेके 148, तो यह जो इसके level है, वो काफी अच्छे support level इसके बन सकते हैं, तो यह जो चार्पोन की range है, वहाँ पे काफी सारे अच्छे cluster of support बनाए हुए है, तो वहाँ पे stock retrace होता है, तो risk reward ratio favorable रहेग यह indigo के लिखिया है, यह aviation companies के तरफ भी एक बार नज़र डाल लेते हैं, एक तर तो near term में crude rebound किया है, लेकिन दूसी तरफ अगर हम देखें, तो इसमें जो growth है, आपका data रिखा रहा है कि जो passenger growth है, उसमें कोई भी कमी नहीं आ रही है, यह 3100 के तरफ जाके एक बार नीचे आया वापस, in fact, यह 31303,000 के जो level है, यहाँ पर आपको indigo में कुछ हद तक resistance नज़र आ रही है, क्या यह एक शौटिंग कैनिडेट है, यहाँ के भाव से क्या दिखता है आपको कपिल, यह शौट करने के लिए तौस आप मेरे लिए त्री मेंचर हो जागा है, क्योंकि आपको शौट करना अवाइड ही करता हूँ, और टेखनीकली स्टॉप में स्टॉटिंग साथ पैटन जैसा बनाया हुआ है, दिखाट पे लिकिन बड़े ट्रेंड के बाद में एक चोटी सी केंडल ट्रेंड को डिश्टब नहीं कर सकती है, तो मॉर्ले स्टॉप में आपको अल्टाइम हाई के लेवल के अराउंड होते हैं, माइनुट कर्रेक्शन ओन दे कार्ड और 2880 तक तो वो उसके एक ब्रॉडर पॉजिटिव रेंज बनी हुई है, देखे हमने शुरुआत में एक स्टॉक आपको बताया था, येस पैंक, हमने काता है ये टिक बाइ टिक चेक कर रहे हैं तो इसके अंदर वॉल्यूम आ रहा है बहुत जोर का, देखे अभी नौ बचके चालिस मिनिट वहा है और करीब सात करोड से ज्यादा शेयर इसके अंदर ट्रेड हो चुक है, कल पैंतालिस करोड का ट्रेड था इसके अंदर, तो वॉल्यू बात दिन भी छोड़ दो, आप सिर्फ दो दिन दिखाऊ आप, सिर्फ दो या तीन दिन दिखाऊ इसका ट्रेड आपको फोड़ा आइडिया लग जाएगा इसके अंदर, तो मैं यह नहीं कह रहा है कि आप भी इसके अंदर आ जाओ, बट आप इसको नहीं मार सकते हैं आप ठीक है ना, तो इस शेर को थोड़ा सा अपने एक वाच पे रखना, और हमने चंदन सर से अलड़ी इसके बारे में आइडिया लिया हुआ है, तो उन्होंने आपको बता भी दिया है कि उस पे बुलिश है, तो इस पे आप थोड़ा ध्यान रखेगे, बस यह सिर्फ नोटि निलेशी, बताइए सर आज का ऑप्शन का ट्रेड आपका कॉन सा है? तो इस पार्मास पेस की डिकरच कमी सन फार्मा इस पर्ल्मा काॉंटर लेक्टार करने की सला हो कि इस पर्डिकलर स्टॉक ने काफी अच्छा मूग आज की सेशन में दिखाया है और यहां से और तेजी हमें देखने को मिल सकती है, एक फ्रेश अल-टाइम आल-टाइमा ले की बात करें तो लगबग 38 रुपीज से 40 रुपीज तर के टागेट यहां पर देखने को मिल सकते हैं सब्सक्राइब 20 रुपीज अगर हम देखें तो 4200 रुपीज का रिस्क होगा 8400 रुपीज की रिवार यहां पर बनते हो निजर आ सकते हैं तो 1290 का कॉल अप्शन खरीबिये की सिला होगी 27 रुपीज की आसपस अगर मिले तो यहां पर इसके इवार थोड़े से फेवरेबल होंगे और 38 से 40 रुपीज के टागेट होंगे ओके ठीक है यह प्लेन वेनिला कॉल आपको दिये सर ने सन फार्मा की 1290 की स्ट्राइक है और जैसे मैंने शुरुआत में का आज फार्मसोटिकल्स को कोई आदमी अग्नोर नहीं करेगा आप गाहे बगाहे डिक्ट क्योंकि पोजिशनिंग ऐसी हुई है सब में बाइंग हो रही है अच्छी खरीदारी हो रही है और यह वाल्यम और प्राइज एक्शन के साथ हो रही है यह हलकी बाइंग नहीं है तो इसलिए कॉल खरिदनी की रिक्रमेडिशन में को लग रहा है बिलकुल ठीक है 27 रुपे की यहां पे आपको मिल जाएगी कॉल 1290 की स्ट्राइक की 38 का टार्गेट है और आपका रिस्क रुवर्ड हमने सामने लिखा था दस में से 9 शेर इसलिए गवा देते हैं वो फानेशल डिसिप्लिन नहीं होता थोड़ा ट्रेंडिंग स्टॉक्स भी पकड़के रखो आप हाँ तो सन फार्मा ट्रेंडिंग स्टॉक है अप्शन की स्ट्राइक अच्छी एड़ दा मनी है और भाव भी आपको ठीक मिल रहे है 20 रुपे का स्टॉप्लिस जरूर लगा लिना साड़े आठ हजार तक का प्रॉफिट आएगा चार हजार का लॉस भी बनेगा अगर इस टॉपलस हिट कर गया तो निफ्टी ओल्मोस्ट फ्लैट हो चुका है बैंक निफ्टी के अंदर भी आप पॉजिशनिंग देखेंगे तो आपको बकायदा फ्लैट की ही दिखेंगे सिर्फ पचास प्रॉइंट का नुकसान है ऐसा नहीं कि बज़ाना से दोडने को है बज़ाद दोड़ेगा तब ही जब 21.500 को एक बर पार करेगा फिलाल तो रेंज में है रेंज में शेक कर रहा है ठीक है देखते है कुछ-कुछ और स्टॉक 23.50 हो गया येस बैंग खैर मैं इस पे एक बर मिनट के लिए बाहर निकल जाता हूँ कुछ एक और शेयर आपके सामने रखता हूँ यूपील भी एक और शेयर है ये भी क्या 2024 का वन ओव दा फाइनेस शेयर बन सकता है कपल ये सवाल आप से है यूपील छेसो को परा के ट्रेड कर रहा है इस साल के प्रफॉर्मेंस कुछ बहुत अच्छी नहीं थी बेस बनाने के प्रॉसेस जारी है मैं पूरा एक कौटर दे दूँगा इसको सिर्फ चेक करने के नाम पर थोड़ा वकम वॉल्यूम डाल के तो मैं साइफ एसला ले रहा हूँ यूपील के रिगार्ड़ी एक टेखनीकली मैं देखने जाओंगा तो इसका मैं एक कॉंटरा व्यू ज़रू से बनता है जो वहाँ पर उसका स्टॉक का सपोर्ट लेवल 600 का हुआ करता था वहाँ पर हमें ब्रिक्डाउन भी दिखने मिला और जो ब्रिक्डाउन होने के बाद में स्टॉक प्राइस अपना जो नेक्स्ट बेस सपोर्ट लेवल था वहाँ पर सिंबल गया है जो के 525-530 के जो नीर टम बॉटम थे और वहाँ पर मुझे एक स्टॉंग रेट केंडल भी दिखने मिली हुई है तो कहाना कहाँ पर यह सारे इंडिकेशन मुझे कहता है कि यह आपका एक बाइंग क्लाइमेक्स हो गया है जहां पर आपका के सेलिंग क्लाइमेक्स हो गया है जहां पर सेलर्स अभी एक्जोज हो चुके है स्टॉक प्रायस अपनी जो 100 मंतली मुझे लेच के सपोर्ट लेवल पर है मंतली जाकि होरिज़नटल सपोर्ट लेवल पर है buying climax का formation यहाँ पे बना हुआ है तो यहाँ पे stock price पिछले 2-3 मेने से उबर भी रहा है stock price में जो immediate hurdle level पे 560 के वहाँ पे वो cross कर चुका है तो मैं लग रहा है कि यहाँ पे contra इतने बड़ी हुई market में अगर कुछ bottom reversal pattern का chart के formation दिखते हैं तो UPL एक काफी बैतरीन example बनता है 602 के current level है 613 के mild hurdle level पे बनेगा लेकिन उसके बाद में 640 और 640 के उपर तो उसका पूरा structure ही चेंज हो जाएगा तो मेरे ध्यान से हाँ यह contra view बनता है UPL ठीक है जड्रेमिन हमारे साथ बने रही है आगे बढ़ते हैं corporate chat का समय हो गया है auto stocks focus में मारूती को लेकिया ही है मारूती के management हमारे साथ जोड़ रहे है शर्वास्तर साब शर्शांग शर्वास्तर और अफकोस हमें देखा है कि दिसंबर महीने में आकड़े सारे कम्हियों के अगर हम देखें तो थोड़े से mixed आए मारूती के उपर किस तरह का impact आता है आकड़ों का और क्या view बन रहा है यहां से यह सब हमारे साथ discuss करेंगे शर्शांग शर्वास्तर जी शर्शांग जी गुड मॉर्निंग बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए अगर हम देखें मारूती में काफी अच्छी हमने वो देखा है ग्रोथ कुछले कुछ महीनों में सबसे पहले जो यह जपैन में सुनामी आया है इसका कोई इमपैक्ट आपके बिजनस पे होने वाला है क्योंकि बाजार यह मनता है कि शायद कंपोनेंट सप्लाइ को लेकि मामूली चिंता बन सकती है एक बार इसे आप क्लिरिफाइ कर लेजे उसके बाद हम आगे चलके नंबर्स के बारे में बात करते है देखे अब यह बात सही है कि हमारे इंपोर्ट्स काफी होते हैं जपान से लेकिन अभी फिलहाल हत्मी तोर पे मुझे कुछ यहां पे जिकर करना की कितना उसका एफेक्ट होगा हमारे प्रोड़क्शन पे वो शायद कबलेस वक्त होगा क्योंकि अभी हमारे जो ब्लॉक्शन डाउन है जो मिंटेन शन डाउन होती है हमारी हर साल वो चल रही है और कल से हमारा जो दफ्तर है वो खुलेगा और तब हमें इसके बारे में कल या परसों जादा बेतर आपको इतला फरहाम कर सकता हूँ तो जैनुरी के बाद हमने उम्मीद ये बनाई थी और हमारी जो बाचीत होती है अनलिस्स से कि आपके जो सेल्स लेविल से वो नॉमलाइज हो जाएंगे रीबाउन कर जाएंगे क्या रेंज पॉसिबल है नंबर्स के दोर पे अगर आप कुछ हमारी साथ शेयर कर सके जी आपका शायद इशारा होलसेल नंबर की तरफ है क्योंकि होलसेल हमारा एक लाख पॉंच हजार के करीब हुआ था पैसेंजर वेहिकल में दिसंबर के महीने में और हाँ आप यह उम्मीद कर सकते हैं कि जनवरी के आंकडेस से बहुत बेतर होंगे लेकिन रेटेल के लियास से दिसंबर का महीना बहुत अच्छा महीना रहा और जैसे मैंने आपको पिछली बार भी आपको यह तश्री दी थी कि दिसंबर के महीने में यह हमारी हिकमत अमली थी कि होलसेल को कम करके रेटेल को बढ़ाना और हम उसमें काफी कामयाब हुए हमारी रेटेल दो लाक तीस हजार के उपर की दिसंबर में जो हमारी तारीक क सबसे ज़्यादा retail है और इसकी वज़ा से हमारा जो stock level है वो काफी कम हो गया है तो हाँ आप यह उम्मीद कर सकती है कि जनवरी के महीने से हमारे wholesale दुबारा से बढ़ेंगे और retail हाँ शायद इस देवल पे नहीं होगी average retail तो ऐसे 35-40 के दर्मियान होता है लेकिन दिसंबर के महीना एक खास महीना था जहां पे हमारा retail हमारी तारीक का सबसे ज़्यादा retail हुआ 2,30,000 के उपर उसकी उम्मीद शायद कम है आगे आने वाजे कुछ महीनों में ठीक है शशंग जी एक चीज आप से पता करने थी क्योंकि नया साल शुरू हुआ है तो कई बार दाम बढ़ भी जाते हैं तो लेकिन मैं दाम बढ़ने के साथ सातना जरा आउटलूक भी लेना चाहता हूँ और स्पेशली एक सेग्मेंट है एंट्री लेवल कार्स का बहुत सारी कंपने से तो एंट्री लेवल कार ही अपनी कम कर दी आप अभी भी बना रहे हैं तो वहाँ पर डिमांड कैसी है कितना बांस बैक एक्सपेक्टिड आउट ट्रेंड कैसा रहेगा जरा दोजार चौबिस का तीरी जे गाइडेंस जी देखे छोटी गाडियों का हमने जान उसमें जो जवाल है वो कुछ सारों से हम देख रहे हैं एंग वक्त पे ये एक हाल में 2017-18 के मादी साल में 15,60,000 गाडियां छोटी गाड़ी भी की थी जो पिछले साथ 13,20,000 गाड़ी भी की और इस साल 12,25,000 के आसपास गाड़ी फरोगत हुई है इस सेग्मेंट में फिर भी ये जो सेग्मेंट है 30 फीसद है परे पैसंडर वेकल इंडस्ट्री का और हमने ऐसा नीरी ये पेश कोई है कि अगले साल भी इसी के आसपास रहेगा 30 फीसद रहेगा मार्केट का और कुछ हमने देखा है कि जो प्रीमिम हैज सेग्मेंट है उसमें कुछ इजाफा देखने को मिला है जो इस साल में 2023 में प्रीमिम हैज में मारती सुजुकी की फरोगत में करीब चार फीसद का इदाफा हुआ है और इंडस्ट्री में करीब धाई फीसद का इदाफा हुआ है तो हो सकता है आगया आने वादे वक्त में अगर कीमते जादा ना बढ़े इस सेग्मेंट में और अगर जो इनकम लेवल है इस सेग्मेंट के लोगों की वो बढ़े तो यह इसमें हमें दुबारा ग्रोथ रेखने को मिल सकती है लेकिन यह जल्दी नहीं होगा मेरी नजर में अगले साल हम कह सकते हैं कि इसी लेवल पे वाल्यूम पार रहेगा इस सेग्मेंट में शशांग जी जब पिछली बार आप मरसा जुड़े थे आपने यह हमको तो बताया था कि हम दाम बढ़ा रहे हैं बट यह नहीं बताया था कि कितना दाम बढ़ा रहे हैं और किस-किस गारी पे कितना दाम है कुछ अभी बता पाएंगे अब तो सरे एक जनवरी भी निकल गई है जी जैसे मैंने आपको फर्माया कि हमने स्टॉक एक्सचेज़ में ये इतला दी थी कि हमारे जो कीमते हैं उसमें इजाफा होगा जनवरी के मैंने में लेकिन किस तारीख पे होगा और कितना होगा उसका फैसला भी हमने नहीं किया है हमारा जो आफिस है वो कल खोलेगा चुट्टियों के बाद और उसके बाद हम मशवरा करेंगे आपस में और फिर तैय करेंगे कि किस तारीख को और कितना में कीमते बढ़ानी हैं और ये अलग-अलग मॉडल्स के लिए अलग-अलग कीमते बढ़ेंगी जाहिर सी बात है कि हर मॉडल की एक अलग कास्ट्रक्चर होता है और उस पे ये इजाफा जो कीमतों में होगा वो मशवरूत रहेगा तो हम इसकी इतला आपको कल फराम कर सकते हैं एक बार जब हम आपस में उसके मशवरा कर लें सब जाने से पहले एक बार ये बता देजे कि आपकी लेटिस ओड़ोग की सिच्वेशन क्या है पेसेंजर वेहिकल डिमांड पे आउटलुक क्या होगा दोजार चौबिस के लिए क्योंकि हम साल के शिरुवात कर रहे हैं थोगा अगर आप ट्रेंड बता दें कियसा लगता है आपको शेप होता हुआ जी आउटलुक जो हमारे ओर्डर बुक है वो दो लाख पंद्रह हजार के करीब है एक जनवरी को और जहां तक अगले साल दोजार चौबिस के मतलिक जो इमकान है कुल फरोगत का इंडस्ट्री में वो अच्छा है उसमें कुछ इजाफर जरूर होगा लेकिन मेरे नजर मे जो कि ये जो लेवल है वाल्यूम्स का वो भी काफी उचाई पर है और इस उचाई से इसक्यूब बहुत जादा इजाफा शायद उसको एक्सपेक्ट नहीं किया जा सकता लेकिन हाँ ये ज़रूर है कि मुल्क की जो माशी जो शरह नमू है जो ग्रोथ रेट है उसका इमका काफी कुछ जो है आटो इंडस्ट्री के जो फरोब्त होती है वो इस पे मश्रूत रहती है तो मुस्बत तो रहेगा लेकिन आई थिंक सिंगल डिजिट ग्रोथ हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं इस हाई लेवल पे और बहुत जादा ग्रोथ शायद हमारे को उम्मीद नहीं कर करने के लिए यह थी मारूती के मैंजमेंट शेशांग शिरवास्तव कॉन्फोडेंट कॉमेंटरी अभी खेना अर्ली होगा कि वह जो फूरे को आया है वहां से कुछ पार्ट्स के सप्लाइ में कोई एश्यू है या नहीं लेकिन स्टॉक मेंटें किया हुए दरदा दोसों के आसपास कफिल शाह मारूती भी हमारे को चार्ट चेक करके बताए और अशोग लेलिन पर करके बताए तो वहां पर नहीं है तीज तीवर नहीं है लेकिन इसमें साइविस्टू पॉजिटिव बनता है रिस्क वारिश्यू फेवरेबल भी बनता है तो दो दसदेश्यू पैसित के रहल के यहां पर चल रहा है तो दसदेश्यू एक सो के यहां पर आमने स्टूपों से होने चाहिए और जैसे ही स्टॉक प्राइज तैन थाजन फोरहनेट का लेवल क्रॉस करता है जो मिडल अप्ट रेज बना हुआ है तो उसके बाद में फिर भी और हमें स्टॉक प्राइस में इजाफा देखने मिल सकता है और नेक्स बेस्ट पोटेंश्यू सपोर्ट लेवल आनक आपे 10,000-700 तक बनता है मोमिटम वाइस थोड़ा सा स्लो रहेगा पिशन्स देना पड़ेगा लेकिन अच्छा है रिस्क बादर भी आपका अच्छा है टाइम प्रादर ज्यादा देना पड़ेगा और दूसरा जो स्टॉक आपने बताएगा असुपने लेट शॉर्ट टम में काफी शाक मोमिटम तो आगे है आज थोड़ा सामने रियेक्शन पे उबर में देखने मिल रहा है एक परसंट से निचे है और यह तो रियेक्शन का पॉइंट हम देख रहे हैं 190 का लेवल तो काफी टाइम पहले भी स्टॉक प्राइस कंटिनूसली इसी लेवल के यहां पे ही स्टॉक आके रि ठीक है 36 संको का नुकसा देखे वापिस निफ्टी पिर आ गया अभी थोड़े दिर पहले फ्लैट हो गया था वापिस नीचे आ रहा है तो यही एक मार्केट आज करने जा रहा है अपने सपोर्ट और रिजिस्ट्रेंस को बचाने की कोशिश करेगा इस बिच अशोक लिले इसे सेल्स के नमबर है डेलोस ने टेस्ट कर दिया अपना थोड़ा सा आपको सावधानी के साथ ट्रेड करने के जूरता है कल हमने एक शेयर के बारे में जिकर किया था कपिल आप शायद थे स्टॉक में वो था स्पार्क हमने सुमित मुलचंदानी से इस डिसकस किया था औ यहां पर एक टाइम के लिए प्रॉफिट बॉख कर सकता हैं क्योंकि लास ट्यूपो 52 थे तो, पॉसकर पॉफिट करना बन तो यहां पर उन पर इन पर उनरे ज Фर्फिट का जो आप ठेलिंग शॉपर रखना चाहते हो तो 315 का ठेलिंग शॉपर रखके वा अधी गॉंडिटी को कर सकते हैं ठीक है नभे अंको के आसपास का निस्सम नुकसा ना चुका निफ्टी पर निफ्टी के अंदर ने एक सड़न फॉल आया है बर आप नोटिस करवाएंगे बर निफ्टी दिखाएं इंट्राडे चार्ट और बैंक निफ्टी भी दिखाएं बैंक निफ्टी ने ना आपने 48,000 के एहम सपोर्ट को आज इंट्राडे में पहले एक घंटे के अंदर ब्रेक किया है अब ना दिन भर का चैलेंज बन जाएगा मार्केट के लिए किसको कैसे रिकवर किया जाए हाला कि विक्स भी टूट रहा है विक्स में भी उतनी बड़ातरी नहीं हुए है तो फेर तो नहीं है मार्केट के अंदर बट ठीक है फिर भी वालिटेटी अपने थोड़े चरम पे पहुँचाते हुए आपको उपर नीचे बहुत जोरदार तरीके से शेक कर रही है और करीब 90 पॉइंट का नुकसान इसमें आपको दिख रहा होगा निफ्टी पर भी थोड़ा जल्दबाजी अभी ना कीजिएगा थोड़ा सेटल डाउन हो जाने दीजिए ऐसा नहीं है कि मार्केट को कहीं ऊपर जाना है नीचे जाना है दोनों पर ही एक और पॉइंट है निफ्टी का ना अभी सपोर्ट नी ब्रेक हुआ निफ्टी का पहला सपोर्ट है 21,550 के आसपास तो 100 पॉइंट अभी निफ्टी के और भी नीचे जाने के चांसी है तो बी अवेर थोड़ा से साफ़ धना है न बस और कुछ नहीं करना विश्वान इस बीच मरसा क्योंकि दस बजने को है एकुटी मार्केट में थोड़ा शांती भी बरतनी चाहिए और कॉमोडिटी में जना समझ लेते हैं किस समय की क्या सिचुशन है विश्वान जुरब बताएं आप क्योंकि दस बज़े दस में आपका स्वागत है शुरुआत करेंगे टॉप टेन क्मोडिटी की खबरों के साथ अगरी मार्केट के साथ सुरुआत करते हैं कि अगरी मार्केट में किस तरह का हल चल देखने को मिल गए हाला कि शुरुआत होने में अभी एक मेंट बचे हैं लेकिर जीरे की बात करें तो कल जवर्दस गिराबट 6% की भारी गिराबट देखने को मिली और लगतार ये गिराबट दिख रही है सितंबर के हाई से देखें जहां भाव 64,000 रुपए के उपर गये थे वहां से देखें तो करीब-करीब अंठाबन परसेंट की गिराबट आ चुकी है और धनिया की बात करें यहां पर भी दबाब है हल्दी हाला की दायरे में 14,000 के आसपास कारोबार हो रहा है गौारसीड और गौारगम फिर से बिकबाली हाला की जो इनका रेंज है एक ब्रॉडर रेंज है उस ब्रॉडर रें पिए यहां पर भी गिराबट दिख रही है कौटन के साथ कौटन में तुं गिराबट है ही क्योंकि मांग ब्रॉड है उतपादन हाला की बहुत जादा नहीं है उतपादन भी घटने का अनुमान है लेकिन मिलों की डिमान कमजोर है इंटरनाशनल मार्केट में कहा है यह खपत है इस साल सप्लाई के मुकाबले कम रहने का अनुमान है तो यह सारे फैक्टर है जो दबाब बना रहा है मेंतावाल मार्केट में सप्लाई इसकी भी कम है 930 के आसपास लेकि भाव इस तिर है 930 के आसपास एक डायरे में ही घूम रहा है अब हमारे मेहमान है बाविक पटेल ने ट्रेडवोर सेक्योटी से उनको भी शामिल करते हैं बाविक बहुत बहुत शुक्रिया और आपको नया साल की बहुत-बहुत बढ़ाई सबसे पहले शुरुवात एग्रिव मार्केट से करेंगे जीरा गिरावर थमने का नामी नहीं ले जीरे में कल भी 6% का लोर सर्कित दिखा हाला कि बीच में हलकी रिकावरी की कोशिस हो रही थी लेकिन गिरते बाजार में कोई भी एंट्री नहीं करना चाह रहा है और आपके होम स्टेट गुजरात में जिस तरह की बंपर भुआई हुई है एक सो दो परसेंट जादा के नंबर से हैं क्या लग रहा है इन सब आगड़ों को देखते हुए क्या करना चाहिए इस गिरावट के दौर में जीरे में आपको नए सेल की शुक्कान है साथी दुर्शकों को देखे आपने सही बता है कि गुजरात में कर देखे तो कल लास्ट यह से डबल इस बार है हाला कि हमारा प्राइस काफी कॉंपटेट हुए तो मुझे लग रहा है कि यहां से अभी भी शायद और सलीड पैशर आ सकता है कि कई हम देख रहे है कि लगातर वीक वाली दिख रहे है अगर एक से दो दीप में भी का थोड़ा उच्छा लाता है तो उसके बाद भी करने की सला भावी जी की तरह से भी आ रहे है इनको लग रहा है कि यहां से यह गिरावट और भी बढ़ सकती तो दूर है ऐसे काउंटर से हो सकता है कि बीच में कुछ रिकवरी भी आपको दीखे लेखिए उहां पर भी आप बेचने की मौके अभी फिलहाल ढूंडने चाह लेकिन जो बुआई के नंबर वो काफी कमजोर है करीब 40 परसेंट पिछले साल के मुकाबले कम बुआई हुए उसके बाद भी धन्या नहीं चल रहा है क्या जीरे का जो कमजोर सेंटीमेंट है वो यहां पर दबाब बना रहा है या कुछ और अच्छी रैली देखने को मिले थी तो धन्या में नहीं था क्योंकि लास्ट टाउक ज्यादा था तो इस बार एक्सपेक्टेशन है तो इस बार की स्टॉक जो है वो कम होगे तो मुझे लग रहा है क्या यह पीनो स्पाइसिज में धन्या में धन्या में ज्यारा फंडामें से दिख रहे है तो उसकी वज़े से दिन्या में भी थोड़े सलिंग प्रेशर है बट आई तिंक साथ हजार से छी हजार नौसो एक अच्छा सपोर्ट बनके आ रहा है एंसी एक्स में तो अगर वहां पर आसपास आता है तो बाय कर सकते हैं सेवंटी टू हंड़ेट के टा हाला कि 14,000 का लेवल मेंटेन करने में काम्याब हो रहे है यल्दी क्या लग रहा है क्या करना चाहिए धन्या खरीदे या भी रूके अगर 14,000 का अच्छा सपोर्ट है तो अगर 14,000 का अच्छा सपोर्ट है तो अगर 14,000 ब्रेक करता है तो शाट 13,800 के टागेट के लिए सेल कर सकते हैं बर जब तक 14,000 से 14,450 की खरीज में तब तक कोई ट्रेड ना कीजिए पर डिरेक्शन के लिए वेट कीजिए तो हल्दी को लेकर ये विव बन रहा है अब बात करते गवार्सीड और गवार्गम भाविक ये गवार्गम और गवार्सीड कापी रेंज में 10,500-600 से उपर 11,200 के दायरे में दिख रहा है फिर से अपने रेंज के निचले सतरों के आसपास आ चुका है क्या करना चाहिए अब आज के दिन गवार्सीड गवार्गम खरीदे और कौन से टार्गेट किस स्टॉप लॉस के लिए गवार्सीड गवार्गम मुझे लग रहा है कि थोड़ी बहुत सेलिंग प्रेशर रह सकता है अगर चाट में भी देखे तो 5600 से हम लास्ट पांच से चीट ट्रेडिंग सेशन में देखे तो 5600 से 5400 के तरीप आ चुका है पंगरा जानिवरी के बाद हमें ज्यादा बेटर पता चलेगा कि पिद्धी गवार्माकेट में क्योंकि आउगस्स सप्टेंबर में हमने देखा था ड्राइवेदर की वज़े से काफी पाको नुक्षान हुआ था तो मुझे लग रहा है कि पंगरा जानिवरी के बाद चा अगर देखे तो अभी भी विख्वाली हावी है क्योंकि ट्रेन भी काफी वीक है चार्क में भी मुझे लग नहीं रहा कि कहीं भी अभी बाय हो सकता है तो अधिक हल उचाले पर बेचना है चाहिए गुआ सीड की में बात करो तो 54-50 के करीब अगर आता है तो शॉट कर सकत है 5500 का मुझे लग रहा है 5300 के करीब अगर आता है तो वहां पर बाइंग उपरचिनिटी मलेगी क्योंकि पहले भी हमने देखा डिसंबर में 5300 से ही थोड़ा बहुत उचाला आ था और भुवार गम में भी सेम सीनारिय कि अभी के लिए तो लग रहा है शॉट टम सेल और की रणनीटी रखनी चाहिए अरूंच 10800 के करी 10,000 के टार्गेट के लिए और स्टॉपलस रहेगा 10,900 का और इसमें भी मुझे लग रहा है 10,700 से 10,000 के बीच में शाड़ एक बॉटम आ सकता है और वहां से थोड़ी रिकवरी दिख सकते हैं क्रिवी फ्रेली यानि शौट टर्म गिरावट और धिख सकती है गवार में और नीचे की लिबल पर आप खरीदना है तो तो तिरपन सो के आसपास गवार सीड में नहीं खरीदारी आप कर सकते हैं कॉटन कॉटन केक पर क्या राय है यहां पर भी दबाब दिख रहा है 2700 के आसपास क्या कॉ सब्सक्राइब अगर देखें तो 26.90 से 27.80 का एक रीड बन चुका है सो रुपे में और अभी अगर कॉटन की बाद करें तो कॉटन में थोड़ा बहुत फंदामेंटल थोड़ एक वीक है अलांकि अगर चैना के वहां से दिमांड आती है तो शायद को कॉटन के बाद 26.90 के करीब अगर आता है तो वहां से मैं बाद की अपरचिनिटी दिख रहा हूं तो वहां से बाद का सकते है 27.80 के टागेट के लिए और स्टॉप ला सकते है 26.30 का पहले भी हमने देखा है कि 26.80 का एक अच्छा सपोर्ट आ रहा है वहां से हमने सोड़ों के रैली देख और वहीं अपर सपोर्ट के करीब आ रहा है I think 26.80 की करीब अच्छी अपरचिनिटे रहे है वह दाइंद के लिए हाला कि मुझे लग रहा है कि जो लास्ट येट 2020 का जो मोमेंटम है वह कंतीनिव ही रहेगा और अभी भी मुझे लग रहा है कि अलिस 2024 में नया अल्टाइम हाई रेक्नी को मिल सकता है आज के दिन के पात करें तो आज के दिन ऊपर ही खुला है और मुझे लग रहा है कि ये जो कंतीनिव जो अपसाइड मोमेंटम हमें वह कंतीनिव रहेगी तो गोल्ड में मैं अब लॉंग के रिकमेंडेशन करूंगा फेग्रुआरी 63.30 के करें 63.500 के टार्गेट लिए और दिख रहे ही एंपपसाइड दिख रहे हैं विटे लग रहा है चाँटमी में बाइग कर कर सकते हैं 74,900 के टार्गेट लिए और इंट्रा डे़ लग सकते है स्टॉप लोज 74.00 का 74,000 के साथ चांदी खरीदे और 63,500 के टार्गेट के लिए आप गोल्ड भी आज इंट्राटे के लिए खरी सकते हैं दोनों में खरीदारी की सला वहाबी कच्छे तेल में तेजी दिख रही है इंटरनाशनल मार्केट में भी ब्रेंट 78 डॉलर के ऊपर आ गया है यहां पर भी 6075 के आसपास कारोबार MCX में हो रहा है जिससे लाल सागर को लेकर फिर से चिंता बढ़ी है वाँ से सप्लाई को लेकर हूती विद्रोहियों के हमले और फिर US का जो US ने जो उन में बचाओ किया उनकी तैयारी है तो इन सब ख़बरों के बीच में किस तरह से कच्चे तेल की चाल आप देख रहे हैं और ऑप्शन्स में कैसे प्ले करना चाहिए गर ऑप्शन्स में कोई रणीती हो तो वह भी बताए देखे लास्ट वीक हमने देखा था कि कच्चे तेल में थोड़े बहुत सेलिंग प्रेशर आए थी क्योंकि जो रेट सीप अटेक नहीं हो रहे था तो काफी जो सेफिंग कंटेंग में थे उन्होंने वापस से रेट सी से वापस शुरू कर गिया था वापस से थोड़ा कांप्रेक्ट बढ़ चुका है तो इसलिए दो दिन से नहीं देखा है कि कच्चे तेल में थोड़ी बहुत अपसाइट दिख रहे हुए हाला कि दिमाइन लगा रहे है तो दिमाइन अभी भी वीक है तो इसकी वज़ए से एक अच्छा सपोर्ट हमें दिख रहा है तो कच्चे तेल में भी मुझे लग रहा है कि यह मैना पांच अजार आट सो से छी अजार तीन सो के बीच में ही ट्रेड करेगा तो अगर कोई भ अगर है तो फूचर में हम भाई कर सकते हैं अगर डिप मिलते ही है 6040 के करीब 6130 के टार्गेट के लिए और इंट्रेडेश वप्रस रहेगा 5980 का है तो कच्छे तेल में आज डिप पे भाई कर सकते हैं अब हावी कब आखरी सवाल मिटल्स को लेकर जिस तरह के चाइना में वीकेंड पे जो नंबर आया थे दिसंबर PMI मैनुफेक्ट्रिंग के नंबर आया थे वह कापी कमजोर थे वापस से ऐसी उमीदें लग रहे हैं कि राहत पाए कि दुबारा वापस से देने की जरुरत इकानोमी को इन सब के बीच में मिटल्स में कैसे ट्रेड करना चाहिए कोई टॉप ट्रेड आज के लिए जी आज के लिए मुझे कॉपर जादा बेतर लग रहा है जैसे हमने देखा कि संदे को जो मेनुफेक्ट्रिंग PMI भी खाय है बट आज का जो संपी का जो प्राइवेट मेनुफेक्ट्रिंग PMI वो थोड़ा जाद अच्छा है और क्योंकि मेनुफेक्ट्रिंग PMI उनका कम है तो एक्सपेक्टेशन है कि शायद थोड़ा बहुत आगे जाके कि रहाद पैकेज करेगी तो उसकी वज़े से भी हम देख रहे है कि शायद कॉपर में थोड़ा बहुत पॉजिटिव फेक्टर आ सकता है और चार्ट पे भी मुझे लग रहा है कि जब तक 725 के नीचे न समयत में आपने पड़ा पड़ से एग्री से नौन एग्री मार्केट तक की पूरी राय रखी तो इस खास प्रिश्क्रस को ही समयरते हैं लेकिन एक्विटी मार्केट की अपडेट के लिए बने रही है हमारे साथ नमस्कार नमस्कार आप देख रहे हैं एटी नौस अदेश और ये हैं मारकेट महारती सेग्मेंट हमारे साथ आज के मारकेट महारती हैं संजे पारिक फाउंडेंट इस याई हो सो हम एसेट मैनेजर संजे गुड मॉर्निंग बहुत बहुत शुक्रिया आपका स्वागत है नए साल की शुपकामना है आपको आपकी पूरी टीम को संजे नए साल की जो शुरुवात हो रही है वो जिस माहौल में इन्वायमेंट में हो रही है चाहे हो गलोबिली ले चाहे हो लोकली ले टाक्स कलेक्शन मजबूत है फ्लोज आ रहे है अच्छे सब कुछ अच्छा सा लग रहा है सिर्फ एक रिस्क कुछ लोगों के मन में ये है कि ये सारी चीजे तब तर ठीक है अगर अर्निंग मोमेंटम मजबूत रहे तो वरना सब कुछ महगा लगने लगेगा रेट कट की उम्मीदें अलड़ी बनना शुरू हो गई है जो आप अपने पोर्फोलियो रन कर रहे हैं जा आप डीप डाइव लेते हैं उनकी अर्निंग विजिबिल्टी में आप वो कितना कंफर्ट आ रहा है इस साल में इस कौर्टर में आपको लगता है मोमेंटम जारी रहेगा अजे भाई and wish all of the viewers and your team a happy, healthy, peaceful and prosperous year so yes it's very important के earnings कैसे होंगे मुझे earnings में, broad-based earnings में कोई बड़ी कट्वती नहीं देख रही है and clearly certain pockets में we'll see some slowdown but overall Nifty के earnings में हमें कोई बड़ा downgrade नहीं लग रहा है so Nifty के earnings अगर हम 24-25 ले तो 1100 रुपया का जो earning है वो looks very reasonable कोई estimates 1140 है और कोई कोई estimates 1070 है but 1100 हमारा bottom-up view से हमें लग रहा है कि बहुत reasonably achievable है clearly momentum economy में बहुत अच्छी है आप India के PMI देखिए PMI manufacturing, PMI services commodity prices भी lower है which helps crude भी एक तरनेक दाइरे में है ये steel, cement के लिए ये quarter बहुत अच्छा था demand के perspective से and raw material inflation भी काम है so, मुझे लग रहा है कि economy का momentum बहुत अच्छा है and as always Ajay Bhai I was telling that this is the best that India में सभी balance sheets बहुत अच्छी है so, banking balance sheet भी at best, all-time best मैंने नहीं देखि इतनी अच्छी corporate balance sheet का leverage all-time low है household balance sheet तो always अच्छी ही थी and government balance sheet में भी leverage है so, all of them are supportive the only thing is Ajay Bhai valuations अभी सस्थे नहीं है and India, you know, at 20 times for next year अभी लग रहा है कि we are going a little more faster and there could be some more time correction but structurally, if we take a 18-24 month view we look at 25-26 to broadly visibility कम होता है earnings का, but around 1200 earning अगर हम ले nominal GDP plus तो 20 times में 25 यार का index हो सकता है but that is 18 months from now so, 12 तेरा टका annualized compounding is possible but it could be a little back-ended and as I said structurally, we are very positive but valuations are fair value यह आपका काफी balance view है काफी चोड़ते चला भी है बजार broader market के valuations के बारे में आपक क्या view है क्योंकि बहुत सारे mid cap stock 15-20% earnings growth वाले stocks वो 40-45-50-60 time पे हो गए है P.E.V. rating बहुत जादा हो गई है earnings भी catch-up ज़रूरी है तो क्या वहाँ पे सावधानी बरतनी चाहिए 12-24 में अजब आपसुलूटली बैंग ओन there are mid and small cap is a very broad market so उसमें काफी pockets में exuberance जादा है some of them is led by flows because mid cap small cap आपने देखा होगा statistics के flows बहुत जादा है वहाँ पर of course recency effect होती है जैसे के last 12 months 24 months के return से जादा पैसा वहाँ है and इसलिए excessive valuation है and very clearly mid cap is at a premium to larger caps and the gap is also pretty large even smaller cap में काफी जगा पर froth है so when we compare all of them clearly large cap looks better but having said that this year में mid and small cap में one will have to be a bottom up selector and also margin of safety जादा रखनी चाहिए so there will be pockets of opportunities but one has to be careful and cautious that they don't get carried away by paying overly rent other fundamentals बिल्कुल मैं आपसे जाना चाहूँगा rate cut का जो impact है जो rate cuts की बात हो रही है 2024 के मिड में US में स्टार्ट होने की बात है अगर इंडीड ऐसा होता है जिसरत है डेटा भी दिखा रहा है इंडिया में rate cut का क्या impact आएगा in terms of दो सेक्टर में लूँगा एक high growth zomato delivery जो segment है जो high growth है इनके evolution change होने की लोग academically लिए देखा जाए तो यह बात है और दूसरा nbfc space वो भी एक beneficiary rate cut का आपकर क्या stance है इन दोनों spaces बें consumer tech or nbfc's या अजबाई इन इंडिया में we benefited a lot because of the conservative rbi central bank हमारी बहुत थी supportive थी but they were very very balanced for growth and inflation उनका target clearly है जो last nb rbi governor का statement अगर देखे है के it is 4 to 6 और उसमें they want it to come to 4 and by that we feel like we read के यहां से rate cut इंडिया में जल्दी नहीं होगा US में next year there are estimates के 3 time rate cuts होंगे which is very easy because they have actually inflation आपर थोड़ा कम हो रहा है and it still needs to get better because वहां भी उनको 2 टके पहुचना है तो हमें डगता है के next year first half तो तो तक इंडिया में कोई बड़ा rate cut नहीं होगा and but you know directionally let's say second half में अगर थोड़ा rate cut होता है then obviously you know any Google sectors benefit when there are rate cuts but I would if I not take a big peer rating just because of rate cuts because even if we have rate cuts I don't see significant rate cuts in India next year second half also so I will not buy that any stock based on potential rate cuts and hence be re-rating you know because you are already at 20 times उनों इतने सस्ते नहीं है कि you know अच्छोटे rate cuts से re-rating further होगा संजी जी एक कोश्चन वे को भी आपसे पता करना है वह यह पता करना है कि इस पार नहीं election year भी है earnings के पाद just election आ जाएगा और इस एंटर के election है काफे हत तक तो discounted है कि हाँ same government repeat करेगी यानि कि policies aggressive होगी और काफी बहतर भी होगी तो आपको लगता है कि इसका market पे असर पड़ेगा या फिर discounted हो रहा है और हो भी चुका है काफी हद तक आप सही हो you know after the last eight elections the certainty and the probability of continuity is dramatically increased and इसलिए हमने देखा कि index भी सजासे now we are at 21,500 and I just said it is quite a lot factored in now in the markets that we will see continuity of the central government in the 2024 election एक और स्टॉक एक सेक्टर है संजे भाई उसमें भैंकर रेरेटिंग हो रही है लूपन में आज एक रोकरिज ने अप्गरेड किया पिशले हथे दूसरी रोकरिज़े दो बैक टू बैक अप्गरेड्स डॉक्टर एडी में पिशले हफते उनके में प्लांट पर कुछ संदे उठा था स्ट्रीट डिवाईड थी कि प्रोसेजिल है या सिवियर कुछा डिब बॉट हो गया हम देख रहे हैं कि फार्मा में वापिस से फ्लोस आ रहे हैं क्या आपको जस्टिफाइड लगते हैं यहां से टॉप लाज क्या फार्मा और मिट क्या फार्मा पर आपक्या भी हुए अजयब है अम्हारा स्थाइड था लास्ट एंटायर यर और गिवन था देर आर कंसर्स लो पहने एफडी के प्लान के रिस्क देखें के युएस जनरीक प्रैसिंग प्रेशर देखें के इंडिया में ट्रीट जनरीक का प्रेशर देखें यह सब है, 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 यह और मुझे 15 टका रिटर्न भी चलेगा then there are pockets of and certain stocks where I see that there is a possibility हमारा भी यह हुगा कि हम थोड़ा बड़ा हैंगे यहां से फार्मा में and we will take a mild overweight enterprise we like but हम बहुत बड़ा overweight फार्मा में नहीं करने हुगे ठीक है संचे जी बहुत बहुत शुक्रिया thank you very much नए साल के आपको बहुत फिर से शुक्रामना है और उमीद करते हैं साल आपके लिए काफी अच्छा प्रस्परस हो और वेल्डी भी हो आप हल्डी भी हो आप बहुत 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 शुक्रे है sir thank you very much thank you thank you very much अगर आप देखेंगे मारकेट्स के अंदर ना थोड़ा गिरावर तो है 80 पॉइंट की एक बार तो 100 पॉइंट तक चला गया था निफ्टी लेकिन अपने आपको रोकने की कोशिश करेगा देखें जो भी होगा ना वो थोड़ा फॉल्स जैसा लगेगा आपको क्योंकि ना ही मारकेट सपोर्ट ब्रेक करेगा ना ही रिजिस्टेंस सपोर्ट का 21 550 की अब ब्रेक नहीं किया साड़े 800 का रिजिस्टेंस है उसको भी ब्रेक नहीं किया बैंग निफ्टी पर लाएंगे 48000 के असपस का ब्रेक तो किया लेकिन फिर ठहरा दिया उसको और नहीं तोल रहा तो यहां पर आके मारकेट एक बार आके थोड़ा रोग भी रहा आपने आपको ठीक है अडवांस डिकलाइन थोड़ी से खराब होई है 37 शेयर इस समय निफ्टी के टॉप काउंटर में से लाल निशान में चल रहे होंगे और 13 शेयर इस समय आपको बढ़त में दिख रहे हैं और बैंग निफ्टी पर स्थिती थोड़ी नाजूक है 11 शेयर इस समय लाल निशान में सबसे रह डैमेज ICIC और HDFC बैंक मारकेट में पहुचाने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन फिर भी आप थोड़ा संभल कर ट्रेट किजएगा ये अडवांस डिकलाइन भी हम ले आए ये जस्ट आज पहली बार काफी दिनों बाद आपको रिवर्स दिख रही होगी डिकलाइन्स के शेयर्स काफी ज़्यादा देखने को मिल रहे हैं खेर हो सकता है ये हफ़ता थोड़ा कंसालिडेशन टू हलकिसी नेगटिविटी का हो लेकिन फिर भी आप घबराइए नहीं जब तक एहम सपोर्ट्स प्रेक नहीं होते हैं मारकेट के आगे बढ़े एटीनाव सवदेश सभी भारतवासियों को बाड़ते भारत के साथ आगे बढ़ने में मदद कर रहा है इसके लिए हमने सुन्दर मुचिल फरंड्स के साथ निवेश्टे लांच किया है ये मोहीम देश के सभी लोगों को अनुशाशित तरीके से लगातार अपने पर्सन फानेस पोर्ट्फोलियों को बहतर बनाने के लिए कर रहेगा आगे इटीनाव सवदेश और सुन्दर मुचिल फरंड्स के साथ जुड़िये और सीखे कि कैसे मुचिल फरंड्स में सब्सक्राइब करके अपने वित्य भविश्यों को आप मस्बूत कर सकते हैं हर मेरे की पांस तारीको टीनाव सुदेश पर देखे निवेश दे अगले करकम के साथ आप अपने सवाल भी पूछ सकते हैं को कि अगला करकम है कॉलर शोग कर दो दो आप कर दो आप कर दो कर दो झाल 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 सुस्ट शुरुआ झाल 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 तो झाल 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 आल झाल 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 आल आल झाल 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 आल झाल आल आल झाल आल आल झाल आल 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 झाल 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 आल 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 झाल झाल आल झाल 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 आल झाल झाल आल झाल झाल आल झाल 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 आल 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 आम आल झाल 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 ईक जंता के बाद अब तक हम अच्छे बाते की हैं एक चिंता की बाद जो निकल के आ रही है दोजार पर चौविस के लिए भारत के लिए घवर्णाने की बात नहीं यह है तुनिया भर के लिए खासतर पर अमेरिका और यूरोब के लिए जहां मंदी की अशनका तोई जटाई जारी है माला जा रहा है कि वहां पर मंदी आ सकती खासतर पर भागती कंपोने पर भी कुछ हद तक उसका असर देखने को नहीं सकता है बिलकुल एक इंपोर्टेंट रिगर है क्योंकि ग्लोबल के जो कॉमेंटेटर्स हैं मार्केट कॉमेंटेटर्स उनका भी यही मानना है कि अभी तक जो हुआ है यह एक्सपेक्टेट था तोड़ी इंपक्ट होगी बट यह ग्लोबल कोमेंटेटर्स की मानने की है कि होगा वहां पर पी तोड़ा थोड़ा थोड़ा देखने को मिलेगा पर दूसरा जो एक इंपोर्टेंट है और चेंज आरहा है काफी चेंज आरहा है वह तो AI का है लग रहा है हमारे जॉब भी अश्चेंज के इंपक्टेंट है कि एक बड़ा चेंज जो आया हुआ है यह पर दुनिया में काफी फोकस हो रहा है तो यह एक बात करे तो AI में काफी एक्सेशन है कि फोडर ए में भी इंवेस्मेंट्स दिखेगी इंडिया में भी काफी सारी नई स्टाट अई जो भी फो एक लिए और पॉलिसी आरी है के लिए चेंज आरे है क्योंकि यह इंपोर्टन हो जाता है क्योंकि अगर टेक्नोलोजी आते तो उसके साथ रिस भी आते है तो पॉलिसी चेंज जाए जाता रूर रेगूरेशन बनेगे तो AI का सही यूज हो जाए AI में काफी सारी इंवेश्मेंट भी बढ़ रहे है अभी और ये एक इंपोर्टन इम्पाक्ट और triggur होगा नेक्स साल के लिए काफी सारी कमपणी जो AI की तरफ focus कर रहे है वो एक important trigger होगा कहाँ पर वहां की उनकी बढ़ाती होगी तो यह important factor है कि AI का trigger कैसे बढ़ रहा है कैसे change हो रहा है policies कैसे आ रहे है और कौनसी companies वहां पर invest कर रहे है क्योंकि वहां पर benefit तो surely में मिलने वाला है काम easy हो जाता है तो यह important कि एक गरेशlaughरा है जिसका अगे साल हुआ सकते हैं पूरे साल असर देखनों कहीं हर चार तीर महीने के बार नतीजी आता है ते में जोटेज़ेशं कि एक लुदा रीच नंबस भाइने से नंबस खड़ाइं तो महारेन से नहीं पर वो है कि एक्किट है कि वह भी तक नहीं दिखी देखी देखी तो जो जो रूरल की अभी तक नहीं दिखी तो वहां पर भी जो कंजम्शन की अभी तक वॉल्यूम ग्रोथ इतनी अच्छी नहीं आ रहे थी वह भी एक्सपेक्टेटेकि नेक्स्ट साल में वह भी पॉजिटिव तरफ मुवी होगी वह थे मार्चन इंप्रूमेंटे सब्सक्राइब करोश टो कॉम्षो कीशचक प्ल nhữngidad went to play rien और एंवारश जो ऐसी acak्सपेक्टेटीश त्रॉत्वक्ना चलत सपेश्टि कि माना तो यह भी जा रहा है कि आयुष्मान भारत जैसी योजनाव में या किसान समिर्धी जैसी योजनाव में भी सरकार अपना खर्च भरा सकती है तो कहीं लिए ग्रामिन भारत पे खर्च बढ़ेगा उसका भी असर पूरी तरह से होगा क्योंकि वहां पे स्पेंडिंग पा जैसे भी फोकस होगा और वहां पर काफी FMCG स्पेसिफिकली कंपनी की बात करें तो उनका पॉर्शन भी काफी जादा 30-40 परसंट अप्रोक्सिमेटली देके तो जादा कंपनी उसका रूरल ग्रोट से ही आता है रूरल एरियास में उनका फोकस होता है अला पर प्लाइ स्क जादा करें तो बहुत अशरली एक बड़ा ट्रिगर है वहां पर बात करें तो क्योंकि अल्री हमने देखा हुआ है कि जैसे पी एलाइ स्कीम आई हुई थी यह एमस कंपनी के लिए एसी सके लिए वहां पर कितुनी सारी कंपनी जै ओल्री बेनिफिट देखा है आई टी हा कि वज़े से जो मैनुफेक्ट्रिंग इंप्रूब हो रहा है पैलाइ स्कीम की वज़े से अपना वह काफी बेनेफिट है वह काफी पॉजिटिव डिगर बन जाता है और पियालाइ स्कीम अग्री केमिकल सेक्टर में भी एक्सपेड़ है शिपिंग कंटेन सेक्वन में भी मौनसून की चाल कहने कहते हैं भागती अर्थवर्ष्टा बारतिय बाजार की दशा और दिसाताय करता है और इसलिए कहते हैं कि बारतिय की खेती जो है मौनसून का जुआ है यहां तक कहते हैं माना जाए है कि इस साल अल्लीनों का जो असर था वो देखनों के मिला यह अगले साल फरवरी तक देखनों के मिला बिल्कुल मॉन्सूर जैसे आपने बता है काफी काफी important trigger होता है consumption के लिए और यह एक factor जो हम watch out करेंगे काफी important होता है पर दूसरा जो एक trigger हम ध्यान रखेंगे वह डाइवेस्मेंट करेंगे वह डाइवेस्मेंट क्योंकि हर साल डाइवेस्मेंट नमबर आता है हम लोग वे गवर्मेंट देख रहें कि मेभी वह डाइवेस्मेंट के लिए यह तोड़ा कम ही सेक करेंगे क्योंकि जो achievable target हो जाए हो ही होता है हर टाइम higher target होता है नहीं अची होता है फिर हम लोग देख लेते कि impact हो जाता है market पे तो यह टाइम का target और specially divestment expected है IDBI Bank में Shipping Corporation of India में और NMDC Steel इन सब की बात भी चल रहे है तो यह divestment के जो numbers होते है वो काफी important हो इन specific companies के लिए तो obviously trigger बन जाते है पर overall market के लिए भी sentiment दिखता है Government because यह बात करती तो उनके लिए भी important trigger बन जाता है 2024 में यह तीन company है तो specifically जो अल्रड़ी बात चल रहे है इनकी और divestment की बात की इनकी के विलिए सगला बात कर दो झाल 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 कच्छे थेल में फिर बड़ी तेजी ब्रेंट क्रूड 78 डॉलर के पार MCX पर भाव 6,075 रुपए के करीब लाज साजर को लेकर फिर से चिंता बढ़ने से सपोर्ट सोने में आज हलकी तेजी के साथ हो रहा है कारोवार MCX पर 63,400 रुपए के उपर भाव कॉमेक्स पर सोना 2,070 डॉलर के करीब चांदी में आज विक रही अच्छी तेजी MCX पर 300 रुपए से ज़्यादा की मजबूती के साथ 24,700 रुपए के उपर भाव कॉमेक्स परचांदी 24 डॉलर के उपर जिंग में आज नर्मी 232 रुपए के नीचे भाव कॉपर 733 रुपए तो अलमूनियम हलकी कमजोरी के साथ 212 रुपए के नीचे लेड 182 रुपए के करीब जीरे में भारी विक्बाली जीरा करीब 4% गिर कर जनवरी का बाइदा 28,200 तो मार्च का बाइदा 27,000 रुपए के नीचे हल्दी पर भी दबाब 14,000 रुपए के नीचे भाव धनिया 7,050 रुपए के करीब गवार में आजबी विक्बाली गवारकम का बाइदा 10,500 रुपए तक लोड़का गवार सीड का बाइदा 5,400 रुपए के करीब नमस्कार स्वागत है आपका मुनाफ़े की मंडी में जहाँ आपको कमडिटी मार्कर की तमाम बड़ी खबरे और बेसरी ट्रीनिंग कोल्स भी हम देने की कुशिश करते हैं आज हमारे साथ 6 मेहमान होंगे अगले आदे घंटे तक अजे केडिया है केडिया कमडिटी से देव्या गगलानी है हमारे साथ एक्से सिक्योर्टी से जिगर तिर्वेदी है रिलांस सिक्योर्टी से साथी हमारे साथ जॉक्टर आमनंद कुमार गुप्ता होंगे जोलर है ह ये गिरावट बढ़ती जा रही है इस पर हम उनकी राय लेंगे लेकिन सबसे पहले आज बड़ी खबर है कच्छे तेल को लेकर जहां पर तीजी दिख रही है ब्रेंट क्रूड का भाव 78 और MCX पर भी अब धेरे धेरे भाव 61 रुपए की तरफ बढ़ रहा है जिस तरह से लाल सागर को लेकर वापस से चिंता बढ़ी है और हूती भी द्रहियों के खिलाब जो सन अवियान यूएस की तरफ से चलाए गए और अमेरिकी नौसेना ने हू को यहाँ पर नश्ट किया और वहाँ पर दस आतंकियों के मारे जाने की भी ख़बर है इस वजह से यहाँ पर जो चिंता है जो जिए पॉलिटल कंसर्न है वो कापी बढ़े हैं उससे क्रूड किंतों को तेजी दिख रही है केडिया जी आब बताईए क्या करना चाहिए ऐस करना आता हुआ दिखाई देता ही है और हम जानते हैं कि 2030 के अंदर हमने जब से इजराइल और हमास के पीछ में यूद आते में देखा 94 डॉलर से हम टजबी किये थे बट वहाँ से सस्टेंग नहीं कर पाया था टाइमिंग हमने लगता कि जो यहुदिस को लेकर यह और एस अगर कॉल की बात करें तो 184 रुपीस का भाव है तो यहां पर मुझे लगता है कि एक कॉल लेके चलिए 182 पे 120 का स्टॉपर रखिए हाय साइट में मुझे लगता है कि प्राइजिस के अंदर कम से कम 200 रुपे की अगर तेजी आती है तो लगबग यहां पर आपका कॉल की बेल्यू भी 300 तक हो जाएगा तो 182 के लिजिए तीन्सो के टागे के लिए ऑप्शन के अदर और और मुझे लगता है कि यह अपता कच्छा तेजी तेजी में रहेगा जहां पर ब्रेंट भी एक अच्छी खासी तेजी कंटीडिव दिखाता होगा दिखाईते हैं तो कुल जग रहा है 6100 का जो कॉल ऑप्शन है थोड़े छोटे से स्टाप्रास के साथ भी खेला जा सकता है वन के गो लॉंग इन 6100 कॉल ऑप्शन अराउं करेंट लेवल ऑफ 180 182 155 का यहां पर स्टाप्रास लेके 230 250 के टागेट के लिए यहां पर लॉंग किया जा सकता है आपकी स क्या है आप सहमत है दोनों एक्सपोर्ट से कॉल खरीदारी की सला दे रहा है आप भी सिमलर व्यू रखते हैं अब बॉनिक विश्मों जी मेरा व्यू की सिमलर रहेगा जैसे कि एरान ने जो वार्चिप मूव किया लाल सागर में दूसे जो यूएस और एरान के बीच में जो ताना वह और भी बढ़ सकते हैं आगे जागे तो जो भी टिप्स अगर आता है कच्छी दिलकर से तो मैं बाई करें चलना चाहिए च्या जो कॉल ऑप्चन है वो 210 के आज पास बाई करके चले स्टॉप लोसम 190 का रखे और टार्गेट उपर में 250 का मिंटेन करें क्रूड को लेकर नैचरल गैस में केडिया जी बताइए क्या करें आज चार परसंट की तीजी यहां पर दिख रही है क्योंकि अभी भी माना जा रहा है कि वेधर के मुकाबले जो डिमांड यह काफी कम नहीं की उम्रीद है यहां पर मुझे लगता है कि अगर डोमिश्टिक मार्केट की अगर बात तो मुझे लगता है करीबन 12 के स्टॉपलों से हाई साथ मुझे लगता है कि 25 तक के टारगेट हम नैचल गैस में ऑप्शन में देख पाएंगे फ्यूचर्स में भी अगर जो करना चाहते हैं करेंट मार्केट से लेकी चली 216 के स्टॉपलों से 232 का इमीडियेट टारगेट लगता है 229 का इमीडियेट टारगेट है 216 के स्टॉपलों के साथ नैचल गैस खरीदे या फिर 220 के स्ट्राइक की कॉल भी आप एंजी में खरीद सकते हैं आप सिमलर व्यू आप भी रखते हैं देबया आपको भी लग रहा है 220 के स्ट्राइक की कॉल ओप्शन आर खरीदी चाहिए नैचल गैस में जी मेरा भी व्यू बाइंग में रहेगा जैसे कि मैंने डिस्कर्श किया कि जो टेंचन चल रहा है लाज सागर में यूएस और इरान के वीच में तो नैचल गैस प्रजिस को भी सपोर्ट दे सकता है तो जो भी कर्रेक्शन आते है नैचल गैस में लोग अलब में तो भाई करके चले 220 का जो कॉल ओप्शन है वो 13 के असपर भाई कर सकते है आप बताईए जीगर आपकी सला क्या है कच्छे तेल में क्या करना चाहिए नैचल गैस में जी जी नैचल गैस में मुझे लग रहा है यहां पर लॉंग इनिशिट करना ही एडवाईजेबल है सी 260-270 के आसपास दोस्तो दिन की सिंपल मुविंग एवरेज आ रही है सो मुझे लग रहा है वहां तक तो मार्केट में एक रैली आंडी ही चाहिए अक्टबर, निम्बर, डिसेंबर देखें 320 वाला भाव आज 200 के नीचे भी चल गया था 220 के आसपास है फ्यूचर्स में खिलना है 221 के आसपास लॉंग कीजिए जैन्यारी कांट्राक्ट, नैचल गैस 217 का स्टापलोस और 230, 239 का टागेट आप्शिंस में रखिलना है 225 के आज जो कॉल आप्शन है 23 जन्वरी का वान केन गो लॉंग इंडेट अरॉंड करेंट लेवल सो थर्टी 10 का स्टापलोस लेके 19 के लिए वहाँ भी लॉंग किया जा सकता है तो ये विव नैच्छल गैस पे जिगर को भी लग रहा है 225 के स्ट्राइक की कॉल आप्शन खरीदनी चाहिए और 13 के लेबल पे 19 रुपए का टारगेट प्रीमियम का टारगेट ये जिगर रख रहे है चलिए अब गोल्ड सिल्वर की बात कर लेते गोल्ड सिल्वर में आज दोनों ही काउंटर में अच्छी तेजी दिख रही है 75,000 के करीब अब चांदी पहुंसती जा रही है अब सुरुवाती तेजी बढ़ी है और गोल्ड 63,500 के उपर आप आचुका है अच्छी तेजी दिख रही है लेकिन अगर हम डॉलर इंडेक्स की चार्ज देखे एक दो दिनों में वहां से भी बाउंस आ रहा है तो उसकी वज़र से थोड़ा बहुत प्रेशर रहना है हाला कि मुझे लग रहा है 2107 के उपर जब तर कॉमेक्स गोल है वन केन गो लॉंग गोल की अगर हम बात कर रहे है फेबरारी कॉंट्राक वन कें गो लॉंग अरॉंग अरॉंग 63,400 63,300 स्टाफ लॉस लेके चले 63,600 के टागट के लिए सिल्वर की बात करें तो चाइना कास डेटा भी अच्छा आया है तो आप आप सपोर्ट भी है बेस मिडल्स की और से एंड मुझे लग रहा है मार्च वाइदा सिल्वर अगर 74,600 पे मिलता है लॉंग किया जा सकता है 74,400 के स्टाफ लॉस के साथ 75,000 के टागट के लिए दोनों काउंटर गोल्ड और सिल्वर ये ट्रेंड कंटिनू हो सकता है और शॉर्ट टर्ड में यहाँ पे खरीदारी की सला ट्रेडिंग के लिए गोल्ड और सिल्वर दोनों खरीदने की सला जीगर की तरह से आरे देबिया आप क्या सला दे रहे है गोल्ड सिल्वर में क्या करे मेरा भी रन नीती बाइंग के तरफ ही रहेगा जैसे की जीगर टेंचन चल रहा है तो गोल और सिल्वर को लोगर लगर सपोर्ट मिल सकता है और साथी जाथ यह वीक में काफी इंपॉर्ट डेटा रिलीज है आएसे मैंने इफेक्शिंग का डेटा है नॉट का पेरोगर डेटा है चांदी की जो शुर्वात है यह साल की अच्छी रही है जो फेक्टर्स है जियोबर्ट फेक्टर्स हो बोल के साथ है चांदी को भी एक सपोर्ट दे सकता है लोगर लायल पे सिल्वर भी हम बाइ करके चल सकते है 74,300 करीब स्टॉप लोस हम 73,900 रहे चांदी को लेकर 75,000 के टार्गेट के लिए आप खरीज सकते हैं और गोल्ड भी खरीदने की सला अक्सिस सिक्योर्टीज की भी दोनों ही काउंटर में खरीदारी की सलारी 63,500 गोल्ड का और सिल्वर का टार्गेट है 75,000 केरिया जी अब आप बताइए अहम डेटा भी है जो दिसंबर बैठक के मिनर्स भी आने वाले हैं फेड के और साथी दो अहम डेटा जो इस हबते आने वाले हैं उसमें जॉब ओपनिंग्स के डेटा और नॉन फार्म पेरोल के आखड़े भी आने वाले हैं किस तरह की चाल रहेगी और इंट्राड़े के लिए किस तरह से ट्रेडिंग रहनी थी बनानी चाहिए गोल्ड सिल्वर में आज काफी चाल रहा है सोने चाहिए दोलों के लिए खास करके गोल्ड के लिए जिजन से हम देख रहे हैं कि जियो पॉल्टिक अटेंचर सेंटर बैंक बाइंग इंट्रस रेट अब तक बढ़ रही थी बड़ अब हमें क्लेर्टी यह के इंट्रस रेट कटेगी लेकिन यह अब काफी चैलेंजिंग होने वाला है विगार FNC के मीटिंग के मिनेर्स आने है ADP non-farm का अगर डेटा देखे तो पिसली वहाँ 103 के करीब था और साथ में non-farm employment change यहाँ पर हम एक बड़ी गिरावट देख रहे हैं 99 के मुकाबले 168 दिखाई दे रहा है जो कहीं ना कहीं डॉनर के लिए खराब है बड़ मुझे लगता है कि अल्रेडी हमें पिसले दो मीटिंग के जो अपडेट आते में देखे उसमें यह चीज़ क्लियर हो चुका है कि मार्च आनवर्स हम 150 पिप्स के रेट कर देखेंग बढ़ यह अब तक जो डेटा पॉइंट है यह जनवरी की पूरी रणनीती डिसाइड करेंगे क्योंकि मेरे साब से इंटर्स रेट कट होगा यह अब सबको पता है और कितना होगा यह भी पता है तो मुझे लगता है खाली यह डेटा की मज़े से जो सपोर्ट मिलेगा वो एक दो दिन मिल जाएगा बट एक करेक्शन जन्वरी मंत में शाप करेक्शन जन्वरी मंत में डियू है गोर्ड के अंदर उसके लिए कौशर रहेगे बिल्कुल इंडर डे के लिया से मुझे लगता है कि 63, 350, 400 के करीब लिया जा सकता है हायर साइड पे लिमिटेड अपसा है हमारे तीनों एक्सपोर्ट के कहीं कोई confusion नहीं आपको एक लाइन पर आज ज्यादा तर यहां पर खड़िदारी की ही सलाह दी जा रही है चलिए अब हाजी डिमांड की बात कर लेते गोल्ड और सिलवर की हमारे साथ डॉक्टर आनंद गुप्ता भी है हरी पिडिया जोल क्रिस्मस का भी सेल बढ़िया रहा है और अभी जो आने वाला वेरिंग सीजन है उसके लिए भी लोगों का बुकिंग बहुत अच्छा चल रहा है और रेट को लेके जो एक था की और 75 से उपर चला जाएगा गोल्ड का रेट उसमें कमी राने के कारण से एक लोग को अठाजार की उमीद आप कहे रहे थे पिछली बार बात उरी थी मेरा कहना कि यह जब रिकॉर्ड के आसपास ही है रिकॉर्ड से देखे तो 500-700 रुपे नीचे ही सुने का बाव क्या लग रहा इन भाव की वज़ए से क्या डिमांड पर कुछ असर हुआ है गोल्ड के चांदी उस तरह की तेजी नहीं दिखी जितनी गोल्ड में है गोल्ड में जैसा भी केडिया जी क्या भी रहते पिछले साल घरेलू बाजार में 15% के आसपास की तेजी दिखी चांदी उस मुकाबले में धीमीर अफ्तार थी तो क्या चांदी की खरिदारी अच्छी हो रही चांदी का अभी खरिदारी बहुत अच्छा हो रहा है चांदी में जो इटेंसिल से और जो अभी अभी नया ट्रेंड चलू हुआ है बिजनेस में इंपोर्टेट जोलरी का बहुत बड़ा मार्केट अभी बनते जा रहा है लोग जो पहले जो प्लैटनम जोलरी बनाने वा अपने दुकान में 500 एक स्वाइट जगह में इंपोर्टेट जोलरी को खुप बनिया तरीके से सजा रहा है और सबका दुकानदारी इंपोर्टेट जोलरी के कारण से चांदी में बढ़ा है और चांदी का रेट एक दम मतलब सही दिजा में चल ला है शुक्रिया अना जी आपने वक्त निकाला दो चीजे आप से बात करके पता लगी कि जो कंसॉलिडेशन का जो दौर आया बीच में उससे डिमांद बढ़ी और दूसरा जो नया च्रेंड है एक तो इंपोर्टेट जोलरी का और दूसरा चांदी का दारक आपी तीजी से करेंगे सर्थ करेंगे झाल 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 याल झाल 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 आल झाल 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 आल झाल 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 आल झाल आल झाल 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 आल झाल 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 आल झाल आल आल झाल आल आल झाल आल झाल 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 आल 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 झाल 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 आल आल झाल आल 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 अगर आप देखेंगे तो दोन्यों में से सबसे ज्यादा प्रॉफिटेबली वर्टिकल हमारा ऑप्टिक्स और ऑप्टॉनिक सुस्टंस है जो पूरा का पूरा प्रॉफिटेबिलिटी को कॉंट्रिबूट करता है लार्जी जो हमारा डिफेंज इंजिनेरिंग है उसमें श आते दिनों में जैसी ही रेविन्यू बढ़ते जाएगा यह प्रॉफिटेबिलिटी और ज्यादा मजबूत होती जाएगी हमारे बिजनेस में हम लोग आज कॉंपोनेंट से लेके सबसेस्टम और सबसेस्टम से लेके सिस्टम लेवल तक माइग्रेट कर चुके हैं जिसके चलते कंपनी में आप देखोगे कि एक प्रॉडट्स सेंट्रिक कल्चर बनता हुआ नजर आ रहा हैं और वो प्रॉडट्स सेंट्रिक जो है विल गिवन्यू स्केलिबिलिटी और दे सेम ताम विल आल्सों गिवन्यूर और प्रॉफिट्स बिकॉस्ट आप से कॉशन नोटल प्रॉडट्ट लिस्ट में से जिस जिस भी डिफेंस में आप ट्रेड करते हैं आप स्पेस में हैं रॉकेट में हैं निवल में हैं लैंड में इलेक्ट्रोनिक्स में इसमें सिर्फ तीन चीजे मेरे को ऐसी बता सकते हैं जहां पर आपकी यूएस पी है जहां पर नहीं है ना केवल डुमेस्टिक बलकि वर्ल डेवल पर भी नहीं हो देको सिर्फ तीन चीजे ऐसी बता सकते हैं आप दो या तीन चीजे प्रड़क्ट भी बता सकते तो प्रड़क्ट चेभी मैं सबज़ जाओंगा अच्छा ये पर्टिकुलर प्रड़क्ट है अगर ये पूरा वर्टिकल लेकता हूं तो उसके अंदर अप्टिकल कॉंपोनेंट्स जो हैं ये अपने देश में बहुत कम लोग बनाते हैं और दुनिया के स्थर पे भी बहुत कम लोग बनाते हैं जो पॉलिटी हम लोग दे पा रहे हैं मैं आपको एक एंग्जेंपल देना चाहता हूं कुछ हम लोगने स्पेस में कुछ प्रड़क्ट चोड़े हैं जो वर्ल्ड में ऐसे प्रड़क्ट बन ही नहीं आशता हूं वर्ल्ड की बाद कर रहा हूं, तो optical components, एक segment अगर मैं पकरता हूं, तो यह optical components हुआ, जहां पर defense and space, आप अगर देखोगे, देश में, अगर space में optics अगर कोई manufacture करता है, तो वो either ISRO themselves करता है, या फिर पारस करता है, अपने देश में, तो यह level पर हम लोग quality लेकर गए हैं, and thanks to hand holding by ISRO, कि हम लोग उन्हों को उन्होंने develop किया है as their partner, तो हम लोग लास्ट जो भी सालों का journey है, आज हम लोग ऐसे products बना पा रहे हैं, उनके नेतिर्टर के अंदर, कि देश में छोड़ो, अब पूरे जग में ऐसे products बने नहीं, तो optical components एक ऐसा एक business है, जो हम लोग exclusive है, उसका forward integration अगर आप देखते हैं, तो optical systems जो है, आज पारस, submarine, optronic परिस्टों बना रहे हैं, मैं जिदना तक मुझे मालूम है, अपने पूरे subcontinent में, ये product, ये technology किसी के बास नहीं है, हलाकि सब लोग submarine बनाते हैं, लेकिन submarine की आखें, जिसक तो वो है optronic peristope, and optical peristope, ये दोनों जो products हैं, वो आज पारस defense बना रहा है, और इसके चलते वो ना ही अपने देश को supply करने की ख्रमकार रखता है, लेकिन उसको export भी शायद किया जा सकता है, जिसके चलते ये वापस एक ऐसा product है, जो पूरे के पूरे subcontinent में, अपने देश क सिर्फ पारस defense बना रहा है, ये another exclusive, space में अगर आप देखोगे, तो hyper spectral imaging, ये एक बहुत advanced level of imaging माना जाता है, जिसके चलते बहुत सारे imaging में, and बहुत सारा data के उपर काम कर सकते हैं, वो hyper spectral imaging के लिए, पारस defense ने बेबी स्टेप जेना चालू किया था बहुत साल पहले, and आज के तारिख में, पारस defense aims to become a complete hyper spectral imaging system manufacturer, अगर आपको मैं से बहुत है, तो तीन optical products हो गए, उसके चलते electromagnetic pulse एक ऐसी चीज़ है, जो माना जाता है कि आगे चलते सबसे बड़ी threat, या आज भी सबसे बड़ी threat है, electromagnetic pulse, ये एक weapon की तरह use हो सकता है, and electromagnetic pulse के इलिए, defense, जो होता है, electromagnetic pulse protection solutions, ये जो देने होते हैं, वो पारस defense is the only Indian company in the whole world to offer an electromagnetic pulse protection solutions. So, ऐसे मैं आपको और ज़्यादा बोल सकता हूँ, लेकिन अभी फिलाल में इतना restrict करता हूँ, बताने के लिए कि ये सब हम लोग कर पारे है. ठीक है मैं जी, आप सकी बास सुनके ना मैं सही बता हूँ, मैं को बहुत ही बड़ी अलगी, आपने जो एक line बताई ना के submarine की आखे हम बनाते है, देखे यहीं चीज पता लगती है, आप नहीं तो एक ना, एक युनिवर्सल टोठोचाए, पारस्ट क्या है, defense की company, अज़ defense में क्या बनाती है, तो पता कर लो, वो सब्मरीन की आखे बनाती है, आज की rate में सब्मरीन सबसे important है, critically है defense के लिए, और सब्मरीन बनाये जाएंगे, इसका तो बहुत बड़ा scope है, और उस submarine के अंदर, पंडुबियों के अंदर, जो optical वाली चीज़े लग रहे हैं, वो पा पूछा कि आशी कौन सी तीन-चार चीज़ें, जो सरफ आप ही बना रहे हैं, और आपने बहुत अच्छे से बताया, अमिजी जब इतने सारी बाते होई हैं, आपने exports की बाते भी कहीं, मैं का आपसे दो point और पता करने हैं, अभी आप exports पे कितना खड़े हैं, और कितना आप देखिए, आप इंडिया में manufacturer हैं, defense and space technologies की products का, and इंडिया is one of the biggest markets for these technologies, so आपको export की भूख, अगर मैं बोलना चाहूंगा, तो ओ आज है नहीं, सबसे बड़ा market में, आप सबसे अच्छे position पे हो, तो वो market को exploit करना एक ज़्यादा business sense बनता है, rather than trying to achieve export only for the sake of it, and जहां पे आपको शायद एक cheap manufacturer करके western world आपको देखे, उससे अच्छा आप अपने देश में एक अच्छा product, world class product develop करके manufacture करें, तो ना आपको अच्छा business मिलेगा, लेकिन profitability भी कमा, आप रेटेन कर सकते हो, and in turn अपने economy को भी boost कर सकते हो. Dan Sir, Sir मिरे पास थोड़ी से समय की कमी है, नि तो मैं और आप बैड़ जायना, तो कम से कम आपकी company के लिए मिरे पास 3 घंटे के सवाल है, और आपके पास 6 घंटे का material है, बताने के लिए, लेकिन हम क्या करें थोड़ा समय से बंधे हुए है, तो मैं थोड़ा आप से आज केडिया है, एक बार वह आपकी company को भी notice कर लेते हैं, जरा हम से लेते हैं, अच्छा एक चीज में आपको बता दो महाजन जी, जब जब आप बोल रहे थे ना, तो आपके शेयर के प्राइसिंग के अंदर अच्छा वाल्यूम भी आया है, और थोड़ा प्राइस एक्शन भ आप सभी को, पारस डिफेंस एक काफी अच्छी company है, IPO भी बहुत अच्छा था, हमें लगता है इन प्राइस पर जो कि 760 का प्राइस है, इस पर अगर देखा जाए तो company काफी valuation basis पर expensive है, इसका full year EPS बहुत अच्छे से भी देखे, तो 10 रुपे का ही आता है, तो इसका एक P P multiple जो कहते हैं, price to earning multiple वो 75 times या 76 times हो जाता है, जो कि बहुत expensive है, already market life higher पर है, और 75 times P multiple का company में हम रहा पैसा डालेंगे, तो नहीं, हम चाहते हैं कि इसका EPS बढ़ कर अगर 15 रुपे तक होगा, तो ये stock एक better buy होगा, या अगर price correction होता है, 707 से 630 तक, तो एक better buy होगा, पट इन price पर ये काफी expensive है, valuation wise बहुत महँगा है, और एक price correction के बाद ये एक better entry level बनेगा, जब तक ये avoid रहेगा, और wait and watch policy रहेगी, 630, 630 का better level रहेगा, पी और लियो वैलुशन बेसिस, ठीक है, done, तो सिरफ valuation का मामला है, कई बार क्या होता है, जिसे हम शुरुआत में बोलते हैं, अमीजी आप भी गौर्स सो सुनिएगा, market में होता है कहना, भाव और भावना है दो अलग अलग चीज़े होती है, तो भाव के हिसाब से थोड़ा सा नीचे आके हमको आपकी company ज आपका भी आपने बिल्कुल सही बात बताई है, कि कई बार भाव के हिसाब से हमको नीचे आके प्लस करना होता है, लेकिन बाइंग और डिप्स की category है, पारस defense पे जरूर ध्यान रखा जाए, बहुत शुक्रिया हमी जी, thank you very much, आज आपने समय दिया, अच्छा लगा आप दोनों से बाचित करके, बहुत बहुत शुक्रिया, thank you very much. तलाशने पर ही रहेगा, इसके लावा ग्राकों को बैतर सुविदा देने और नई सोच के साथ आगे बढ़ने पर भी बैंक का जोर रहेगा, ये कंपनी की MD&CO, फेडरल बैंक के शाम श्री निवासम का ब्यान था, हम चलते अलते ये ब्यान आपको सुना रहे थे, खेरम थ इसके सभी लोगों को अनुशाशित तरीके से अपने परस्नल फानेस पोर्टफोलियो को बैतर रूप से बनाने में मदद करेगा, इटना सुदेश और सुन्दर मुचल फंड्स मिलकर लेकर आ रहे निवेश दे, हर मेने की पांस तारीकों इटना सुदेश पर देखे तो फिलाल इस का रिकम से इतना ही उम्मीद करते हैं कि आगे भी आप कॉर्पेट कनेक्शन को अच्छे से देखे समझें और हम उम्मीद जो कर रहे हैं कि हमारी मेहनत और आपका व्यूवर्शिप यानि कि आपकी लगन आप इसको व्यू करें तो तो तोनों दोजार उसमें बहुत बढ़िया चीजे निकल के आएंगी सामने फिलाल इस का रिकम से नहीं नमस्कार जो पिलाल इसके दोड़िया नहीं प्रव।रो नहीं ख़्यूवर्णिय। गोपावद झाल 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 प्र उल झाल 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 कल बात कर लेंगे जरूरी नहीं आज ही करना होगा इसको दिखा सकते हैं यह ऐसी विला यह आठ परसंट उपर मैं बीटी एस्टी नहीं करोंगा सर कल इस शेर को नोटिस करें क्या कल देखें तीन करोड़ शेर हुए आज इसमें ट्रेड 55 रुपीज के उपर रहे कल तो बिल्कुल इसको फोकस में रखें और हमां लगता है 75 के उपर रहेगा तो अच्छा मोमेंटम कंटीनु होगा कल ठीक है तो कल 75 का लेवल इबाद चेक कर लेंगे आज बीटी एस्टी मत करके जाओ हना कल की कल देखेंगे 75 के उपर अगर मिलता तो राजीज जी ने अल्री दिया हुआ है इस पर सिगनल हमको तो कल इबाद फिर से पता कर लेंगे कई बार होता है कि बाजार भी बहुत राडिंग फेक्टर बन जाता है कि वो ब्रेक आउट देगा के नहीं क्लोजिंग के तरफ हम बढ़ रहे हैं एक हजार शेरों के आज एडवांसी हैं आज 81 पॉइंट का नुकसान है निफ्टी पर निफ्टी ने अपने लेवल्स को बहुत अच्छे से बचाया उसमें रिल बैंक निफ्टी के लेवल्स पर थोड़ा से कमजूर है यह बैंक निफ्टी के लेवल्स पर हमने 47-800 को ब्रेक किया हमने आपको सुम भी यह बताया था कि बैंक निफ्टी ही रियर डिसाइडर होगा कि आप चलने जा रहे हैं कि यह जादा डिकल कंदीशन में रहता है बिक हो फिर भी हम जड़ा closing के तरफ बढ़ते हुए यह आपको दिखाई रहे है कि कौन को से shares आज चले है स्क्रीन पर आप देखी पारे हैं सभी shares को और इसके लाबा जो market के अंदर कुछ और shares भी है जैसे वोल्ट आज मैंने लिख रखता कौपी पे और एकल फानाइस जिसके बारे में जिकर हुआ यह सारे shares हम कल फिर से चेक करेंगे छोटे shares के कड़ी किरी में आज स्पार्क का दिन काफी अच्छा था लेवन ट्री काफी अच्छे बास earning के लिए अरुच्छत आपका ही बोत शुकरिए थैंक यू वर मंच आपने आच टाइम निकाल ते बात्चित किये आप सबी का बहुत शुक्र है मेरे को और अभी शेक का आप इजारत दे सकते हैं अगरा कारे करम होगा कल का बाजार या कल की तैयार ही प्रोंटर अभी वादा प्रशाद के मेरे। आपर वादा खम इजार वादा कारे करे लृट शुक्र है आज आई टी शोरों में दिखी कमजोरी का फोर्ज विप्रो इंफेसिस में आज 3% तक की गिरावत थी एल्टी आ माइंट्री और टेक महिंद्रा में भी अज दबाव था नए शिखर पर निफ्टी फार्मा इंडेक्स निमुरा के लक्ष बढ़ाने से लूपिना 7% बढ़ा अरविंदो फार्मा डिविस और ग्लेन मार्क में 2-3% तक की टीजी कमजोर बिखरी आंकरों से आईशोर मोटर्स में लगा था दूसरे दिन लगा रिवर्स गेर शेर 3% तूटा एम एंडेम हीरो मोटर कॉप बजाच और टीवेस मोटर्स भी कमजोर थे तीसरी तिमाही के बिजर्स अपडेट से अल्टरटेक पर दिखाज दबाव शेर 5% तूट गया तिमाही में कमपनी के बिक्री 5% बढ़ने की बात कही गई थी आटो एंसलरीस कमपनी से के शेर में आज भी तीजी चारी है करीट 6% के उचाल के साथ सुब्रोज रिकॉर्ड उचाई पर बंदुआ तीन दिन में 20% से ज़्यादा जोड़ा जेबीम मोटिला लोसवाल की बुलिश रिपोर्ट से 11 ट्री में करीट 9% का उचाल आया ब्रोकरेश ने खरिदारी के राय को कायम रखा लक्षे 135 से बढ़ा कर 150 किया तो आज का मारकेट हल की से प्रोफिट बुकिंग के नाम पे रहा आप इसो कुछ भी बोल सकते हैं कुछ लोग इसको कहते हैं कि मारकेट डाजेस्ट कर रहा कुछ लोग कहते हैं इसको प्रोफिट बुकिंग कुछ लोग कहते हैं unwinding कुछ लोग कुछ करेंगे लेकिन एक चीश्त है है अगर आप दो तीन लेवल से चरंबर तरीके से market को देखते हैं तो जो bullish trend है वो अभी भी बरकरार है क्या market के अंदर risk reward ठीक था उसका जवाब था ना तो market अपने risk reward ठीक करेगा तीसरा point है कि market के अंदर profit booking आनी चाही थी क्या heavy हो गया था हाँ उसका जवाब भी है हाँ तो क्या इससे light हो रहा है अभी पता नहीं आज के nifty का जो support टूटा है 47800 का उसके नीचे close मिला है लेकिन nifty ने नहीं किया bank nifty ने करा तो इस दोनों का divergence भी हो गया देखे हैं हम या फिर HDFC ICIC में इतनी गंभीरता है कि बजार को भी उबर ओवरने नी देंगे फिर क्या हम को ये देखना चाहिए कि FIS की holding 69% के आसपस long चल रही है इसमें कितना बजाब बजाब आएगा आज शाम को डाटा से clear हो जाएगा options के डाटा भी हमको काफियत तक clear कर देंगे तब बहुत सारे इफसर बट्स के बीच में भी market फसा हुआ कुल मिलाके मोटा मोटी ये बोला जाए कि बजार के पास resistance और support को respect करने की आज फिर से एक दूसरा दिन था कल भी यही था कल तो एक ही घंटे में market ने high और low टेस्ट किया था आज कम से कम ऐसा नहीं हुआ आज बजार में शुरुआती बढ़त को बार में market ने एक जटके में खोया और फिर deep penetrate करके ले गया support आये रोका फिर उपर लेके आया थोड़ा बहुत बैंक निफ्टी के साथ छोड़ दीजिए उसके साथ थोड़ा exceptional case है आज के मारे दो मेमान है राहुल गोश है और आस्था जैन जिनसे हम बाचित करेंगे और आपके जो भी सवाल है उनके हम सामने रखेंगे आप सवाल अपने पूछ सकते हैं आपने अगर शेयर ले रखा है तो ठीक है नहीं लिया तो ठीक है अगर आप शेयर नहीं लेने से पहले पूछते हैं तो ज़्यादा अच्छा होता है यह कुछ-कुछ वैसे ही है कि यसे आप डॉक्टर के पास जाओ अगर आपके बाद शेयर है तो फिर डॉक्टर की मजबूरी हो जाते है कि इसलिए लेने से पहले पूछेंगे ज़्यादा अच्छा है तरीका क्या है पूछने का आपके स्क्रीन पर चल रहा है यह वर्टसब का नंबर लिखा हुआ है आपने सेव कर लो वर्टसब का नंबर दूसरा ट्विटर का फेस्बुक का तरीका हमने आपके सामने लिख दिया है फोटो खैंच लो या तो इसका वीडियो बना लो दूसरा आप तो खुदी खुदी पूछो अगर कोई आदमी आपसे भी आकर पूछे न और आप उसका जवाब ना दे पाओ तो उसको यह वीडियो यह फोटो ट्रांसफर कर देना बोलना कि एटीना सवजेश से पूछ लेना महाँ पर बढ़िया मैमाना आते हैं आपको गाइड करेंगे तो आज के सिल्सले को हम शुरू करेंगे लेकिन एक काम करते हैं राहुल जी थोड़ा टेकनिकली जारा बहतरीन तरीके से माकिट को चेक करते हैं को एक व्यूपॉइंट उनसे ले लेते हैं उसके बाद फिर एक कॉलर शो यानि के सवाल जब के सिल्सले को शुरू करेंगे राहुल जी आज बैंक निफ्टी ने 48,000, 48,000 के बाद 47,800 दोनों लेवल को ब्रेक करके डेज लोपी किया बन लेकिन निफ्टी ने ने किया वजह रिलाइंस को बता जा रहा है और कुछ अब तक बजाज या एक दो शियर्स को और भी आपका व्यूपॉइंट का इंडाइसिस का मैं अगले तीन-चार दिन का व्यूपॉइंट पूता करना चाहता हूँ आपसे नमस्ते और गुराफनूंट तो आपने बिल्कुल सही खा कि व्यूपॉइंट की तरफ ही है आज जो गिरावट या प्रॉफिट बुकिंग आप कह सकते हुआ है ज्यादा सिग्निफिकेंट नहीं है दोनों निफ्टी और बैंक निफ्टी का ट्रेंट अभी भी इंटाक्ट है और अपसाइट की तरफ है ये पहला पॉइंट हो गया दूसरा पॉइंट कहां पे बाई करना चाहिए जो जाहिर सा सवाल आता है हमारे मन में तो निफ्टी के के समने अगर हम बात करे तो 21 500 पर बाइ करशादे हैं या 21 500 के पास बाई कर सकते हैं चोटासा 70 पॉइंट का स्टोक टॉपास 21 4 c रखे यह निफ्टी के case में हो गया bank nifty के case में अभी एक demand zone में आया है बट problem ये है कि जो size है उस demand zone का वो काफी बड़ा है तो demand zone जो है current market price से शुरू हो के 47,000 तक का है तो ये bounce जो है 47,700 से लेकर 47,000 तक कहीं पे विए बीच में से आ सकता है तो मेरे ख्याल से बैंक निफ्टी को लॉंग अगर करना चाहे तो 48,000 की उपर ही लॉंग करना चाहे नहीं तो wait and watch करना चाहे विद रिस्पेक्ट टू बैंक निफ्टी ठीक है तो 48,000 की उपर एक बार आ जाएगा तो फिर ठीक है यह नहीं डिमांड जोन सप्लाई जोन जो भी सर इस्तिमाल कर रहे थे लावर्ड यह एक्चली टेक्निकल एनलिस्टी का बहुत ही बढ़िया तरीका भी है और उसी जोन के अंदर आके वो अपने रिस्क रॉड को बाया सेल करते ठीक तो इसलिए जब यह बात बोले ना कि हमारे डिमांड जोन पर आ गया हमारे सेल जोन में आ गया तो इसका मतलब है हो सकता है दो दिन का डिले लग जाए तीन दिन का डिले लग जाए बट वो वहीं पर ही बाय होगा वहीं पर ही सेल होगा ठीक आगे बढ ही तरीका ही आम ने आपको बता दिया जड़ा सवाल लेक आई है सामें स्क्रीन पर और पिर आस्था जयें से شुरू करते है आज प्रहला सवाल हम जड़ा लेते हैं जड़ा लेकिया है यह सामें सवाल तो एक काम करते हैं जिरा वोड़ा फोन आइडिया नमन्म का इस सवाल है चंडीगर से यह आना सभाविक था और मैं तो वेटी कर रहा था कि कल से कोई यह पूछे सवाल ताकि इसके बारे में थोड़ा आपको जानकारी दे पाएं शेरों के संख्या है दो होजा इन्होंने पंधरा पचास पे खरीदा है ग्यारा सो के प्रॉफिट में आ है आज कंपनी ने क्लैरिफाई कर दिया कि जो इलाउन मस्क वाली बात है उगलत है इलाउन मस्क कि क्या बात थी वो यह बात थी कि वो इंडिया आ रहे है और शाहिए इन्वेस्ट करेंगे कुछ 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 अगर आप ट्विटर को फॉलो करते है न तो वहाँ पर भी ए ट्रेंड हो रहा था कि वोड़ा फोन आइडिया में बींग एजर में इन्वेस्टर वो आ सकते हैं गोवर्मेंट भी 33 परशंट का स्टेक होलडर है इसके अंडर लेकि आपको ठीक लगता हो जड़ा देख के बता दीजिए तो नेक लॉस तो इनका बढ़ा ही है जो अभी तिमाई के इन्होंने जो पॉर्ट टो वाइट वेडिपोर के रिजर्स दिये थे मार्किट शेर भी लूस कर रहा है अब क्यों लूस कर रहा है क्यों कि देखिए 4G में यह एक्स्पैंड कर नहीं पारे और 5G की बात करें तो वहां इन्वेस्मेंट को लेकि इस्यूस है तो उसकी वज़े से मार्किट शेर कंटिनूस भी लूस हो रहा है पनाइशल परफॉ करें अपनी पोड़िशन को ऊपना रखें क्योंकि फंडामेंटल कंटी के सॉलिड है नहीं और जो न्यूस में क्लैरिफिकेशन आया है उसके बाद मार्किट शायद इसको इतना अच्छे से ले नहीं अपसाइट दिले तो वोड़ा फोन आइडिया पे आपको रिकमेंडे करेंगा किई बार मार्किट में खबरे भी आती हैं बहुत सारी चीजी भी आती है तो नहीं सावधानी के साथ काम कीजिएगा बस मैं इतना जरूर कहना चाहता हम रिशेब शुकला का सवाल ले ले लेते हैं बजाच कंजूमर्स 1600 शेर इनके पास है 232 का रेट है बजाच कंजूमर्स का इबर चार्ट भी दिखा दीजेगा दस जार पे का घाटा भी चल रहा है इनके साथ रावल जी एक बड़ जार चेक करेंगे 1600 शेर इनके पास है शेर की क्लोजिंग है 225 इनकी खरीद है 232 की तो बजाच कंजूमर्स पे मैं उनको पहले बता दू होल्ट करना चाहिए उनको करेंट पोजिशन पे आज कभी जो कैंडल बना था वो एकदम लो से अच्छा रिबाउंड मिला है कैंडल को आच्छा आपमोव तेखने को मिल रहा है प्रीवियस दो हाई का ब्रेक आउट बना थि हुआ है होल्ट कर सते हैं मैं एक स्टोप्र दे दूँगा उनको 220 उपीस पे अगर 220 आ जाए them में तो कास्ट प्राइब कास्ट पैसल में यह Dre this touring के थारफ मुव करिना चाहिए क्यूंकि 2024 मेरे के से प्प्लिक सेठर युनेज़ के लिए 2023 भी बहुती बैठरीन था और 2024 भी बैठरीन गाएगा यह हमारा अनालिसिस के लिए पर जोड़ना नहीं है इसलिए जो बात राहूल जी ने कहा दिया आपको इस पर जरूर ध्यान दियेगा रिशब जी आपका सवाल हमने ले लिया रोईद बत्रा जी का सवाल भी ले ले लेते हैं बैंक आफ महराष्टा के रिगार्डिंग उनका सवाल है आस्था जी आपसे मैं पता कर रहा हूँ यह इनके पास 500 शेर है 43 रुपीज का लिया हुआ है शेर चलना 45 का कॉइंटिटी थोड़ी कम है लेकिन फिर भी कर्विक्शन हाई है तो 1225 रुपे तर प्रॉफिट में आ ही चुका है पता के शेर यह क्या होल्ड करें क्या राउल जी थोड़ा हिंट कर रहे हैं कि अगले साथ सरकारी कंपनिस चल सकती है और बैंक आफ महराष्टा भी सरकारी कंपनी ही है अब जो नतीजे दिखाए थे जो दूसरी तिमाई थी वित्तिवर्ष 242 ती उसमें बढ़िया पॉल आया था जी एनपी और एननपी रेश्यों में यानकि असेट क्वालिटी भी स्ट्रॉंग है और नेट पॉफिट में भी बढ़िया गरूद आईती मुझे लगता है कि यह एक काउंटर है जो कि होल्ड करना चाहिए लॉंटर पस्पेक्टिव से और इसमें जो टागेट्स हमें देखने को मिल सकते हैं वो 51 के मैं इनिशली दूंगी सो 51 से 52 रुपए के इनिशल टागेट के लिए ऐसा नहीं है कि यहीं पर आके टागेट खतम होते हैं इसके बाद फिर और भी उपर के लेवल से हमें देखने को मिल सकते हैं पर हाल फिलाल में 51 से 52 की टागेट के लिए अपनी पोजिशन को कटेल हुगए संजेव पाध्य का सवाल है रेमेंट पर 13 शेरिंग के पास है 21 28 का रेट है रावल जी जड़ा चेक करना तो रेमेंट उनका एंट्री प्राइस अगर आप तोरा सकते हैं फ्लीज 21 शेर है मुझे 23 रुपे इनका रेट है 21 23 रुपे का आज शेर चल रहा है 1700 कुछ का तो पाँच हजार का घाटा चल रहा है तो रेमेंट में एक कन्वेंचनल पैटर्न अभी बनने के संभावना ज्यादा है 1800 पे उसका ब्रेक आउट होगा 1719 पे प्राइस चल रहा है स्टॉक बहुत ही लंबे स्टाइम से साइडवेस चल रहा है आप नोटिस करेंगे फ्रम सेप्टेंबर 2023 तीन-चार मैनों से साइडवेस चल रहा है उपर जाता है निचे आता है फिससे वही पॉइंट पे आ जाता है तो 1800 के उपर एक कन्वेंशनल पैटरं का ब्रेक आउट आ सकता है जिन से उनका एंटरी प्राइस आ सकता है जब तक 1800 नहीं आता है अनफॉचनेटली स्लगिश ही रहेगा शेयर और यह आप एंडाउन मूवमेंट्स उनको कंटिनुईसरी दिखता मिलेड़ा ठीक है डन आगे बढ़ते हैं एक और सवाल लेते हैं यह सवाल है शिव का नाम बहुत ही अच्छा है उनका शिव का सवाल यह है कि राजेश एक्सपोर्ट्स उनके पास हैं 200 शियर आस्था जी इस सवाल आपसे है यह एक्सपोर्ट्स वाली जो कंपनी ने इसका इनकी तो ख़दाने भी है इस विज़र लाइंड में अपनी तो राजेश एक्सपोर्ट्स 200 शियर इनके पास है 366 का खरीडा हुआ है और आज इस रेट है 372 का 1380 रुपे का प्रॉफिट है जड़ा मैं बताए क्या किया जाए इस लिए फर्माया यह गोल्ड में है और लार्जेस्ट जिसे हम बोलते हैं कि गोल्ड कंपनी की मैं बात करूँ क्योंकि इसके पास fully integrated facility है माइनिंग से लेके खुछ की ओन रीटेल ब्रैंड्स तक इनके पास सब है तो इस तरहे का काम में यह कंपनी है लेकिन दिक्कत का है दिखिए दिक्कत है यह फिनेंशल परफॉर्मेंस बड़िया नहीं दिखा रही है अगर मैं September 22 के रिजल्स की भी बात करूँ यानि कि जो है नहीं यह रिख को आरे लाइनट अनμ Probleme पॉर्मार कि Viele करोख यह बार बात करूं कि मीरे तो इस अगरा बात करूं sinus तो कि आ वह आ पार्फॉर्मेंस तो नहीं आरी फिनेंशल परफॉर्मेंस तो मेरे इस अबrep CC तो मेहरे अभी चाहिन तो थोड़ा सा प्रॉफित पुकर और remaining को hold करें, मैं partially exit करने की सला दूगी, लेकिन partially मैं hold करने की भी सला दूगी, क्योंकि अगली दिमाई के नतीज़े आ रहे हैं, तो वहां से direction हो सकता है, हमें देखने को मिले, तो बाकी hold करने की सला है, और जो hold करेंगे उसमें भी अगर तीजी आई, तो 400 के उपर के level से हमे यह जड़ा सवाल हमारे से योगी ले रहे है, राहूल जी जड़ा लेना है, पटेल इंजिनरिंग इनके पास है, 640 शेयर इनके पास है, और 24 रुपे का खरीदा हुआ है, अच्छा एबर मैं चेक कर लेता हूँ, जड़ा पटेल इंजिनरिंग है, भी 24 रुपे आया भी थ इस बीच मैं चेक करता हूँ, राहूल जी आप भी एक बड़ जड़ा चेक कर ले न, पटेल इंजिनरिंग, मैं चेक करो, येस आया हुआ है, ये शेयर होगा, मेरे को लगता है, जहां तक इनके पास खरीदा हुआ, अगर इनके पास खरीदा हुआ है, तो इन्होंने जून में खरीदा है, इसी साल, जून मन्त के आसपास था 24 रुपे का, अभी आ गया है, 70 रुपे के आसपास, 25 रुपे का फायदा है, सर क्या किया जाए? अगर शॉट टर्म इन्वेस्टर है, उनको 59 पे, और अगर लॉंग टर्म इन्वेस्टर है, तो होड कर सकते हैं, और स्टॉक लॉस इंका होगा 51 पे, अभी भी बी, होल्ड कर सकते हैं, जो अभी कैंडिल फॉर्मीशन बन रहा है, वीकली चार्ट पे, वो थोड़ा सा इस week का candle थोड़ा important हो जाता है देखने के लिए इसलिए मैं शॉक्ट टर्म में 59 का stop loss दे रहा हूँ अगर 59 इस हफते या January मंत में हिप नहीं होता है long term prospects for the stock is good दोनों technically भी अच्छा लग रहा है chart structure भी अच्छा लग रहा है hold कर सकते हैं with a long term stop loss of 51 ठीक है डन आगे बढ़ते हैं एक सवाल और लेते हैं फूल सिंका उत्तव परदेश से हैं और इनके पास एकसाइड इंडस्टीज हैं आस्था जिए बर जिर आप चेक कीजिएगा दो कंपनी के नाम हमेशा आएगा बैटरीज में पहला एकसाइड दूसरा अमर राजा ये पुराने हैं और नए प्लेस जोनों को पता है अगर मैं आपसे एक तीसी से भी मैं खुद भी अगर ढूंडने पर जाऊना तो मैं को तीसी और चौती है पाचवी कंपनी ढूंडने में तो महनत करनी पड़ेगी लेकिन जैसे आप बैटरी बोलेगे तो नाम हमेशा एकसाइड और अमर राजा का आएगा इनके पास जो खरिदा हुआ शेर है वो 237 रुपे का है दो सो पैसट शेर है और आज का जो भाव है उससे साफसे इनको करीब 22,000 रुपे का प्रॉफित हो रहा है यह सई डारेक्शन में है ट्रेडिंग की ग्रिप में है मैं क्या किया जाए ट्रेड ग्रिप में है और देखा जा तो एकसाइड एक ऐसी कंपनी है जिसमें नेटवर्क एकस्पेंशन भी बहुत बढ़ा है और प्रॉड़क एकस्पेंशन भी बहुत बढ़ा है जो कि OEM मार्केट यानि कि ओतो में में जो सप्लाइं हो इसमें तो इनकी लीडर्शिप पोजिशन भी है कंपनी काफी बहतरी मुझे लगती है और fundamentals भी काफी बढ़िया लगते है profit अच्छा खासा इनको हो रहा है मेरे एसब से partially अगर थोड़ा सा risk नहीं ले सकते तो थोड़ा सा ही मातर एक चथाई position जितने भी share ने लिए और उसके एक चथाई position में profit करें remaining को मेरे सबसे hold करना चाहिए target long term में हमें इसके साड़े 300 के देखने को मिल सकते है ठीक है हाला कि इन्होंने तीन shares के बारे बारे एक साथ पूछा था एक साइड green panel industries और साथी nippon life तो माफी चाहते हैं साथ तीन सवाल आपके तो नहीं ले पाएंगे आप एक भेज देते हैं तो हमने पका ले ही लिया कोशिश करेंगे कभी आगे ले लेंगे ताकि दूसरों का मोका मिल पाई इसलिए ऐसा कर रहा हूँ तो कोई दिक्कत नहीं मिल को वैभाव का एक सवाल ले लेते हैं वो अलंकित के बारे में पता करना चाहते हैं एक ऐसी कंपनी है जो पैन काड और इस तरह के बिसनेस में है ब्रोकरिज भी है इनका काम 120 शेर हैं इनके पास और 16 पर 50 पेसे का खरिदा हुआ है साड़े ठाड़ा का रेट आ गया वैभाव का एब राहुल सर आप चेक करोगे टेक्निकली इसको बिल्कुल तो स्टॉक एक स्टेलर अप्ट्रेंड में है पिछले कुछ हफ्तों से और पिछले कुछ महिनों से प्लास दो महिने से मैं उनको एक स्टॉप लॉस दोंगो और पोल्ड करने की सला दोंगा क्योंकि अभी तक ऐसा कुछ नहीं दिखाए चार्ट पे जो कहता है कि अप्ट्रेंड रुख जाएगा तो सत्रा रुपे दस पैसे पे स्टॉप लॉस रख देना चाहिए उनको और पोल्ड करना चाहिए ठीक है अब हमने काफी सारे सवाल तो ले ही लिए और उम्मीद करते हैं कि आपके सवाल हमने सब जोड़े ही होंगे अगर किसी का छूट गया हो तो नराज ना हो क्योंकि सवाल काफी मिलते हैं हम कोशिश करते हैं बहतर से बहतर सवाल ले पाएं जिसके ज़्यादा जवाब लोगों पर असर डाले अब एक काम करते हैं वी आई पी शेर्स आपके सामने रखते हैं आस्ता से शुरू करते हैं वो आपको वी आई पी शेर्स बताने वारी है विए पी स्टॉक के तॉप पर जो पसंद आता है वो हेवल्स इंडिया है हेवल्स इंडिया के बाद करें तो ये काउंटर बहतरीं काउंटर मुझे लगता है और इसमें अपसाइड मुझे लगता है 1485 से लेके 1500 तक की देखने को मिलेगी समय सीमा एक महिने से दो महिने की लगए सकती है तो हेवल्स इंडिया को खेडारी करने की सलाह है 1485 के टारगेट के लिए ठीक है हेवल्स इंडिया पे आप ध्यान दखेट डूरेशन आपको मिल गिया दो महीने टार्गेट आपको मिल गया 1485 का राहुल जी से पता करते हैं राहुल जी आपका VIP तो मेरा जो शेर है वो थोड़ा ट्रेडिंग साइट पर है क्योंकि मार्केट थोड़ा सा हाई पर है तो एक दू माईनी का नजरिया पर कोई शेर आज में नहीं दे रहा हो हाला कि लास्ट वीक का दिया हुआ IOC का बहुत ही पास है टार्गेट के इस अफ़े का शेर है M&M तो M&M एक अच्छे बाई लेवल पर आया है 1660 के आसपा स्टॉक चल रहा है 1675 के उपर बाई कर सकते हैं 1675 के उपर बाई कर सकते हैं 1615 पर स्टॉक लॉस रखेगा और टागेट होगा इसका 1725 एं 1750 लो रिस्क लो रिवाड जैसा टागेट रखा गया है M&M में ठीक है दो चार दिन से थोड़ा कमजोर था है मेडम लेकिं कई बार क्या ना कमजोर शेर आपका अपर्चरोटी भी देता है जैसे हम कई बार आपने बोलते हुए सुनाओगा कि अच्छा शेर अगर नीचे लेवल पर मिल जे तो प्लस कर लेना अच्छा शेर है इसमें तो कोई दोर आई नहीं नीचे पर मिल रहा है उसका जवाब है हाँ क्या बाय जोन में आगए है उसका जवाब है हाँ तो आपको एक स्टॉप्लोस लगा लेना है यह 16-15 का एक स्टॉप्लोस लगाईगा 17-25 के टार्गेट के लिए आपको M&M प्लस करने अब मैं आस्ता का शेर एक बार आपको वापिस से लोटिस कराये तो यह भी बहुती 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 शेर है वह है हिवल्स यह 1480 के टार्गेट के लिए दो महीने का है देखे आस्ता fundamental चेक करते हैं चीज़ों को इसलिए stopless तो नहीं देंगी तो conviction और आपको यह भी बता देंगे share कहां तक जा सकता है तो इन दोनों shares में जो आपको एक काम करना है वो यह करना है कि थोड़ा volume को कम कर देना बस trade आपकी grip में आ जाए उसको ride करो मैं आपको बता हूँ आप example के लिए माल लो किसी का 100 share हो और हो 100 पे चल जाए तो 1000 पे कमाए किसी के पास 50 share हो और हो 20 पे तक ride करें तो भी हजार पर ही कमाएगा लेकिन 20 share है 50 share में थोड़ा risk कम हो जाएगा manage हो पाएगा आप कमाई नहीं पाएगे इतना क्योंकि जैसी profit आएगा आप तरग निकलने की कोशिश करेंगे एक ट्रेडिंग का एक view है ठीक है अच्छे से बांट के बढ़ी हा तरीके से trade कीजिए अच्छे से काम कीजिए बहुत शुक्रिया राहूल जी आपका thank you very much समय देने के लिए और आस्था जी आपका भी शुक्रिया थैंक यू very much अच्छे से आपने guide किया और उम्मीट करते हैं आपके दोनों के vip shares भी चलेंगे और आपने जो guidance दिये लोगों को काफी काम आएगे फिलाल इस कार कम से मिटता है लोज़ कार झाल मुल्डेज़ इसदी आपका अंप के लोगों कार प्रेश से ने और प्रेम सेड़ करते हैं तासिंद्द्द्टथ झाल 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 लिए आ झाल पैकेट देड़ लाग का कम्प्लिट नहीं हुआ और इसके बाद भी आपको अगर लगता है कि और आपको टैक्स सेविंग की गुंजाईश है मतलब और आप इन्वेस्ट कर सकते हैं लेकिन आपको टैक्स सेव करने तो फिर NPS आगें आपको मदद करेगा कि ATC के बियांड भी पच्छास हजार का इन्वेस्मेंट आप कर सकते हो तो प्रैक्टिकल अगर ATC का प्रैकेट कम्प्लीट हो गया तो फिर भी आप एक्स्ट्रा पच्छास हजार का NPS में इन्वेस्ट कर सकते हो तो वह ATC के बियांड पच्छास हजार का इन्वेस्ट करना और प्रापर्ली टैक्स प्लैनिंग में उसको इन्कॉर्परेट करना यह बहुत इंपॉर्टन है पिलकुल तो NPS के जरीए आप शुरुआत कर सकते हैं और काफी इंपॉर्टेंट एज भी एजबाक्ति भी बताई है तो अगर आप अपने अरली 30s या 40s में हैं तो आप अपने रिटारिमेंट प्लानिंग शुरू करने का सही समय और NPS एक अच्छा इंस्ट्रुमेंट है जिस पर की आप नज़र दसकते हैं क्योंकि A.T.C. के ब्यौन भी इसमें 50,000 का अतरिक आपको डिड़क्शन मिलेगा एक क्लारेटी मुझे लेनी थी यहां पर सुझी जी ये NPS का बेनिफिट क्या न्यू रेजीम में भी मिल रहा है आपको ये अपना स्टाडर्ड डिड़क्शन आप प्लें करते हैं बाकी कोई भी डिड़क्शन नहीं है ओकी ठीक है तो NPS पर आप निवेश करिए और इसका बेनिफिट आप उठा सकते हैं अब आते हैं कुछ मार्केट के बारे में हम चर्चा करते हैं क्योंकि अब हम देख रहे हैं कि मार्केट में रीटेल पार्टिसिपेशन भी काफी जादा बढ़ता जा रहा है लेकिन पार्टिसिपेशन तो आपने बढ़ाया और आपको मुनाफ़ा भी अच्छा हो रहा पार्टिसिपेशन क्या है यह भी समझना बहुत जरूरी है अब यह जो मार्केट में एंट्री हुए हैं तो उनको यह भी समझना जरूरी है कि अगर आपको बड़ा मुनाफ़ा हो रहा है तो उस पर बड़ा टाक्स की कटाथी भी हो सकती है तो ऐसे में लॉंग टाम और यह जो पिटी का है इक्विटी या एक्विटी और इक लाग चीज और एक लाग के ओपर मुझे दस परसेंट का टैक्स पड़ेगा और जब अभी हम डिसेंबर के महिने में आए हैं और यह डिसेंबर और फिर लास्ट फ्री मन्स इस फैनाच लियर के बचे हैं तो इस मोके पे हमें थोड़ा आपको मैं एक इसम्पल बता देता हूं अगर मेरे की दो स्टॉक में इसमेंट है और इसमेंट में लग रहा है कि मुझे भी प्रॉफिट बुक करना है अगर मैं आज प्रॉफिट बुक करूँगा तो वह डाही लाग का प्रॉफिट आ जाएगा प्रॉफिट मतलब गेन प्रॉफिट बुक करूँगा तो वन लाग का कैपिटल गेन तो एक्जेंट हो जाएगा और उपर का जो देड़ लाग का उसके ओपर दस परसेंटेश पड़ेगा तो मुझे पंदरा आजार का टैक्स पड़ेगा लेकिन अगर इसको मैं थोड़ा टेफर करूँ थोड़ा प्रॉफिट बेच्वाइन तो मुझे सिर्फ पच्छास जार पर दोस परसेंट से टैक्स बरना है पाच हजार तो यहां मेरा पंदरा आजार टैक्स आ रहा था वहां सिर्फ पाच हजार इसका और एक चीज़ हो सकता है कि अगर मैं नेक्स्ट येर बदलब एपरिल के वह मैं इतना ही स्टेक्स बेचू कि मेरा एक लाग का गेन आ जा राइट और बैलन्स स्टेक्स में ऐसे ही कंटेनिक हो तो नेक्स्ट फाइन से लिए और बचा हुआ जो स्टेक्स है वह मैंने एपरिल पच्छिस में अगर मैं बेचूंगा तो मेरा वह पच्छादर का गेन तो इस सिनरयो में तो मुझे एक रुपई भी टैक्स प्ne करने की ज़रुत नहीं पड़ेगी तो यह ए इस प्रकार से अगर प्लान करेंगे तो हमारा जो गेन है, मतलब हमारा जो गेन मैग्सिमाइज कर सकते हैं टैक्स मिनिमाइज कर, थोड़ा सा पंच्छ उस होके प्ला में या मार्केट के ज़रीए सुजी जी अब आखिर में जाते जाते आपके क्लोजिंग स्टेटमेंट लेना चाहेंगे क्योंकि डिस्कुशन तो काफी बड़ा है लेकिन ऐसे में क्या रिवियु करना चाहे हमने अन्विल इंफोर्मेशं स्टेटमेंट के बारे में बहुत आए आप ने भी रियलाइस कैरे चाहिए जब बड़ता हैं तो तो आपकोो स्क्क्रिन पय जब दिखता है उसले अगर हम जनुमरी फरुर्वरी कि गता है अगर इंकम टैक्स purl परटल पे जाए हमारा क्या डेटा क्या हूँ हो अगर तो इसको पताछा था ँसका है एक लाग का इंट्रेस क्रेडिट हुआ है पता चलेगा या फिर हमने ऐसा ही बेटे-बेटे आपिस में बेटे है कुछ ऐसा आप में देखा दो-तीर स्टाप बेज दिया और गेन हुआ है और हम भूल गए तो लासाल के आंद में पता जलता है कि आर यार यार ये गेन हुआ है इसके उपर मुझे टैक्स एड़ास्ट पेडिया तो चेप करो कि ये ट्रांजेक्शन रियली हुआ है इसमें कुछ डबल एंट्री तो नहीं बहुत बार या इसमें डबल एंट्री होता है तो हमें वो रेक्टिपाई तरना पड़ता है तो ये करके अगर हम करेंगे तो हमारा एक तो ड्यू टैक्स पे होगा और दूसरा चीज है कि जब जून में जुले में हम जब पाइलिंग के लिए जयेंगे तो हम वेइल पिपेर होंगे क्या सही है, क्या गलत है ओनलू है वे वेल प्राइल जांधтесь तो टैक्स भी काश management decision की आपको मालूम हे अपना tax payment match हुआ है क्या अगर नहीं हुआ है तो 15 मार्च को आप advance tax पे करो उसका तो AIS से statement ये भी review करना बहुत ज़रूरी है साल के अन तक आप ये भी review कर लीजे जिससे कि आपको अंदाजा हो जाए कि अगर आप कुछ tax payable है तो वो कितना है और अगर कही tax बचाने की ज़रूरत है कुछ transaction है जो गलत आपको देख रहा है उसको ठीक करने की ज़रूरत है तो वो भी ठीक कर लीजे अगर वाइस फिर आपके उपर tax liability एक अची खासी बन सकती है तो इन बातों का भी आप ध्यान रखिए और राइट काफी fruitful discussion रहा सुजीद जी काफी सारी बाते हमें पता चली इस discussion के सो और हम उमीद करते है कि हमारे दर्शकों को भी काफी फायदा हुआ होगा कुछ नहीं चीज़े पता चली होंगी और साल के अन तक बहतर तरीके से वो अपनी tax planning कर सकेंगे इसी नोट के साथ सुजीद जी मुझे दीजिये जादत बहुत बहुत शुक्री आपका समय देने के लिए और दर्शकों को भी बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ जुड़ने के लिए फिलाल इस शो में इतना ही मुझे दीजिये जाज़त लेकिन खबरों का सिसला आगे भी जाई रहेगा बने दिया मारे साथ बहुत बहुत उल स्च्छी झाल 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 और उसका टागेट 2027 तक 5% रखा गया है और उसी के लिए इस प्रस्ताव को तयार किया गया है ताकि City Gas Distribution Network से Compressed Bio Gas Plant को एड़ किया जाए ताकि जो CVG की जो ट्रांस्पोर्टेशन है वो आसानी से हो पाए तो यह प्रस्ताव तयार है और कैबनेट की मंजूरी जल्द ही मिल सकती है प्रस्ताव प्रस्ताव जल्द है अजया है झाल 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 करेंगे कि साल दो हजार चौूइस जो नए साल है यह ग मारकिट के लिए कैसा रहने वाला है और इस मारकेट के डिवलप्मेंट के लिए क्या करने की ज़रुरत है किस तरह के पूड़ की ज़रुत है कैसे innovative product के जरिये यहाँ पर market में retail participants की जो भागीदारी है उसको बढ़ाया जा सकता है तो इतना माम मुद्दों पर चर्चा आज करेंगे और जानेंगे हमारे export से कैसे commodity market का दायरा बढ़ाया जा सकता है तीन में मान भी है हमारे साथ नरेंदर बादवा है CPI के president है commodity participants association of India के जैपरकाश गुपता है founder है धन के और रिशी नथानी है चीप business officer है MCX के आप तीनों में मानों का बहुत बहुत शुक्रिया सबसे पहले रिशी आपसे सुरू करेंगे आप exchange को यहाँ पर represent कर रहा है सबसे पहले आप यह बताइए कि 2023 कैसा रहा है exchange के लिए आज से क्या option down देखने को मिले किस तरह का performance दिखा exchange के front पर आपको और आपके सभी दर्शकों को नवश की बहुत बहुत शुक्त कामना है 2023 MCX के लिए एक तरह से बहुत अच्छा वर्ष रहा बढ़ासा cutting जरूर था क्योंकि हमने technology migration किया बहुत अच्छा भी था क्योंकि हमने migration बहुत successfully कर लिया और हमारा business भी काफी अच्छे से grow कर रहा है तो 2023 में हमने कई नहीं record कायम किये ज़्यादा तर जितने भी option contracts हैं सब में नहीं highest किये latest जो है 20 December को हमने natural gas contract में 40,000 करोड का turnover किया और 13 December को crude oil contract में भी 161,000 करोड का करीब turnover किया और exchange का all time high turnover हमने achieve किया 13 October को जो है 2,24,000 करोड लगभग तो 2023 व्यापार के लिए और हमारे technology migration के लिए भी एक अच्छा वर्ष था और आशा करते आगामी वर्ष भी हमारे लिए उससे भी बहतर हो रिश्री आपने कहा कि 2023 आपके लिए अच्छा रहा है एक तो आपने software जो shift के नए software पर shift हुए वो successfully आपने पूरा किया दूसरा volume के लिहाद से भी turnover के लिहाद से भी काफी बेतर है आपने record turnover clock किये अलग-अलग commodities में overall turnover के हिसाफ से भी अब मेरा अगला सवाल होगा 2024 में exchange की तरफ से क्या उमीद रखनी चाहिए किस तरह के product launch की संभावना आपको दिख रही है इस साल 2024 में रिशी जी तो products पे हम काफी काम करते रहते हैं और चुंकि यह जो technology migration है यह हो चुका है तो अब focus business पे रहेगा व्यापार बढ़ाने पे व्यापार रुद्धी पे रहेगा और नए products को हम market में लाना चाहेंगे कुछ products के हमारे पास पहले से approval थे जैसे की shorter duration contract बुलियर में जैसे gold पे बट चुंकि काफी समय बीच चुका है उसको एक revalidation के लिए regulator को भेजा जाएगा और जैसे ही वापिस revalidation हो जाता है उसको launch किया जाएगा तो एक focus जरूर हैगा एक shorter duration contracts पे एक mini contracts पे भी चेष्टा ज़रूर करेंगे और cotton contract में कुछ तब्दिलिया लाने की चेष्टा करेंगे ताकि उसमें जो participation थोड़ा सा कम हो गया है उसको आपिस तुदाने स्तर पे लाया जाए electricity derivatives एक contract है जिसको हम बहुत keenly await कर रहे हैं जैसे ही regulator से permission मिलेगा वो भी एक contract है जिसको हम launch करेंगे और भी कई contracts हम study करते रहते तो जैसे ही हमें अनुमती मिलेगी हम ज़रूर launch करेंगे बट एक जो contract है वो जो हम 15 जनवरी से launch करने जा रहे है वो एक steel rebar contract पांच टन का contract है और यह steel market के लिए मेरे हिसाब से बहुत ही बढ़िया contract रहेगा क्योंकि एक price discovery और price risk management के लिए बढ़िया एक contract मिलेगा पूरे steel industry को अब आपसे मेरा सवाल होगा कि 2023 commodity market के लिहाज से association की नजर से अगर आप देखे तो कैसा रहा है और 2024 में क्या करने की जोरत है जो कमियां रहे गई थी पिछले सालों में उससे कैसे दूर किया जा सकता है और कैसे इस market को बेहतर बनाया जा सकता है व और आपकी audience को मेरे को लगता है 20 साल हो गए है इस commodity और इस commodity market को और बहुत सारे इसके अंदर achievements हैं क्यों थोड़े misses भी है और 2023 को करें तो हमारा सबसे बड़ा मिस ही है कि हमने कई commodities का बेहन देखा और हमारे को लगता था 2023 में कि यह बेहन खतम होगा और वो हुआ नहीं और extension हुई दोजार चोबिस तक गया हम hopeful है कि जैसे आगे आरा है कि अर्बिया की तरफ से की inflation को हम कहीं control कर पाएंगे पूरे वर्ड में भी यही वाली बात हो रही है कि इसका effect जो है monetary policies का है है और inflation को कर पाएंगे और election होने के बाद मेरे को लगता है कई commodities जो बैन हुई है अगर commodity commodities वो वापसी आएंगी और तेखें बाखी हमारे markets के अंदर सारे participants आगे हैं three piece की बात हमने कई बार करी है product policy and participants तो सारी चीज़े हैं इस market में और पूरे वर्ड में commodities market equity market की 10 गुना और 15 गुना होती है इसका एक potential है इंडिया की अंदर और हमार को लगते हैं आने वाले सालों के अंदर यह जो इसका पूरा commodity market का potential है यह हमार को दिखेगा इन markets में जै आपसे मेरा सवाल यह होगा कि हम आपसे बीदे साल के बारे में नहीं जानेंगे आगे क्या करने की ज़रूरत है forward looking कुछ guidance दीजिए जो commodity market में कैसे भागीदारी बढ़ाई जा सकती है कैसे retail participants को लाया जा सकता है इस market में जी बहुत बहुत धन्यवाद सबसे पहले आपक इस में देखा है कि जिस तरह से यहां पर volumes में बढ़त देखने को मिली है participation में बढ़त देखने को मिली है मुझे लगता है उसको आगे अगर कायम रखना है तो कुछ चीजों का ध्यान रखना बहुत जुरूरी है सबसे पहले इसमें आता है awareness about commodities आज हम equities market की तुलना में द working community को मिलके काम करने की जुरूरत है जो commodity associations हैं उनको भी साथ में लाने की जुरूरत है क्योंकि जैसे यहां पर awareness बढ़ेगा उसके साथ साथ यहां पर participation बढ़ना लाजमी है second बहुत important चीज है कि हम लोगोंने 2023 में देखा कि options में जो रूची है retail participation की वो बहुत बढ़ी है तो ज़रूरत है छोटे contracts लाने की जो contracts cash settled हो ताकि इससे आसानी रहे retail investor को या trader को जो पहली बार commodities में काम करना चाहता है वो यहां पर participate करें देखिए delivery लेना, GST का होना यह थाड़े complicated processes हैं जो बड़े corporates और end user के लिए काम की चीज़े हैं लेकिन हमें यह भी ध्यान में रखना जोरूरी है कि हम एक retail participation बढ़ाना है तो उसके लिए product को कितना easy बनाया जा सके तो मुझे लगता है इस पे भी exchanges और regulator को गौर देने की ज है आपसे मेरा दूसरा सवाल होगा options को लेकर options में कैसे भागीदारी को बढ़ाया जा सकता है क्योंकि जिस तरह के response की उमीद की जा रही थी वो इस तरह का response अब तक अगर कुछ एक दो contract अगर छोड़ दे तो बहुत जादा response नहीं मिला है तो क्या करने की जोरत है options के front पर में भी option में कब एक बहुत बड़ा volume growth देखने को मिला है उसका benefit commodities को भी मिला है दो तीन कारण है मेरे हिसाब से पहला है कि ये cash settle contracts है जैसा आपने बताया यहाँ पर participation बढ़ा है लेकिन अगर cash settled है तो यह समझने में easy है आज कोई एक trader को चाहिए कि वो जिस तरह से nifty या bank nifty या दूसरे indices में काम करता है तो वहाँ पर उसे इस चीज का चिंता नहीं रहता है कि कल मुझे delivery आ गया तो क्या होगा मैं delivery आ गया तो किस तरह से इस commodity का delivery delivery दूंगा या लूंगा उसमें GST का implication क्या होगा तो इससे अगर एक trader को दूर रखा जाए तो मुझे लगता है कि participation बढ़ेगा देखे जस्ट एक thought है कि हमें contracts designing को दो aspect में सोचना चाहिए एक छोटे traders के लिए जो participation बढ़ना चाहें या options में trade करना चाहते हैं उनके लिए contracts cash settled हो और cash settled contracts एक certain अगर lot size के उपर हो या समझ ले आपने अगर 20 lot ले लिया है उसके बाद यहां पर आपको इसे delivery में इसे देना या लेना पड़े तो इस तरह कुछ अगर product में innovation लाया जाए तो मेरे ख्याल से यह आने वाले दिनों में commodities volume में और बढ़त देखने को मिल सकता है रिशी जी आपसे भी मेरा सवाल होगा आपके पास crude और natural gas जो cash total contract है वहां तो भागीदारी खूब हो रही options में लेकिन बाकी contract गोल सिल्वर में हाला कि थोड़े बहतर जरूर है लेकिन बाकी contract में उस तरह की भागीदारी नहीं दिख रही है क्या वज़ा है और क्या करना च हमाशा यही करेंगे कि और भी जितने contracts जो भी eligible है options के लिए सब में options लाने की चेश्टा जरूर करेंगे और जिन में options हैं और उसमें भी shorter duration लाने की चेश्टा करेंगे तो दोलों पहलों से हम इसको और व्रिद्धी करने की चेश्टा करेंगे हमारे contracts बादवाजी एक और सवाल options को लेकर आपसे में पूछूँगा कि options का दायरा बढ़ाने के लिए आपके suggestions क्या है Association के तौर पर आप क्या suggest करना चाहेंगे हमारे option market जो है हमारी country के अंदर बहुत अच्छा डॉलप हुआ है जैसा कि इस markets के participants ने देखा है equity market में तो उनको option market से इस market को participate करना आता है और वो ही कोशिच करी गई पिछले साल में MCX लेकर आए अपने contract लेकर आए जैसे आपने बोला energy contracts के अंदर हमारे पास options है और इसी तरह से bullion के अंदर हमारे पास options है तो इसको हमारे को बढ़ाने की जरूरत है और मेरे को लगता है बहुत अच्छा time है अगर यह options जो है on various contracts other contracts में इसको लेकर आएंगे तो market ready है उसको contracts के अंदर है बादा साब एक और आपसे मेरा सवाल होगा क्या जो relevant product होने चाहिए community market में वो नहीं है कि इस वज़े से लोगों की भागीदारी कम है क्या ज़रूरत की हिसाफ से contract launch करने चाहिए हमारे को definitely जैसे आपने बोला नए contract relevant contract लाने की जरूरत है इस market को हमने बढ़ान है तो और हमारी जरूरत भी है जैसे हम बात करते रहे हैं कि हमारी economy आने वाले time पर हम March कर रहे हैं towards 5 trillion economy और 7 trillion economy तो इसके अंदर एक study गहती है 40% ये commodity sphere से आएगा commodity market से आएगा तो हमारे को ये ensure करना है कि commodity ecosystem ये exchanges इनके contracts viable हो relevant हो तो हमारे को नए contracts की जरूरत है जैसे हमने पिछले साल में देखा एलीनो effect और weather का जो pattern है वो काफी change हो गया है और ये exchanges बने ही इसलिए थे कि यहाँ पर risk management हो other than price discovery जो कि इसका second बहुत major purpose है इन exchanges का तो risk management के लिए हमारे को लगता है agree sector के अंदर weather contract की जरूरत है जिससे कि किसान, FPO या इसके value chain participants हैं तो weather contract से risk management कर पाएं दूसरे contract जिनकी बात पीछे कई सालों होती रही है और हमारे को लगता है बहुत relevant है इस current time पर वो है electricity contract, carbon credit, plastic credit और ये इस type की contract हमारे को नए चाहिए और हमारी एक secondary market बहुत बड़ी है एक तो जैसे हम metals की बात करते हैं तो उसके लिए हमारे को जैसे recycled market है वहाप पर छोटे-छोटे MSCV sector बहुत बड़ा है तो वो इस market को use नहीं कर पा सकते है because of बड़े contract तो हमारे को छोटे contract भी चाहिए और उनको हमारे को ensure करना है और उसके लिए CPI और association जो है हमारी ये बार-बार बोलती रहती है regulator को CDEC market के थरू, CDEC committee के थरू या other forums के थरू कि हमारे को MSCV sector इतना बड़ा है वहापर इस commodity market को लेकर जाना है तो उसके लिए relevant contract, small contracts चाहिए और छोटी duration के contract जैसे अभी हमने देखा recently MCX ने कहा कि को सोच रहे हैं और permission मांग रहे हैं regulator से की smaller duration को track आए तो मेरे को लगता है ये सारी जब चीज़ें आ जाएंगी तो ये market का दहरा और बड़ेगा नरेंद वादवा साब आपसे मेरा सवाल होगा cash settlement वाले contract को लेकर क्योंकि cash settlement जिस commodities में cash में settlement होता है वहाँ पर लोगों को आसानी होती क्योंकि delivery के पिचीदगी से बहुत सारे जो छोटे टेडर से वो दूर रहना चाहते हैं तो इस front पर क्या काम करने की ज़रुत है कैसे इ delivery के साथ साथ जो GST का GST registration का जो मामला है वो काफी पेचीदा है उसे कैसे खत्म किया जा सकता है उस पर आप क्या कहेंगे नरेंद वादवाद साहब रिश्मान जी हमने देखा है पिछले सालों में mutual fund AIF FPI इस market में allow करे गए कि वो इस market को इसको use करें और इसके अंदर participate करें तो वहाँ पर भी retail तो एक बात है बाकी ये players जब आए तो उनके साथ हमारी continuous बात हो रही थी कि वो participate क्यों नहीं कर रहे तो क्या वज़ा है तो उसके अंदर एक delivery बहुत बड़ा इसके अंदर issue है जिसक GST एक बहुत बड़ा issue है जो delivery exchange traded delivery centers है तो कोई भी अगर वो delivery लेता है तो उसको GST का registration उस जगा पे delivery center पे चाहिए तो ये एक बहुत बड़ा issue है और बहुत उसको handle करने की ज़रूद है अगर हमारे को delivery को इस market के अंदर लेकर आना है तो GST को हमने उसमे recommendation दी है कि कोई भी exchange traded delivery है वो IGST के दारे में लाया जाए उससे ये वाली सारी चीज़े fix हो जाती है और जो value participant है या delivery tick जो लेने वाले है उनको हर एक delivery center पे अपना GST registration कराने की ज़रूरत नहीं है बाकि आपने का जैसे छोटे contract है या छोटे वैतारी है वो कहीं चाहते हैं delivery से बचना चाहते हैं त तो cash settle contract जो अभी सिरफ crude के अंदर है जो energy contracts के अंदर है तो उसको हमारे को लगता है उसको भी metals के अंदर या बाकी चीजों के अंदर ले जाने की ज़रूरत है और उसके लिए हम regulator से continuously बात कर रहे हैं और hopeful हैं कि कहीं हमारे को cash settle contract भी छोटे contract जो हैं वो मिलने को मिलेंगे अन contract को लाकर बाजार को बढ़ा किया जा सकता है लोगों की भागीदारी बढ़ाई जा सकती है इस पर आप क्या कहेंगे जी बिलकुल आपने एक्दम सही कहा देखे किसी के लिए भी आज बढ़ा margin देके एक नए product एक नए segment में आना थोड़ा सा एक चैलेंजिंग रहता है और एक trust issue रहता है अगर आपके पास छोटे contracts हैं, micro contracts हैं तो कोई भी यहाँ पर water testing के हिसाब से आके trade कर सकता है देख सकता है समझ सकता है कि मैं इस commodity में trade कर रहा हूं तो मुझे क्या-क्या information की जुरुरत है मेरा पहला step होगा तो वह मैं learning के तोर पे ही करूँगा तो हमेशा चोटी शुरुआत अच्छी होती है तो चोटे contracts आने के कारण यहाँ पर हम वाल्यूम में बहुत ज्यादा spurt देख सकते हैं और participation भी उसी हिसाब से बहुत ज्यादा बढ़ेगा अब अगला सवाल मेरा होगा short duration contract को लेकर गोल सिल्व जो alternate month पे जो contract होते हैं अगर monthly contract है आया या और भी छोटे duration के contract आने से कुछ बात बनेगी इससे भागीदारी और ज्यादा बढ़ सकती है क्या इस पर क्या कहेंगे और आप लोगों कोई जो यह छोटे duration वाले contract launch की क्या यह उजनाई इस पर क्या काम हो रहा है सर आशा यही करूंगा कि अभी इपर monthly आएंगे और आगे चलके अगर contracts में market participation अच्छा चलता है तो हम और consider कर सकते हैं कि जैसे जितना shorter duration लाया जा सके बट अभी तो monthly की ही चेश्टा करेंगे जै अब आप ऐसे पांच की पॉइंट्स बताइए जो commodity market के development में काम आ सकते हैं कौन से ऐसे की पॉइंट्स है जिस पर काम करने की सबसे ज़्यादा ज़रुवत है विश्वा मोहां जीदे के सबसे बड़ी ज़रुवत है आज financial literacy और awareness की आज अगर हम equities market की तुलना में commodities market का awareness level कम है तो इसके लिए collective effort चाहिए exchanges, stock broking community और brokers association, commodities participation association यह सारे मिलके अगर हम काम करें तो यहाँ पे हम participation और awareness दोनों बढ़ा सकते हैं दूसरे चीज़ के जुर्रत है हमें contracts को revisit करना, large contracts यहाँ पे end user या hedger या corporate के लिए beneficial रहता है लेकिन अगर हम चाहें कि participation को बढ़ावा मिले तो हमें छोटे contracts, mini और micro contracts की जुरुरत है तीसरा हमें जादा से जादा contracts को cash settle रखना चाहिए unless वो एक certain lot size या certain lots के उपर हो जैसे कि अगर हम कहें कि अगर आपने 20 lot के micro contracts एक साथ खरीदे हैं तो वो आपको अगर delivery में convert करना हो तो तब जाके वो delivery में convert होगा, otherwise वो cash settled होगा तो इस तरह के product innovations की जुरुरत है और चौथा कि हमें commodities market में वो trust वापस लाना है तो हमें ये commodities जो agree side में होता है कि commodities पे ban आ जाता है उसे हमें revisit करना जुरुरत है क्योंकि ecosystem में अगर हम serious players को लाना चाते हैं तो उनके दिमाग से uncertainty को निकालना बहुत जुरुरत है कि आज में किसी commodities में exposure ले रहा हूँ, कल उस contract का existence कितना secure है तो ये कुछ चीजे हैं जिस पे मुझे लगता है ध्यान देने की जुरुरत है और आने वाले दिनों में जिसे साब से understanding of markets बढ़ रहा है हम retail participation को देख रहे हैं वो रूची ले रहे हैं financial और capital markets में तो ये कुछ steps अगर हम ले शुरुआती दिनों में तो मुझे लगता है ये और जो retail participation की आप बात कह रहे हैं क्या वो participation बढ़ने की उमीद करें उससे बिल्कुल देखिये ये product अगर हम product innovation की बात कर रहे हैं तो उसके कारण यहां पर हम उस तरह के target audience को भी reach out कर सकते हैं just for example देखिये अभी till March बहुत सारी शादिया हैं हर household को gold की requirement है अगर मुझे ये option मिले कि मैं मार्च का अगर contract ले सकता हूं या February का contract ले सकता हूं और मैं अगर चाहूं तो उससे delivery में convert कर पाऊं तो मैं आज price को hedge करने के लिए use कर सकता हूं छोटे duration के contract तो वो help करेगा या फि अगर आप देखें कि कुछ global markets में uncertainty है और मेरे पास अगर इसे crude में exposure है या engine में exposure है और मैं उसे चोटे duration के contract के साथ अपने आपको hedge करना चाहता हूं तो वहाँ भी मेरे लिए ये helpful होगा तो I think चोटे duration contract की भी जुरुरत है जैसा मैंने कहा कि product innovation पे बहुत seriously thought देने की चलिए तो यह कुछ एहम सुझाओ आप लोगों की तरफ से आये हैं कुछ contract specific बात रिशी जी से कर रहेते हैं रिशी जी कॉटन का जो मौझूदा contract है उस पे industry के feedback यह आते हैं कि इस contract को industry की जरूरतों के हिसाफ से नहीं बनाए गये हैं वो उतना relevant नहीं है और वो volume पर भी द यारी कर रहे हैं और यहां पर भागीदारी बढ़ाने के लिए आप लोगों की आगे क्या योजना है उस पर कुछ अपडेट दे जैसे मैंने कहा कि contract में कुछ पहले बदलाव लाए गये थे और market में भी काफी up-down हुआ था अभी आप देखेंगे कि cotton market भी काफी depressed है तो overall participation क कमी आई और जहां जहां जो cotton contracts में जो कमिया थी जो market feedback से मिली वो उनको ठीक करने के लिए हम ततपर हैं और चिश्टा यही करेंगे कि उनको ठीक करके वापिस contract को पुराने volume पर at least लाया जाए फिर उससे आगे और बढ़त तरफ जाएंगे रिश्टी जी agree market में आपके पास दो ही contract अब active contract बचे हैं जिसमें मिन्था और cotton के contract है आगे क्या कुछ और agree side में कुछ contract नय साल में launch की आप लोगों की तैयारी है हाजी देखिए commodities, MCX सिर्फ commodities का ही एक exchange है और commodities पे हमारा पूरा focus है चाहे non agree हो चाहे agree हो तो हम और भी contract study करते लेते हैं और जैसे भी हमें समझ में आएगा हम ज़रूर पैक की अनुमती लेके और regulator की अनुमती लेके और भी अग्री contracts लाने की चेश्टा ज़रूर करेंगे market और हमारे धर्शकों को बताया कि commodity market का दायरा कैसे बढ़ाया जा सकता है कैसे इस market को बढ़ा किया जा सकता है तब हम आपने सुझाओ दिये और साथी एक्षेंज की तरफ से कौन-कौन से नए contract 2024 में आ सकते हैं इसके बारे में भी रिश्री नतानी जी ने बात की तो इस खा झाल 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 प्रस्ताओं के हिसाब से जो ओर्राइल कोस्ट होगा उसका 50% भाड जो है सरकार वहन करेगी और बाकी का जो 50% कौस्ट है इन pipeline infrastructure पर उसका बोज जो city gas distribution companies हैं वो वहन करेंगी सुत्र हमें बता रहे हैं कि शुरुवाती चरण में सरकार की उजना है कि करीब 2000 करो रुपए इन प्रोजेक्ट पर खर्च किये जाएंगे और जिस तरीके से demand देखने को मिलेगी इस रका में बढ़ोत्री भी की जा सकती है सुत्र इस बात की भी जनकारी दे रहे हैं कि जो inter ministry consultation है इस प्रस्ताओ के उपर वो complete कर लिया गया है और oil ministry ने final cabinet note जो है वो तयार कर लिया है और इस बात की संभावना है कि जल्द ही इस पर cabinet के मंजूरी भी मिल जाएगी जैसा कि आपको पता है कि सरकार की योजना ये है कि जो natural gas है उसमें जो compressed biogas है उसकी blending हो CBG की blending हो और उसका target 2027 तक 5% रखा गया है और उसी के लिए इस प्रस्ताओ को तयार किया गया है ताकि city gas distribution network से compressed biogas plant को add किया जाए ताकि जो CBG की transportation है वो आसानी से हो पाए तो ये प्रस्ताओ तयार है और cabinet की मंजूरी जल्द ही मिल सकती है झाल को वो वो ये झाल को ताकि मौन को अझाना आड़ एकिया जल्द हाँ झाल झाल कि कि ऑ्रस्ताओ प्रस्तावाण जखजक ताक काभ़ श्यार को प्रस्तावी तो फसक्ताव एकाझ काढ़ः जल्द है झाल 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 आज आई टी शरों में देखी कमजोरी का फोर्ज विप्रो इंफेसिस में आज तीन परसंट तक की गिरावर्थी एल्टीय माइंट्रियो टेक महिंद्रा में भी अजद दबाग था नए शिखर पर निफ्टी फार्मा इंडेक्स निमुरा के लक्ष बढ़ाने से लूपीना साथ परसंट बड़ा अरविंदो फार्मा डिविस और ग्लेन मार्क में दो से तीन परसंट तक की तीज़ी कमजोर बिखरी आंकरों से आईशर मोटर्स में लगा था दूसरे दिन लगा रिवर्स केर शेर तीन परसंट तूटा एम एडेम हीरो मोटर कॉप बजाच आटो टीवेस मोटर्स भी कमजोर थे तीसरी तिमाही के बिजनस अपडेट से अल्टरटेक्ट पर दिखाज दबाव शेर धाई परसंट तूट गया तिमाही में कमपनी के बिक्री पांच परसंट बढ़ने की बात कही गई थी आटो एंसलरी कमपनी के शेर में आज भी तीजी जारी है करीट 6 परसंट के उचाल के साथ सुब्रोज रिकॉर्ड उचाई पर बंद हुआ तीन दिन में 20 परसंट से ज़्यादा जोड़ा जेबीम मोटिलाल उस्वाल की बुलिश रिपोर्ट से 11 ट्री में करीट 9 परसंट का उचालाया ब्रोकरेज ने खरिदारी की राय को काईम रखा लक्षे 135 से बढ़ा कर 150 किया तो आज का मार्केट हलकी से प्रॉफिट बुकिंग के नाम पे रहा आप इसको कुछ भी बोल सकते हैं कुछ लोग इसको कहते हैं कि मार्केट डाजेस्ट कर रहा है कुछ लोग कहते हैं कि प्रॉफिट बुकिंग कुछ लोग कहते हैं अन्वाइंडिंग कुछ लोग कुछ करेंगे लेकिन एक चीशत है है अगर आप दो तीन लेवल से चलनबर तरीके से मार्केट को देखते हैं तो जो बुलिश ट्रेंड है वो अभी भी बरकरार है क्या मार्केट के अंदर रिस्क रुवाट ठीक था उसका जवाब था ना तो मार्केट अपना रिस्क रुवाट ठीक करेगा तीसरा पॉइंट है कि मार्केट के अंदर प्रॉफिट बुकिंग आनी चाही थी क्या हैवी हो गया था हाँ उसका जवाब भी है हाँ तो क्या इससे लाइट हो रहा है अभी पता नहीं आज के निफ्टी का जो सपोर्ट टूटा है 47800 का उसके नीचे क्लोज मिला है लेकिन निफ्टी ने नहीं किया बैंक निफ्टी ने करा तो इस दोनों का डैवर्जन्स भी हो गया यानि कि बैंक निफ्टी जादा तूट गया निफ्टी कम तूटा दूसरी पॉइंट यह है कि अब लीडर्शिप किस के पास आएगी क्या रिलाइंस जो आज इस तरह के मार्केट में डेंज हाई पर जाके बंद हुआ है उसको देखें हम या फिर HDFC ICIC में इतनी गंभीरता है कि बजार को भी उबर ओवरने नी देंगे फिर क्या हमको यह देखना चाहिए कि FIS की होल्डिंग 69% के आसपास लॉंग चल रही है इसमें कितना बजाब बजाब आएगा आज शाम को डाटा से क्लियर हो जाएगा आप्शन के डाटा भी हमको काफियत तक क्लियर कर देंगे तब बहुत सारे इफसर बट्स के बीच में भी मारकेट फसा हुआ है कुल में लाके मोटा मोटी यह बोला जाए कि बजार के पास रिजिस्टेंस और सपोर्ट को रिस्पेक्ट करने की आज फिर से एक दूसरा दिन था कल भी यही था कल तो एक ही घंटे में मारकेट ने हाई और लोड टेस्ट किया था आज कम से कम ऐसा नहीं हुआ आज बजार में शुरुआती बढ़त को बार में मारकेट ने एक जटके में खोया और फिर डीप पेनेटरेट करके ले गया सपोर्ट आये रोका फिर उपर लेके आया थोड़ा बहुत बैंक निफ्टी के साथ छोड़ दीजिए उसके साथ थोड़ा एससे एपिशनल केस है आज के मारे दो मेहमान है राहुल गोश है और आस्था जैन जिनसे हम बाचित करेंगे और आपके जो भी सवाल है उनके हम सामने रखेंगे आप सवाल अपने पूछ सकते हैं आपने अगर शेयर ले रखा है तो ठीक है नहीं लिया तो ठीक है अगर आप शेयर नहीं लेने से पहले पूछते हैं तो ज़्यादा अच्छा होता है यह कुछ-कुछ वैसे ही है जैसे आप डॉक्टर के पास जाओ और ओपीडी से परची कटवा के आजाओ अगर आपके बाद शेयर है तो फिर डॉक्टर की मजबूरी हो जाते हैं कि इसलिए लेने से पहले पूछेंगे जादा अच्छा है तरीका क्या है पूछने का आपके स्क्रीं पर चलरा है यह व Million का गता हज़ा है आपने सेब कर लो वी सब्सक्राओ दूसरा twitter का facebook का तरीका हमने हैं आपके सामने लिख दिया फोटो खैंच लो या तो इसका वीडियो बना लो दूसरा आप तो खुदी खुदी पूछो अगर कोई आदमी आपसे भी आके पूछे ना और आप उसका जवाब ना दे पाओ तो उसको ये वीडियो ये फोटो ट्रांसफर कर देना बोलना की एटीना सवदेश से पूछ लेना वहाँ पर बढ़िया मैं मान आते हैं आपको ग सब्सक्राइब के बाद 47-800 दोनों लेवल को ब्रेक करके डेज लोपी किया बन लेकिन निफ्टी ने नहीं किया वजह रिलाइंस को बता जा रहा है और कुछ अब तक बजाज या एक-दो शियर्स को और भी आपका व्यूपाइंट का इंडाइसिस का मैं अगले तीन-चार दिन का व्यूपाइंट पूता करना चाहता हूँ आपसे तो निफ्टी के केस में अगर हम बात करें तो 21500 पे आप बाई कर सकते हैं या 21500 के पास आप बाई कर सकते हैं छोटा सा 70 पॉइंट का स्टॉक लॉस 21430 के रखे यह निफ्टी के केस में हो गया बैंक निफ्टी के केस में अभी एक demand zone में आया है बट problem यह है कि जो size है उस demand zone का वो काफी बड़ा है तो demand zone जो है current market price से शुरू होके 47000 तक का है तो यह bounce जो है 47700 से लेके 47000 तक कहीं पे विए बीच में से आ सकता है तो मेरे ख्याल से bank nifty को long अगर करना चाहें तो 48000 की उप और ही long करना चाहिए नहीं तो wait and watch करना चाहिए with respect to bank nifty ठीक है तो 48000 के उपर एक बार आ जाएगा तो फिर ठीक है यह डिमांड zone supply zone जो भी सरिस्तिमाल कर रहे थे न वर्ड यह एक्चुली technical analysis का बहुत ही बढ़िया तरीका भी है और उसी zone के अंदर आके वो अपने risk reward को मतलब है हो सकता है दो दिन का delay लग जाए तीन दिन का delay लग जाए बट वहीं पर ही buy होगा या वहीं पर ही sell होगा ठीक आगे बढ़ते हैं अब जरह सवाल जब के सिलसले को आगे बढ़ाएं तरीका हमने आपको बता दिया जरह सवाल लेका है सामने screen पर और फिर आस्था ज सवाल है चंडीगर से यह आना सभाविक था और मैं तो वेटी कर रहा था कि कल से कोई यह पूछे सवाल ताकि हम इसके बारे में थोड़ा आपको जानकारी दिये पाएं शेरों के संख्या है 2000 इन्होंने 1550 पर खरीदा है ग्यारा सो के प्रॉफिट में आ हैं आज कंपनी न आप ट्विटर को फॉलो करते हैं न तो वहां पर भी ए ट्रेंड हो रहा था कि वोड़ा फोन आइडिया में बींग अजन इन्वेस्टर वा सकते हैं गौर्मेंट भी 33% का स्टेक होलडर है इसके अंदर लेकिन अभी बात पुखता कुछ नहीं है इसलिए थोड़ी क्लैरि आप्टरनूल देखा जायता है देखे यह जो न्यूस की वज़े से हमने अपसाइड देखा था तो आज अरिस्ट होता हुआ नजर आया क्योंकि बाद में क्लैरिफिकेशन आया अब मैं अगर सिफ कंपनी के फंड़ा में बात करो तो नेक लॉस तो इनका बढ़ाई है जो अब इतिमाई के इनोंने जो पॉर्टर वह एपाई 24 के रिजर्स दिये थे मार्केट शेर भी लूस कर रहे है अब क्यों लूस कर रहे है क्यों लूस कर रहे है क्यों देखिए 4G में यह एक्स्पैंड कर नहीं पारे और 5G की बात करें तो वहां investment को लेके issues है तो उसकी वज रहेगा तो मैं इन्हें profit book करने की सलाह दूँगी जो भी profit मिल रहा है at least 50% to 75% profit ज़रूर book करें अपनी positions को उपर ना रखे क्योंकि fundamentals कमनी के solid है नहीं और जो news में clarification आया है उसके बाद markets चाहिए इसको इतना अच्छे से ले नहीं अफ़ाइट दिले जी तो वोड़ा फोन आइडिया पे आपको recommendation मिल चुक है मैं एक चीज जरूर बोलूँगा वोड़ा फोन आइडिया पे ये ना आब ये 16 रुपे का share है लेकिन आप इसकी volatility को judge करेज़ेगा ये बहुत तीजी से उपर नीचे करेगा कई बार market में खबरे भी आती है बहुत सो का 1600 share इनके पास है 232 का rate है बजाज consumers का इबर चार्ट भी दिखा दीजेगा 10,000 रुपे का घाटा भी चल रहा है इनके साथ रावल जी एक बड़ जारा चेक करेंगे 1600 share इनके पास है share की closing है 225 इनकी खरीद है 232 की तो बजाज consumer पे मैं उनको पहले बता दू होल्ट करना चाहिए उनको current position पे आज कभी जो candle बना था वो एकदम लो से अच्छा rebound मिला है candle को आच्छा अपमूव देखने को मिल रहा है previous 2 high का breakout भी हुआ है अगर 220 आ जाए तो उनको exit कर देना चाहिए मैं यह भी कहूंगा कि cost price पे इनको exit कर देना चाहिए और public sector entities की तरफ move कर देना चाहिए क्यूंकि 2024 मेरे ख्याल से public sector units के लिए 2023 भी बहुत ही बैतरीन था और 2024 भी बैतरीन रहेगा यह हमारा analysis के दर इसलिए जो बात राहूल जी ने कहा दिया आप उस पर जरूर ध्यान देए गारी शब यह आपका सवाल हमने ले लिया रोईद बत्रा जी का सवाल भी ले लेते हैं बैंक आफ महराश्टा के regarding उनका सवाल है आस्था जी आपसे मैं पता कर रहा हूँ यह इनके पास 500 शेर है 43 रुपीस का लिया हुआ है शेर चलना 45 का quantity थोड़ी कम है लेकिन फिर भी conviction हाई है तो 1225 रुपे तर प्रॉफिट में आ ही चुका है अब तक एशेर यह क्या होल्ड करें क्या रावल जी थोड़ा हिंट करें कि अगले साथ सर्कारी कमपनी चल सकती है और बैंक आफ महराश्टा भी सरकारी कमपनी ही है अब जो नतीजे दिखाए थे जो दूसरी चिमाई थी वित्तिवर्ष 2420 थी उसमें बढ़िया पॉल आया था जी एनपी और एनपी रेशोस में यानकि असेट कॉलिटी भी स्ट्रॉंग है और नेट प्रॉफित में भी बढ़िया गरूधाई थी मुझे लगता है कि यह एक काउंटर है जो कि होल्ड करना चाहिए लॉंक टॉप पस्पेक्टिव से और इसमें जो टागेट समें देखने को मिल सकते हैं वो 51 के मैं संजेवपाध्य का सवाल है रेमंड्स पर 13 शेयर इनके पास है 21 28 का रेट है रावल जी जड़ा चेक करना तो रेमंड उलका एंट्री प्राइस अगर आप दोरा सकते हैं प्लीज 21 शेयर है मुझे इनका रेट है 21 28 रुपे का आज शेयर चल रहा है सत्रा सो कुछ का तो पांच हजार का घाटा चल रहा है तो रेमंड में एक कन्वेंचनल पैटर्न अभी बनने के संभावना ज्यादा है 1800 पे उसका ब्रेक आउट होगा 1719 पे प्राइस चल रहा है स्टॉक बहुत ही लंबे स्टाइम से साइडवेस चल राया है आप नोटिस करेंगे फ्रम सेप्टेमबर 2023 तीन चार महिनों से साइडवेस चल रहा है उपर जाता है निचे आता है फिससे वही पॉइंट पे आ जाता है तो अठारा सो के उपर एक conventional pattern का breakout आ सकता है जिन से उनका entry price आ सकता है जब तक 1800 नहीं आता है unfortunately sluggish ही रहेगा शेर और यह up and down movements उनको continuously दिखता मिलेगा ठीक है done आगे बढ़ते हैं एक और सवाल लेते हैं यह सवाल है शिव का नाम बहुत ही अच्छा है उनका शिव का सवाल यह है कि राजेश एक्सपोर्ट्स उनके पास है दोसों शियर आस्ता जी इस सवाल आपसे है यह एक्सपोर्ट्स वाली जो company ने इसका majority हिस्सा तो वैसे गुल्ड और सबसे जुड़ा हुआ है यह कपड़े पड़े का एक्सपोर्ट नहीं करती काफी सारे लोगों का एक्सपोर्ट नाम सुनते का सिर्फ कपड़ा ही ध्यानाता होगा ऐसा नहीं है तो जोल्री डायमंड गुल्ड इनकी तो खदाने भी है इस विजर लैंड में तो राजेश एक्सपोर्ट 200 शेर इनके पास है 366 का खरीदा हुआ है और आज इस रेट है 372 का 1388 रुपे का प्रॉफिट है जरह मैं बताए क्या किया जाए तो इस तरह का काम में यह कंपनी है लेकिन दिक्कत कहा है दिक्कत है यह फिनेशल परफॉर्मेंस बढ़िया नहीं दिखा रही है अगर मैं सेट्विबर 22 के रिजल्स के भी बात करूँ यानिकि जो दूसरी तेमाही के रिजल्स है वहां पे भी इनफेक्ट टॉप लाइन में सेल्स में ही बड़ी लीग रोता में देखने को मिली तो इतना बड़ा काम होते हैं वोल्ड क्या क्या काफी बड़ा शेर है इनका देखा जाए तो गुल्ड माइनिंग में पूरे वोल्ड की लेवल की में बात करूँ और उस हिस अब अब भी जाए तो थोड़ा सा प्रॉफिट बुक करिये और रिमेनिंग को बड़ करिये मैं पार्शली एकजिट करने की सला दूगी लेकिन पार्शली मैं बड़ करने की सला दूगी क्योंकि अगली तिमाई के नतीजे आ रहे हैं तो वहां से एक डिरेक्शन हो सकता है हमें देखने को मिले तो बागी होल्ड करने की सला है और जो होल्ड करेंगे उसमें भी अगर तेजी आई तो चार सो के उपर के लेवल से हमें ये काउंटर दिखाता हुआ नज़र आ सकता है ठीक है तो आस्ता जिलिए जब बोल देए इसमें मेरे को कोई अडिशन नहीं करना ये पॉइंट भी क्लियर हो गया आगे बढ़ते हैं अब एक सवाल लेते हैं जुगल का ये औरंगा बासे है आप ये जड़ा सवाल हमारे जैसा योगी ले रहे है राहुल जी राहुल जी मैं चेक करता हूँ राहुल जी आप भी एक बड़ जड़ा चेक कर ले नहां पटेल इंजिनरिंग मैं जड़ा चेक करो ये आया हुआ है आया हुआ है ये शेयर होगा मेरे को लगता है जहां तक इनके पास खरीदा हुआ अगर चौबीस रुपे खरीदा है तो इन्होंने मैं दर्श्रक को congratulations कहना चाहूंगा बहुत ही बहतरीन लेवल पर entry किया और उसका अफल उनको मिल रहा है पी इनकुना share हो गया है 63 के आसपास trade कर रहा हुआ तो यहां पे ना मैं उनको एक conditional stock loss दूँगा ताकि उनका जो profits है वो गवा नहीं जाए उनसे गवाया नहीं जाए के लिए नहीं रखना चाहते हैं तो एक stop loss रखना चाहिए उनको 59 पे और अगर long term investor है तो hold कर सकते हैं और stop loss इनका होगा 51 पे अभी भी hold कर सकते हैं जो अभी candle formation बन रहा है weekly chart पे वो थोड़ा सा इस week का candle थोड़ा important हो जाता है देखने के लिए इसलिए मैं short term में 59 का stop loss दे र long term prospects for the stock is good दोनों टेक्निकली भी अच्छा लग रहा है चाज स्टॉक्चर भी अच्छा लग रहा है फोल कर सकते हैं with a long term stop loss of 51 ठीक है डन आगे बढ़ते हैं एक सवाल और लेते हैं फूल सिंक का उत्तरपरदेश से हैं और इनके पास एकसाइड इंडस्ट्रीज हैं आस्ता जी एक बर जिर आप चेक कीजिएगा दो कंपनी के नाम हमेशा आएगा बैटरीज में पहला एकसाइड दूसरा अमर राजा पुराने हैं और नए प्लेस जोनों को पता है अगर मैं आपसे एक तीसी से भी मैं खुद भी अगर ढूंडने पर जाऊना तो मैं को तीसरे चौती है पाचवी कंपनी ढूंडने में में मेहनत करनी पड़ेगी लेकिन जैसे आप बैटरी बोलेंगे तो नाम हमेशा एक का प्रोफित हो रहा है यह सई डारेक्षयन में है ट्रेडि इनकी ईगडिप में है मैं क्या किया जा है जिसमें नेटवर्क एक्सपेंशन भी बहुत बढ़ा है और प्रॉडक्त एक्सपेंशन भी बहुत बढ़ा है। जिसमेंशन भी बहुत बढ़ा है। जिसमेंशन भी बहुत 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 बढ़ा है। वेबव का एक बार राहूल सर आप चेक करोगे टेकनिकली इसको बिल्कुल तो स्टॉक एक स्टेलर अप्ट्रेंड में है पिछले कुछ हफ्तों से और पिछले कुछ महिनों से प्लास दो महिने से मैं उनको एक स्टॉप लॉस दोंगो और बोल्ड करने की सला दोंगा क्योंक कि अभी तक ऐसा कुछ नहीं दिखाए चार्ट पे जो कहता है कि अप्ट्रेंड रुप जाएगा तो सत्या रुपे दस पैसे पे स्टॉप लॉस रख देना चाहिए उनको और पोल्ड करना चाहिए ठीक है अब हमने काफी सारे सवाल तो ले ही लिए और उम्मीद करते हैं कि आपके सवाल हमने सब जोड़े ही होंगे अगर किसी का छूट गया हो तो नराज नहों क्योंकि सवाल काफी मिलते हैं हम कोशिश करते हैं बहतर से बहतर सवाल ले पाएं जिसके ज़्यादा आपके सामने रखते हैं आस्ता से शुरू करते हैं वो आपको आपको वी इपी शेह stays बताने वारी है समय सीमा एक महिने से दो महिने की रह सकती है तो हेवल्स इंडिया को खेदारी करने की सला है 1485 के टागेट के लिए ठीक है हेवल्स इंडिया पे आप ध्यान रखे duration आपको मिल गिया दो महिने target आपको मिल गया 1485 का राहुल जी से पता करते हैं राहुल जी आपका VIP तो मेरा जो शेर है वो थोड़ा trading side पे है क्योंकि market थोड़ा सा high पे है तो एक दू माईनी का नजरिया पे कोई share आज में नहीं दे रहा हूँ हाला कि last week का दिया हुआ IOC का बहुत ही pass है target के इस अफ़े का share है M&M तो M&M एक अच्छे 15 पे stop loss रखेगा और target होगा इसका 1725 and 1750 low risk low reward जैसा target रखा गया है M&M में ठीक है दो चार दिन से थोड़ा कमजोर था है मैडम लेकिन कई बार क्याना है कमजोर share आपका opportunity भी देता है जैसे हम कई बार आपने बोलते हुए सुनाओगा कि अच्छा share अगर नीचे लेवल पर मिल दे तो प्लस कर लेना अच्छा share है इसमें तो कोई दोर आई नहीं नीचे पर मिल रहा है उसका जवाब है हाँ क्या buy zone में आ गया है उसका जवाब है हाँ तो आपको stop loss लगा लेना है ये 16 15 का एक stop loss लगाईएगा 17 25 के target के लिए आपको में प्लस करने अब मैं आस्ता का share एक बार आपको वापिस से notice कराई तो ये भी बहुत ही बहतरी share है वह है हीवल्स ये 1485 के target के लिए दो महीने का है देखिए आस्ता fundamental चेक करते हैं चीज़ों को इसलिए उस्ताफ लोस तो नहीं देंगी पर वह conviction और आपको ये भी बता देंगे share कहां तक जा सकता है तो इन दोनों shares में जो आपको एक काम करना है वह ये करना है कि थोड़ा volume को कम करते हैं बस trade आपकी grip में आ जाए उसको ride करो मैं आपको बता हूँ आप example के लिए माल लो किसी का 100 share हो और वो 100 रपे चल जाए तो 1000 पे कमाए किसी के पास 50 share हो और वो 20 रपे तक ride करें तो भी हजार पे ही कमाएगा लेकिन 20 share है 50 share में थोड़ा risk कम हो जाएगा manage हो पाएगा 100 share में manage नहीं होगा आप कमाई नहीं पाएगे इतना क्योंकि जैसी profit आएगा आप तुरह निकलने की कोशिश करेंगे वह एक trading का एक view है ठीक है इसलिए अच्छे से बांट के बड़ी हाँ तरीके से trade कीजिए अच्छे से काम कीजिए बहुत शुक्रिया राहूल जी आपका thank you very much समय देने के लिए और आस्था जी आपका भी शुक्रिया thank you very much अच्छे से आपने guide किया और उम्मीट करते हैं आपके दोनों के VIP shares भी चलेंगे और आपने जो guidance दिये लोगों के वो काफी काम आएगे फिलाल इस कार कम से मीटता है लोइस कार झाल इस कार दो आपका आपका भी श्रॉब्स झाल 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 प्रश्राइब करें प्रश्राइब करें अगर आपके पस कैश नहीं था तो आपके लिए अच्छा साल गया है और मेरे इसाब से 2024 भी अच्छा ही जाना चीए बट अगर नियर टर्म की बात करें तो मुझे लगता है कि relative to small and mid caps मुझे लगता है large cap में एक catch up आना बाकी है तो और आपने खुद ने बताया 40 election है volatility हो सकती है globally और typically volatility small mid caps में ज़्यादा होती है so I think 2-3 साल 4-5 साल के view से तो small mid cap में अभी भी तेजी बरकरार रहेगी लेकिन अगर 2024 में because 23 इतना बड़ा साल रहा है small mid caps के लिए मुझे लग रहा है कि large caps would be a better place to be in in 2024 market में धार्णा है कि भाई कहां जाएंगे FIIs Hindustan नहीं तो कहां सबका माना है कि 2023 में उन्होंने निवेश बड़ा नहीं करा था cash market में negative return है IPO market में निवेश करा बंगे net-net जादा निवेश नहीं करा 2023 के बाद चोईस में by choice and by force they will come back and we could reach a stage where domestic investors खरीद रहें और foreign institution investors और खरीद रहें तो जिसे हम अंगरीजी में word बोलते है न FOMO होने वाला जो मने December में देखा क्या वह और हो सकता है निकुझ हो सकता है क्योंकि ultimately देखिए foreign निवेशक तो आएंगे अब last year क्योंकि FED rate बढ़ा रहा था तो generally India dedicated के सिवा जो पैसा होता है वो typically risk assets में नहीं आता है हाला कि risk assets से पैसा निकल के बाहर जाता है but अब क्योंकि FED ने U-turn कर दिया है तो मुझे confidence है कि FIA पैसा आएगा 2024 में और एक confidence भी आया है लोगों को कि ये government बरकरार रहेगी तो और अब तो confidence ज्यादा है क्योंकि state elections के बाद broadly probability is very high कि PJP की सरकार फिर से आजाएगी 2024 में और वहां के FED के रेट्स भी घट रहें तो मुझे मेरे इसाब से FIA का पैसा आना चीए तो जो यहां पर बोलते हैं double engine सरकार वैसे double flows आ सकते हैं इंडिया में और इसलिए इसलिए भी एक और वज़ा है कि मैंने बताया कि शायद अगर FIA के flows भी आ जाएं तो फिर large cap में तेजी हो सकती है क्योंकि typically they don't invest in small and mid caps they tend to invest in the top 100 companies because that's where the liquidity is तो liquidity वहीं है तो मुझे लगता है वहां पैसा आ सकता है आपको क्या लगता है कि mid and small cap stocks में से 15-20% पैसा इस समय profit book करे के large cap में shift कर देना चाहिए अगर आपका short to medium term view है तो शायद ये अच्छी strategy हो सकती है कि एक अच्छा run है but क्योंकि small mid cap मैं आपको एक आँकड़ा देता हूँ जैसे last 10 साल में nifty ने सिर्फ एक बार negative return दिया है 2015 में 2013 से लेके 2023 अगर आप देखें तो 2015 में nifty negative था बाकि हर साल nifty positive रहा mid cap देखें तो last 10 साल में 3 साल negative रहा है और small cap देखें तो last 10 साल में 4 साल negative रहा है छे साल positive रहा है तो small and mid cap में आपको long term view लेना ही पड़ेगा लेकिन volatility ज्यादा है जबकि large cap में probability की you will lose money is far lower right तो इस हिसाब से अगर एक सिफ आप 12 मेने की view ले रहे हो तो it may not be a bad idea to book some profits and move to large caps आप भी वही कर रहे हैं अपने portfolio से देखें मेरा जो portfolio है वो multi cap है मेरे portfolio में मैं तकरीबन 50-55 तका large cap रखता हूँ और बाकि middle small cap रखता हूँ तो वो mix broadly मैं बनाए रखता हूँ irrespective of market cycle because मैं you know हम portfolio बनाते हैं 3-5-7-10 साल के लिए तो हम ज़्यादा उसमें tactical shifts नहीं करते हैं अक्सित बोला जाता है share बजार के अंदर पैसा बनता है जहां buy and hold करते हैं अगर आप रोज market time करते हैं तो जह तो timing में mark आजाएंगे प्राइस में mark आजाएंगे आप माल share base देते हैं फिर गरता नहीं और उपर चला जाता है share आपके हाँ से निकल जाता है जो domestic cyclical बोलते हैं फिर वो cement हो, real estate हो, capital goods हो, infra हो, real estate हो, tourism, hotels हो I think यह sub-sector में मुझे लग रहा है कि तेजी structural है, long term बरकरार रहेगी वहाँ पर मुझे लग रहा है कि पैसा अच्छा बनेगा, अगर आप buy and hold करके रखे and generally, यह क्योंकि 2010-2011 से लेकर 2020 तक largely जो बोलते हाई quality franchise, consumer businesses, private banks यह सब sector उने अच्छा किया तो लोगों को लगता है आगे भी जाके यही अच्छा करेंगे बट ऐसा होता नहीं है, leadership change होती है और उसमें adapt करना बहुत important है तो मुझे लग रहा है कि यह जो sector है वो फिर से एक structural bull move में है और वहाँ पे एक exposure रखना आपके portfolio में यह बहुत ही important एक term use होता था 2021-22 में quality at any price के फंड मैनेजर इस पर बिलीव भी करते थे जी quality ले लो price की चिंता मत करो क्या वह थीसिस उल्टी-पुल्टी हो गई है? बिल्कुल मतलब कोई भी चीज quality हो मतलब at any price आप लोगे तो आपका return तो बनना मुश्किल है और अगर बहुत ही cyclical यार small या mid cap में आपने at any price खरीद लिया तो वहाँ पे तो capital loss की भी शक्यता हो सकती है so I think we have to be very very careful you know quality at any price was the mindset because as जैसे मैंने कहा कि ये companyya बहुत अच्छी की और हमें ये लगा कि ये आंट दस साल का जो trend है वो आगे भी चलेगा बट ऐसे होता नहीं अक्सर market में तो long term investing में लोग क्यों बोलता है कि 10-15 साल के लिए share लोगे लेके भूल जागे market इतना turn करता है तो भी long term investing कैसे चलेगी नहीं मतलब cycle भी आट दस साल की होती है तो मैं ये नहीं बोल रहा हूं कि आप अपने quality share बेच दीजिए बट ये भी नहीं है कि आप को अगर दो साल, तीन साल, पाँच साल में compounding return कमाना हो लेकिन आपने बहुत ही high P.E. पे share ले लिया भले ही वो quality हो तो वो time correction तो आपको देना ही पड़ेगा एच्वल में ने देखा, इशिन पेंट्स में ने देखा, बहुत सारे बैंक में भी देख रहे हैं तो ये ये जो है वो कोई नई बात नहीं है तो रिए इन साब ऐसा कौन सा share है जो आप 15 साल से जादा से own कर रहे हैं और आपको अभी भी लगता है the best is yet to come नहीं काफी है मैंने ट्रेंट 15 साल से खरीदा है बजाज फाइनस 13 साल से मैं hold कर रहा हूँ तो ट्रेंट का पी मल्टिपल अब लोग मुझे बताते हैं 140-50 है बजाज फिनानस का price to book 7-8 है अभी साड़े पाँच होगे अच्छा डाइलिट कर भी है थोड़ा पैसा रेस करा है तो अब इन भी मल्टिपल पर वही क्वालिटेट एनी प्राइस वाली बात हो रही है तो कैसे पैसा बनेगा देखिए उसमें आपको एक असेस करना पड़ेगा कि जो overall size of the business कितना है और इस industry में opportunity कितनी बड़ी है तो अगर size of the business relative to the opportunity अभी भी काफी छोट अगर size of the business is still small and it can compound at 15, 20, 30, 25% for the next few years तो शायद valuation sustain कर जाए यह भी हो सकता है कि ऐसा कुछ नहीं कि यह quality share शायद next 2 साल कोई return ना दे till earnings catch up यह भी हो सकता है तो long term investing में ऐसे कई बार ऐसे साल आते हैं जब आपका कोई पैसा नहीं बनता कि 2024 ऐसा साल हो सकता है for few shares yes, हो सकता है कि ज़्यादे पैसा ना बने कि ना बने तो आप पुरी कहाँ पर बड़े दाव लगाए है large cap में आपका बड़ा दाव क्या है mid cap में आपका बड़ा दाव क्या है small cap में आपका बड़ा दाव क्या है new york specialist है आप तो नाम की बात करेंगे देखिए जैसे मैंने बोला मुझे मुझे cap goods और infra और ये सब sector अच्छे लग रहे हैं तो large cap में मेरे पास larsen है हिंदुस्तान एरोनाटिक्स है ABB है Dixon है ये सब manufacturing basket है मेरे पास mid caps में auto auto ancillaries है mid cap tech है जिसमे KPIT Tata Alexi है Varun Beverages है TVS Motors है large cap में Tata Pogas भी है तो small cap में कहाज़े आपके बस dynamic है ethos है micro cap हमें मिलने मुझे size बढ़ा हो गया खिर we have an exposure अभी हमने small cap less than 10,000 करोर market cap में ही invest करेंगे ऐसा एक fund शों किया है कितना पैसा आपने collect कर रहा है उसमें नहीं बहुत चुटा भी तो 2500-300 करोड ही collect किया है अपने तो यह open to accepting freshmen यह आपको भी भी small cap में less than 10,000 करोर में opportunity मिल रही है मैं अभी close कर रहा हूं उसको तो you know it's a it's a 7-year fund hybrid है तो इसमें मैं 70-80% listed में करूंगा 15-20 तकान listed में करूंगा तो ज़्यादा नहीं हम को 300-300-300 करोड ही रेस करना था because when you are investing in very small cap companies तो you know you want to keep the size limited but I think opportunities are there अभी भी है हिर्ण साब सब का यह मानना था 5 साल पहले की PSU's में दम नहीं है और अकसर हमने देखा है कि कोई sector जब 10 साल के लिए परफर्म करता है तो वो एकदम लीडर बन जाता है तो क्या PSU's भले बैंक्स हो और डिफेंस हो रिल बेस हो या फिर एनरजी ट्रांजिशन हो वो आप देखिये मतलब बेस्परफॉर्मिंग स्टॉक्स आर अर आल फ्रम मोर और लेस आर लॉट अप देखिये मार फ्रम PSU's अ हलाकि आफ लेट मुझे लग रहा है कि थोड़ा यूफोरिक हुआ है कि कुछ जहां भी PSU हो 20, 30, 40, 50 का पहुत इस्टॉक्स पिस्टॉक्स बढ़ जाता है इस्टॉक्स बढ़ जाता है इस्टॉक्स बढ़ जाता है जाता है काफी सारा जो इंफरा में स्पेंडिंग है मेक इंडिया में है जो फोकस है गवर्मेंट का तो कई ऐसे एरिया में रिसॉर्स है पावर है रिनुवेबल है डिफेंस है PSU's are big players in this industry and उनकी balance sheet इंप्रूव हुई है उनका governance इंप्रूव हुआ है और गवर्मेंट भी फोकस कर रही है कि वहाँ पे ये कंपनिया ठीक से perform करें और value create करें क्योंकि गवर्मेंट को भी समझ में आ गया है कि इतना सारा value unlocking हो सकता है आप हर साल देड़ लाग दो लाग करोड का equity बेच सकते हो market में और उस पैसे को फिर आप infrastructure या social spending में डाल सकते हो तो why not create value in these companies देड़ लाग करोड की market cap जो थी सावे चार लाग करोड की market cap हो गई है पिछले तीन से सावे तीन साल के इस प्रकार का multi bagger creation हुआ है तो आखरी दो सवाल मैं आपसे पुछता हूँ अब अगली सवाल को मैं category wise divide करता हूँ हमारी audience है young audience जो तीस साल से कम के हैं उनको क्या करना चाहिए second category किसे हम कहते है they are in their 40s and they still have 10-15 years of good earning visibility in their life in their careers और 65 plus जो जिनके पास earnings नहीं है savings है पर savings की वज़े से ही वह अपनी आने वाली जिंदगी चलाना चाहते है आप इन तीन categories को क्या advice देंगे देखिए जो पहली category है 30 25 25 से 30 जो young crowd है I think उनको तो मैं कहूंगा कि आप systematically invest करिए या वो सिप हो या regular investment हो क्यूंकि जो next 15-20 साल है इंडिया के वो undoubtedly golden years है तो चाहे थोड़ा सा consumption कम करिए और invest, save और invest जादा करिए पहले invest करें फिर बाद में spend करें अग्सरा हम पहले spend करते हैं फिर बाद में invest करते हैं So save first and then invest हाँ, because जो compounding है आप जितना जल्दी और जितना ज्यादा invest करोगे अब उतनी पूंजी आपकी बड़ेगी 15-20 साल के पाद तब आप मौच करिए तब आप spend करिए अभी चालो करें अब पाद मौच करें अप्सराइब तब आप झाल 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 यह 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 देविना, बहुत बहुत शुकृण के लिए जो ठीक से बजार को अप्रोच करते रहे और आपका सायोग और गाइडिस भी काफी काम आई है हमारे विवस के लिए उसके लिए शुक्रिया तो जार 24 में जैसे हम कदम रख रहे हैं मैंना पहरा सवाल आप से यही होगा कि जो पोर्टफोलियो इन्वेस्टर्स हैं उनको बड़े मोटे मुनाफे की आधत लग गई है दोजार 24 में मारी अप्रोच क्या वैसी होनी चाहिए अग्रेसिव और थोड़ी सी ग्रीडी भी बाजार को लेके सुपीरियर ग्रोथ वगरा वगरा यह आपको लगता है थोड़ा रिटर्न एक्सपेक्टेशन एक दिन पहले ही दो दिन पहले ही और आपके व्यूवर्स को भी बहुत बहुत शुक्रिया और जहां तक बाजार का सवाल है जी हां 2023 बहुत अच्छा साल रहा खासकर small cap mid cap indexes और बहुत सारे उसमें जो stocks थे उनके लिए तो वो अगर आप aggressive के हिसाब से वो चीज बोल रहे ह तो वहां पर थोड़ा सा आपको अप सोच समझ कर आगे बढ़ने वाला समय आ गया है अभी तो small cap का definition भी बदलता रहता है कि कौन सा category small cap है या नहीं कौन सा stock small cap है या नहीं बट जहां तक मैं कहूंगी खासकर कि 5000 करोड से कम market cap वाले जो stocks हैं वहां आप सोच समझ कर जहां तक जो लाइशक नए हैं उनको इतिहास शायद मालूम भी नहीं कि उस तरह के stocks कितना तेजी से गिर सकते हैं जब आप उपर होते हैं तब उसकुतने ही गती से उपर जाते हैं लेकिन जब नीचे गिरते हैं तो आपको stop loss का भी समय नहीं मिलता है वहां से निकलने का रास्ता ही नहीं रहता है तो वह सब थोड़ा सोच समझ के चलने की बात है जहां तक जो